Hello, what's up guys? My name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see complete dynamic website using Express JS in Hindi. तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। सबसे पहले गाइस आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करना चाहूंगा on Express JS tutorial in Hindi in 2020 के ऊपर। ऑलरेडी बहुत सारे ऑसम वीडियोस अपलोड कर चुका हूं गाइस, आपको जब भी फ्री टाइम मिले जरूर चेकआउट कीजिए क्योंकि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये सारे वीडियोस, राइट। एंड गाइस अभी तक हमने जितना भी समझा, मैंने इसके थ्रू एक मेन प्रोजेक्ट लिखा है जहां पे मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि अब आप कैसे एक्सप्रेस एज अ बैकएंड एक कंप्लीट dynamic website क्रिएट कर सकते हो। एंड गाइस आप देख सकते हो ये कितना ऑसम दिख रहा है। आप देख सकते हो गाइस यहाँ पे मेरा ब्यूटीफुल सा मेरा लोगो है। Then we have this home page, weather page, about page and यहाँ पे ये फुटर है। And the best part about this footer, ये हमेशा बॉटम में ही रहेगा। जी हाँ गाइस, ये one of the important part है हमारे web development का कि फुटर को हमेशा बॉटम पे ही चिपका के रखना, वरना बहुत गाइस रियली बहुत मुश्किल होता है एलसीए, ठीक है। आप देख सकते हो होम पेज, चेक नाउ पे मैं क्लिक करूंगा तो वो वर्क करता है, लेकिन अभी थोड़ी देर में, ठीक है। उसी तरीके से गाइस अगर मैं वेदर पेज पे यू नो क्लिक करता तो आप देख सकते हो कि मेरा वेदर पेज ओपन हो चुका है, जहां पे हम REAL-TIME API के साथ खेलने वाले। जी हाँ गाइस, REAL-TIME API के साथ खेलेंगे। एंड इस website को एकदम ऑसम बनाने के लिए आप देख सकते हो गाइस यहाँ पे लिखा enter your city name and then search. आप लोगों में आपने नोटिस किया कि नहीं गाइस, रोटेट कर रहा है कि नहीं, सब एनिमेशन पता चलने वाला है, ठीक है। तो गाइस सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे आप बहुत क्लियरली देख सकते हो ट्यूसडे थर्टीन अक्टूबर आज का दिन है, ठीक है। एंड गेट आउटपुट है, बेसिकली यहाँ पे हमारे आउटपुट आने वाला है। द मोमेंट मैं बिना कुछ लिखे अगर सर्च करता हूँ एंड बूम गाइस, देखिए बहुत क्लियरली बोल रहा है please write the name before search. आप यहाँ पे कुछ भी अच्छा सा अपना you know error का मैसेज लिख सकते हो। मैंने तो बस सिंपली इतना लिख दिया, मेन है कि ये वर्क करना चाहिए, है कि नहीं। तो अगर आप कुछ भी नहीं लिख रहे हो तो हमने कहा इसे कंडीशन चेक किया है, भाई कुछ तो नाम दो यार सर्च करने से पहले, राइट। अगर आप मैं यहाँ पे चलता हूँ इस तरीके से पुणे, बिकॉज मैं पुणे से हूँ, अगर मैं सर्च करता हूँ एंड बूम गाइस देखिए पुणे, पुणे किस कंट्री से बिलोंग करता है, that is your India. Pune में कितना करंट, कितना डिग्री सेल्सियस है, एंड ये बेसिकली डिपेंड करता है कि बारिश का मौसम है या क्लाउडी है या रेनी, रेनी बारिश है, <laughs> दोनों सेम हो गए, सनी है या एकदम क्लियर है, ठीक है, पुणे हो गया। उसी तरीके से guys let's go with Ajmer, basically Rajasthan है, ठीक है। ये दिखाने के लिए कि ये वर्क कर रहा है, ये देखो एंड बूम गाइस देखा, अभी ये मैंने कुछ नहीं किया, ये सब behind the scene automatic real time API से हमें आ रहा है कि हाँ भाई अगर सूरज वाला दिन है तो सूरज का लोगो दिखाओ, टेम्परेचर जो है वो दिखाओ। अजमेर गाइस राजस्थान में है, ठीक है। इस तरीके से let's go with Delhi. Delhi का क्या हाल खबर देखे जरा, दिल्ली में भी गाइस क्लाउडी है बिकॉज ठंडी का मौसम है यार, अभी मोस्टली बारिश है तो इसलिए आपको ज्यादातर ये क्लाउडी ही दिखने मिलने वाला है। लेकिन मेन ये है ये परफेक्टली वर्क कर रहा है, है कि नहीं। अब उसी तरीके से अगर मैं अबाउट पे चलता हूँ एंड बूम गाइस देखिए अबाउट पे कितना ऑसम एक इमेज है, है नो, ट्रांसपेरेंट इमेज ऑसम दिख रहा है, हल्का background, not background, box shadow दिया हुआ है। एंड इस बॉक्स शैडो का भी एक खासियत ये है कि आप कभी भी ट्रांसपेरेंट इमेजेस को बॉक्स शैडो यूज कर ही नहीं सकते। तो गाइस फिर मैंने इस पे शैडो कैसे दे दिया, आई मीन अगर हम बॉक्स शैडो करते तो ये जो परफेक्ट जो एक स्क्वायर वाला जो पार्ट है ना गाइस, उसके बॉर्डर पे ये शैडो हो रहा ना कि इस ट्रांसपेरेंट इमेजेस के जस्ट पीछे। तो ये भी एक ट्रिक है जो मैं आज आपको बताने वाला हूँ, आपको एक न्यू CSS प्रॉपर्टी पता चलने वाला है। एंड यहाँ पे भी आप देख सकते हो गाइस कितना ऑसम दिखाई दे रहा है। एंड यहाँ पे सिंपली अबाउट मी पे अगर मैं क्लिक करता हूँ तो गाइस ये सारे के सारे लिंक एकदम परफेक्टली वर्क करता है। एंड आप बहुत क्लियरली देख सकते हो गाइस बेसिकली मेरा website ओपन हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। आई मीन मेरा ऑफिशियल website यहाँ पे ओपन हो रहा है, है कि नहीं। सिंपल एंड सोर्स कोड तो ऑलरेडी बहुत सारे वीडियो का आपको मैंने अपलोड कर ही रखा फ्री में, तो आप चेकआउट कर सकते हो। एंड उसी तरीके से गाइस ये मेरा होम हो गया। एक सेकंड, अब इसको मैं दिखाता हूँ कि अगर कल के दिन सपोज ये देखो ये भी परफेक्टली वर्क करता है। एंड मैंने इसकी बात की थी चेक नाउ, चेक नाउ पे भी ये परफेक्टली वर्क कर रहा है। तो गाइस सारे के सारे लिंक परफेक्टली वर्क कर रहे हैं। एंड हाँ, सिर्फ इतना ही नहीं, कल के दिन अगर किसी ने कुछ उल्टा फुल्टा डाल दिया कुछ भी, एंड बूम गाइस ये देखिए 404 error page, oops page not found, welcome to Thapa technical world, go back and वापस हमारा होम पेज। सो गाइस ये सभी के सभी हमने as a backend express JS का ही कोड लिखा है, पीएचपी अब हम यूज नहीं कर रहे, प्योर एक्सप्रेस के थ्रू ये सब कुछ हो रहा है। जहां पे नेवबार हमें सिर्फ एक बार लिखना है, देन हम उसको इंक्लूड कर रहे हैं, हालांकि इंक्लूड वर्ड है ही नहीं एक्सप्रेस में, लेकिन फिर भी मैं बस बताने के लिए। तो ये गाइस आपको बहुत मजा आने वाला है। एंड साथ ही साथ अब हाँ, ये एक और चीज मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि इट इज परफेक्टली responsive. अगर मैं गाइस यहाँ पे चलता हूँ, ठीक है, इंस्पेक्ट करता हूँ, ये देखो guys it is perfectly responsive. And footer हमेशा बॉटम पे ही रहेगा, चाहे दुनिया इधर की उधर हो जाए, फुटर हमेशा बॉटम में रहने वाला है। उसी तरीके से वेदर जाओगे तो गाइस ये देखो यहाँ पे भी एकदम परफेक्टली वर्क कर रहा है। Again let's go with Pune, तो आप देख सकते हो गाइस सब कुछ हमने जितने भी उसके फॉन्ट्स के जो साइजेस सब छोटे किए हुए। अगेन ये इस तरीके से दिखाई दे रहा है। अबाउट पे चलते हैं, सो गाइस आप देख सकते हो मेन ये मेरे को दिखाना था कि फुटर बॉटम पे ही रहेगा। देखो मैंने पेज स्क्रोल की एंड फुटर बॉटम पे ही है। अगेन मेरा थापा वेदर, मेरा होम पेज, एंड आपको दिखाया गया इसे कैरेजॉल एकदम परफेक्टली वर्क कर रही है। So guys this is it. I really hope guys आपको बहुत पसंद आएगा, क्योंकि मैं चाहता था अपने वीडियो के थ्रू कि जो भी मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ उसके थ्रू मैं आप लोगों को कुछ एक ऐसा प्रोडक्ट बना के दिखाऊं जिससे आपको ये लगे कि हाँ भाई मैंने अभी तक जितना भी ये वीडियोस देखे, जितने भी मैंने ट्यूटोरियल्स देखे, it's worth it, right. And इससे पहले भी गाइस हमने नोड जेएस कंप्लीट किया था, वहां पे भी मैंने आपको एक मेन प्रोजेक्ट दिखाया था कि आप कैसे नोड के थ्रू कर सकते हो। रिएक्ट जेएस के ऊपर दिखा है, वहां पे मेन प्रोजेक्ट दिखा है। सो गाइस आज ये एक्सप्रेस है एंड रियली आप लोगों को बहुत मजा आने वाला है। So guys without any delay let's start it. और हाँ गाइस बताना चाहूंगा आप ही के लव एंड सपोर्ट से हमने 2 लाख सब्सक्राइबर तो कंप्लीट कर लिया। गाइस मैं चाहूंगा कि सो गाइस अब हमारा नेक्स्ट टारगेट होगा 3 लाख सब्सक्राइबर। जी हाँ गाइस, मैं अपने एंड से गाइस डेली 110% मेहनत करूंगा ताकि आप सभी के सामने गाइस ऑसम कंटेंट रख सकूं। सो गाइस अभी तक अगर आपने मेरे चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज गाइस सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन, एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। एंड बिलीव मी गाइस बिल्कुल फ्री है, खाली एक सब्सक्राइब ही तो करना है एंड बिलीव मी मुझे बहुत खुशी होगी। ऑलराइट गाइस, अब हम बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड बिलीव मी गाइस आज इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट फ्रॉम जीरो टू हीरो, मतलब एकदम स्क्रैच से बताने वाला हूँ विथ CSS, क्योंकि आप में से बहुतों को प्रॉब्लम आता है कि CSS तो आपने बताया नहीं। तो गाइस आज ये सारे एनिमेशंस कैसे क्या हो रहे ये सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो गाइस वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन प्लीज आप मेरे साथ बने रहिए, बिलीव में मैं आपको एक सेकंड के लिए भी बोर नहीं होने दूंगा, ठीक है। ऑलराइट गाइस, बातें आई नो बहुत हो गई है, अब हम कंप्लीट करते हैं। देखो कैसे मैं वीएस कोड एडिटर पे वर्क कर रहा हूँ, राइट, सिंपल। मैं देखो क्या करता हूँ गाइस, इस जगह पे मैं चलता हूँ, मैंने टर्मिनल ओपन करना है बाय सिंपली क्लिकिंग टर्मिनल इस तरीके से, ठीक है। एल्स आप अगर विंडोज में हो तो कंट्रोल एंड देन आपको बैक टिक प्रेस करना है एंड आपका टर्मिनल ओपन हो जाता है। एंड गाइस अगर आप मैक या लिनक्स के यूजर हो सो गाइस प्लीज नीचे कमेंट जरूर कर दीजिए कि टर्मिनल कैसे ओपन करना है, ठीक है। सो गाइस देखो सबसे पहले हमें ये प्रोजेक्ट क्रिएट करना है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, मेरा जो मेन एक फोल्डर है NODE JS यूट्यूब, उसके अंदर मैं गया, ठीक है। आप अपना कुछ भी प्रोडक्ट, नॉट प्रोडक्ट, कुछ भी फोल्डर क्रिएट कर लीजिए। तो सबसे पहले गाइस मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे चल के अब मैं एक न्यू फोल्डर क्रिएट कर रहा हूँ जिसका नाम होगा एक्सप्रेस वेब, एक्सप्रेस वेब लिख देता हूँ and enter it, this is it. So मेरा एक न्यू, आप देख सकते हो गाइस, बेसिकली एक न्यू फोल्डर क्रिएट हो गया, सिंपल, ठीक है। एंड गाइस अगर आपको ये थोड़ा लेंदी लगता है तो आप क्या कीजिए, सिंपली यहाँ पे आके right click and new folder create करके भी आप इसको क्रिएट कर सकते हो, लेकिन आई थॉट ये ज्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, उसके अंदर जाना है, C D express web and this is it. मैंने टैब प्रेस किया, ऑटोमेटिक सजेशन आ गया। अब मैं एक्सप्रेस के अंदर आ चुका हूँ। सो गाइस देखिए सबसे पहले मुझे क्या करना है, इसके अंदर मुझे एक फोल्डर क्रिएट करना होगा जिसका नाम होगा सोर्स, ठीक है, जिसका क्या नाम होगा, सोर्स। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ, सिंपली देखो किस तरीके से करूंगा, again make directory and then S R C, this is it. तो इसके अंदर अगर मैं अब गाइस डी आई आर करता हूँ, अब आप देख सकते हो मेरा एक न्यू फोल्डर क्रिएट हो चुका है, that is S R C. And all right, यहाँ पे एक एस आर सी क्रिएट हो चुका है। अब गाइस मुझे क्या करना है, सी एल एस वापस क्लीन, उसके अंदर जाना है, एस आर सी के अंदर गया, दिस इज इट. इसके अंदर एक न्यू फाइल क्रिएट करना है जो कि हमारा मेन फाइल होगा, जो सब कुछ हैंडल कर रहा होगा, राउटिंग एंड ऑल सब कुछ देख रहा होगा। So type and then null and then greater than sign and then आपका उस इंडेक्स का नाम, that is app dot J S, this is it. तो सोर्स के अंदर मेरा एक न्यू फाइल क्रिएट हो चुका है, that is your app dot J S, simple. अभी फिलहाल हमारे इस केस पे सिर्फ एक ही है, that is app dot J S. अभी मैं सी डी डॉट डॉट करके बाहर जाता हूं। अभी मैं अपने मेन फोल्डर एक्सप्रेस वेब पे आ चुका हूं। देखो गाइस हम क्या यूज करने वाले हैं as a back end express, and express free का तो मिलेगा नहीं, we need to install express JS in our local system, ठीक है। हम इसको as a global package use नहीं करने वाले, स्पेसिफिक टू आवर प्रोजेक्ट, सिर्फ हमारे प्रोजेक्ट में उसको ऐड करना है। तो एनपीएम एक्सप्रेस आप गूगल पे सर्च कीजिए, पहला जो सर्च आता है एक्सप्रेस एनपीएम, देखो कितनी ईजीली है। इसको मैंने की कॉपी एनपीएम इंस्टॉल एक्सप्रेस। हालांकि ये सब कुछ मैंने ऑलरेडी बता चुका है, लेकिन फिर भी आप में से अगर फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो मैं नहीं चाहता कि आप लोगों को बिल्कुल न्यू लगे, तो पूरा स्क्रैच से बताने वाला हूं मैं, ठीक है। वंस जब कॉपी हो जाएगा, इस हमें इतना याद रखना कि ये जो एक्सप्रेस है बेसिकली इस एक्सप्रेस पे ना हमारा प्रोजेक्ट डिपेंडेंट है, ठीक है। एंड जब भी हम कुछ यू नो पैकेजेस को इंस्टॉल करते हैं अपने प्रोजेक्ट में, तो उसको देखने के लिए, उसका देखभाल करने के लिए बेसिकली हमें एक फाइल की नीड पड़ती है, that is your package dot JSON file.
तो इसको इंस्टॉल करने से पहले हमें पैकेज डॉट जेसन फाइल चाहिए अपने मेन प्रोजेक्ट के अंदर, ठीक है। And it's super duper easy, that is npm. आपको ऊपर नहीं लिखना है, आपका जो मेन फोल्डर है वहीं पे ही आपको रहना है। वहां पे आपको लिखना पड़ेगा npm I N I T init, this is it. इतना आप चाहते हो गाइस डायरेक्टली यस करोगे फ्लैग तो ऑटोमेटिक हो जाएगा, लेकिन फिर भी मैं कंप्लीट स्टार्ट से करता हूँ। पैकेज का नाम गाइस एक्सप्रेस वे भी रहने देता हूँ, version, description, entry point, test command, git फिलहाल है नहीं, कीबोर्ड नहीं, ऑथर ऑब्वियसली मैं बस गाइस ऑथर में Thapa Technical लिखने के लिए मैं ये कर रहा था, licence and okay this is it guys. So अब मैं क्लीन कर देता हूँ। एंड आप एक चीज नोटिस करियो, अगर मैं एक्सप्रेस पे चलता हूँ and boom guys, now we have our package dot JSON file, जिसके अंदर गाइस आपको पता है नेम क्या है, वर्जन, डिस्क्रिप्शन तो मैंने कुछ लिखा नहीं था, आप चाहो तो यहाँ पे लिख सकते हो, हालांकि इतनी कोई नीड नहीं अभी। एंड ऑथर आप यहाँ पे थापा देख सकते हो, है कि नहीं। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ सिंपली, अब मैं उसको इंस्टॉल करूंगा। सो npm install express, अगर आपको लगता हो तो आप इस तरीके से भी कर सकते हो। तो गाइस आप बस इतना ध्यान दो कि अब भी फिलहाल हमारा ये जो केस है यहाँ पे कुछ नहीं, लेकिन बूम गाइस ये देखो within a second express as a dependencies यहाँ पे ऐड हो चुका है, ठीक है। इतना मेरा काम हो गया। अभी मुझे क्या करना है, मुझे इस सोर्स के अंदर चलना है और हाँ package hyphen lock dot JSON file भी इंक्लूड हो गया, जिसके अंदर जो भी पैकेजेस को हमने इंस्टॉल किया, लाइक अभी फिलहाल एक्सप्रेस है, उसका और डेप्थ में उसके बारे में बताया गया है इसके अंदर। एंड नोड मॉड्यूल्स के अंदर गाइस अब एक्सप्रेस को चलने के लिए और ये किस किस के ऊपर डिपेंडेंट था वो सब यहाँ पे ऑलरेडी सब कुछ है, ठीक है। इतना हो गया। ऐप डॉट js पे मुझे चलना है, फिलहाल इसको एज इट इज छोड़ता। देखो गाइस सबसे पहले अगर आप एक्सप्रेस के थ्रू एप्लीकेशन क्रिएट कर रहे हो तो वी ऑल नो कि हमें गाइस सबसे पहले तो एक्सप्रेस को रिक्वायर करना है। सो कॉन्स्ट स्पेलिंग सही लिखना है, कॉन्स्ट यहाँ पे मैं चलता हूँ, इस सिंपली आपको लिख देना एक्सप्रेस। बेसिकली आपका एक फंक्शन मिल रहा है यहाँ पे require, and this is it guys, आपको यहाँ पे लिख देना express, alright. And I think ये आप लोगों को क्लियर अब दिख रहा होगा, परफेक्ट, ठीक है। अब now with the help of this express function मुझे एक आ, देखो गाइस मैं क्या करता हूँ, एक कांस्टेंट वेरिएबल क्रिएट करता हूँ जिसका नाम होगा ऐप, ठीक है। बेसिकली ये एक आपके कन्वेंशन है कि मतलब यही यूज कर रहे हैं, एंड रिक्वायर लिखने की जरूरत नहीं, सिंपली एक्सप्रेस फंक्शन को कॉल कर दूंगा, this is it. And now with the help of this app मेरे पास जितने भी एक्सप्रेस के अंदर मेथड, प्रॉपर्टीज सब कुछ अब मैं एक्सेस कर सकता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहला काम ये कि सपोज ये मेरा क्या है गाइस, एक सेकेंड Thapa Technical को अभी हटा देता हूँ, एनपीएम को भी हटा देता हूँ, जितना हम सिंपल रख सकते हैं रखते हैं, ठीक है। अभी देखो सबसे पहले ये है कि ये मेरा लोकल पेज, लोकल मतलब <laughs> मेरा मेन होम पेज है, जिसके अंदर मैंने कुछ ऐसे फॉरवर्ड स्लैश अगर मैं अबाउट लिखता हूँ, ठीक है, तो आप देख सकते हो मेरा अबाउट पेज ओपन होता है, सिंपल, ठीक है। लेकिन अगर मैं कुछ नहीं लिखता इट मीन्स मेरा वो मेन होम पेज है, ठीक है। तो वो हम कैसे कर सकते हैं, बेसिकली वो राउटिंग है। सो देखो guys it's super duper easy. मैंने कहा now with the help of this app हम एक्सप्रेस के सारे मेथड्स एंड प्रॉपर्टीज को एक्सेस कर सकते हैं, राइट। सो ऐप के अंदर एक method that is your get, app dot get. इसके अंदर गाइस अब आपको क्या करना है, बेसिकली यहाँ पे इसके दो पैरामीटर रहते हैं, that is your route and then आपका कॉल बैक फंक्शन, ठीक है। इस तरीके से call back. So route is like कि कहाँ, लाइक अबाउट पेज है कि होम पेज है कि जो भी हो। सो होम पेज को गाइस आप चाहो तो फॉरवर्ड स्लैश, नहीं तो एज इट इज आपके ऊपर है, ठीक है। एज इट इज छोड़ दो तो भी वो आपका होम पेज ही कहलाता है। नाउ कॉल बैक का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, बेसिकली मैं फैट एफ एरो फंक्शन यूज कर रहा हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, देखो रिक्वेस्ट, इतना याद रखो कि पहला जो आपका you know argument होगा that must be your request object, ये आपका एक ऑब्जेक्ट है। एंड देन यहाँ पे आपका रेस्पॉन्स, दिस इज इट. यहाँ पे मैंने चलना है, यहाँ पे मुझे लिखना है रेस्पॉन्स डॉट सिंपली सेंड। अगर आप Node यूज करते तो यहाँ पे हम ऐड लिख रहे थे, लेकिन एक्सप्रेस हम सिंपली रेस्पॉन्स डॉट सेंड, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ welcome to Thapa technical page, वैसे चैनल लिखता हूँ, पेज तो है नहीं ये, ठीक है। एंड आई होप स्पेलिंग सही है। <laughs> यू नो सिंपल इतना लिख दीजिए, control S save, this is it. अभी ये कुछ होगा नहीं क्योंकि अभी तक हम लिसन नहीं कर रहे। So app dot listen, we need to listen you know. And हाँ गाइस एक चीज़ याद रखो कि अभी तो चलो ठीक है, लेकिन अगर आप इसको जब डिप्लॉय करोगे सो वी नीड एक बेसिकली एक इन्वायरमेंट वेरिएबल कहलाता है आपका, वो हम बाद में देखेंगे फिलहाल जब हम you know actual में जब इसको डिप्लॉय करेंगे। लेकिन अभी आप इतना समझ लीजिए एक इन्वायरमेंट वेरिएबल रहता है एंड जो पोर्ट नंबर हम यहाँ पे मेंशन करते हैं लाइक थ्री थाउजेंड या एट थाउजेंड, you know जब हम उसको होस्ट करेंगे तो उनके लिए थोड़ी ना थ्री थाउजेंड या एट थाउजेंड रहेगा, वो अपना खुद का एक इन्वायरमेंट वेरिएबल के थ्रू एक मतलब एक पोर्ट क्रिएट कर लेते हैं, जो कि हमें अभी फिलहाल देखना नहीं है, इतना कुछ अभी मायने भी नहीं रखता है वो, क्योंकि हम इसको होस्ट नहीं कर रहे। लेकिन जब आप करोगे तो उस समय एटलीस्ट एक आइडिया आएगा कि हाँ यार थापा ने बोला था कि एक इन्वायरमेंट वेरिएबल रहता है, राइट। तो देखो क्या होता है बेसिकली, मैं क्या चाहता हूँ कि सिंपली कॉन्स्ट एक पोर्ट करके एक वेरिएबल क्रिएट कर रहा हूँ जहां पे अगर बाय डिफॉल्ट हम अपना प्रोजेक्ट वर्क कर रहे हैं ना, तो मैं फिलहाल अभी उसको एट थाउजेंड पे रन करना चाहूंगा, ठीक है। एंड इट्स परफेक्टली वर्किंग. देखो अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ पोर्ट, बस यहाँ पे कॉल बैक फंक्शन जहाँ पे ये दिखाने के लिए कि मेरा ये जो पोर्ट है वो वर्क कर रहा है। सो कंसोल डॉट लॉग यहाँ पे मैं चलता हूँ एंड मैं बेसिकली backtick it means template literals listening to the port at, and यहाँ पे देखो गाइस आपका template literals dollar and then curly braces, ठीक है। यहाँ पे सिंपली इस पोर्ट को मैं मेंशन कर दूँ। दिस इज इट गाइस, हमारा बेसिक सिंपल एकदम क्लियर हो चुका। टर्मिनल मैंने ओपन की, इसको क्लीन कर देता हूँ। Now guys it's like Nodemon को, और हाँ इतना याद रखना कि मैंने ऑलरेडी अपने इस प्रोजेक्ट में you know Nodemon करके एक पैकेज उसको ऑलरेडी इंस्टॉल कर चुका है। एंड Nodemon गाइस आपको ऑलरेडी मालूम ही होगा क्योंकि अगर आप मुझे फॉलो कर रहे हो तो सिंपली आपको लिखना है Nodemon में, आप देख सकते हो गाइस यहाँ पे लिंक you know इसको देख लीजिएगा Nodemon। एंड गाइस कुछ नहीं करना है, npm install Nodemon बस इतना लिखना। एंड हाँ आपको एज अ ग्लोबल हमने इसको इंस्टॉल किया। एंड गाइस इतना मेक श्योर करो कि आप इसको एज अ ग्लोबल पैकेज की तरह इंस्टॉल करो ताकि आपको you know बार बार किसी प्रोजेक्ट पे उसको इंस्टॉल ना करना पड़े। तो मैंने ऑलरेडी कर चुका है वो। मैं अब यहाँ पे क्या करता हूँ Nodemon, ठीक है, सिंपली एंड सोर्स के अंदर मैंने चलना है एंड उसमें जो मेरा ऐप है basically so app dot J S.
आप देख सकते हो गाइस एक एरर आया मुझे एंड दैट एरर इज, ये देखो already in use. Okay guys, actually मेरा ये जो प्रोजेक्ट है ऑलरेडी यूज में है, ठीक है। मैं क्या करता हूँ अब मैं इसको तो हाँ ठीक है, इट्स ओके। एक काम करता हूँ गाइस, इसको मैं थ्री थाउजेंड पे चला देता हूँ क्योंकि मैं वो प्रोजेक्ट को साइड बाय साइड रखना चाहता हूँ। तो कंट्रोल एस सेव की, ठीक है, यहाँ पे मैं चलता हूँ। अब देखो परफेक्टली चल रहा है, ये कोई एरर नहीं है। एंड अब आप देखो इसका जादू, मैं चलता हूँ लोकल होस्ट एंड अब आप देख सकते हो गाइस थ्री थाउजेंड पे भी मेरा चल रहा है, एट थाउजेंड पे तो चल ही रहा है एक्सप्रेस का एप्लीकेशन। तो ये भी एक डाउट चलो आप लोगों का क्लियर हो गया कि क्या हम अपने सिस्टम में at a time multiple Express application run कर सकते हैं। ऑलराइट गाइस, अब आप देख सकते हो आठ हज़ार में भी चल रहा है, तीन हज़ार में भी चल ही रहा है। Welcome to Thapa technical channel, perfect, you know इसको अब मैं हटा देता हूँ। चलो इतना मेरा पार्ट हो गया। अब ये जो मैं बोल रहा था एनवायरनमेंट वेरिएबल, बेसिकली क्या होता है कि ये तो हम लोकल पे रन कर रहे हैं, डेट्स वाई ये रन हो रहा है, राइट। लेकिन जब हम इसको होस्ट करते हैं तो उनको अपना खुद का एक पोर्ट नंबर चाहिए रहता है। सो उसके लिए गाइस क्या करना है, process dot E N V dot port, इस तरीके से गाइस आपको कॉल करना है एंड कैपिटल रहेगा ये, बस इतना आपको याद रखना है। एंड सिंपली गाइस आपको दो बार हाइफन, इट मीन्स कि अगर आपका लोकल सिस्टम यूज कर रहा है, पहले देखिएगा क्या इस पोर्ट नंबर पे वर्क हो रहा है, अगर नहीं हो रहा है तो इस पे चला जाएगा, सिंपल है कि नहीं, इतना सिंपल। एंड जब हम इसको होस्ट करेंगे, हमारे कुछ भी आपने अगर कहीं से भी होस्टिंग ले रखा हो तो देखिएगा अगर थ्री थाउजेंड पे नहीं चला, वो इससे चलेगा भी नहीं, तो वो इसके थ्रू जो पोर्ट मिलेगा उस पर वो चल जाएगा। तो ये गाइस बस एक एडवांस था जो मैंने बस बता दिया, ठीक है। इतना मेरा काम हो गया गाइस, सिंपल। चलो मेरा होम पेज बन के रेडी, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, डेट इज जब ये बन के रेडी हो जाता है तो मैं यहाँ पे चल सकता हूँ। अब यहाँ पे guys forward slash about and welcome to Thapa technical, इस तरीके से मैं लिख देता हूँ अबाउट अस का पेज, सिंपल। अब अगर एज इट इज है, लेकिन अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ अबाउट एंड बूम गाइस, देखो Thapa Technical अबाउट पेज आ गया, ठीक है। उसी तरीके से मैं वेदर पेज कर सकता हूँ। सो यहाँ पे मैं चलता हूँ, मेरा जो मेन अब वेदर है, ठीक है। देखो गाइस कितनी ईजिली होता जा रहा है ये। एंड यहाँ पे मैं इसको कॉपी करता हूँ एंड यहाँ पे पेस्ट। तो गाइस ये बेसिकली हम न्यू रख रहा हूँ मैं, आप मतलब कैसे बताऊँ, न्यू वर्ड जो था you know वो एन ई डब्ल्यू वाला न्यू नहीं, मतलब बोलते ना कि पेड़ उगाने से पहले जड़ को एकदम अच्छे से हम देखभाल करते हैं, तो वो इनिशियल फेज है ये। इस तरीके से हमारा होने वाला प्रोजेक्ट। सो अबाउट, अब मैं यहाँ पे चलता हूँ weather and this is it, weather channel का पेज। अब जो एक एरर आ रहा था that is four zero four error page, that is कि अगर कोई कुछ भी लिख दे तो आप देख सकते हो guys can not get, you know can not get, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ बेसिकली क्या है वो। सिंपली देखो, ये मेरा होम पेज, आपका ये क्या है अबाउट पेज, एंड देन ये मेरा वेदर पेज। अगर इन तीनों में से कुछ भी मैच ना करे तो उसके लिए हमारे पास एक ऑपरेटर, बेसिकली एक special operator in Express, that is asterisk, right. CSS में यूनिवर्सल ऑपरेटर बोलते थे। इसका काम यह है अगर कल के दिन इनमें से अगर कुछ भी मैच नहीं होता है तो गाइस हम इसको as a four zero four error page बताने वाले हैं। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ four zero four एरर पेज उप्स लिख देता हूँ। एंड डोंट वरी, सिर्फ बता रहा हूँ, आगे हम इसको और एकदम बेटर करेंगे। And this is it, 404 error page oops. तो अगर कल के दिन इंस्टेड ऑफ ये तीनों को छोड़ के कोई कुछ भी पेज को विजिट करता है तो 404 एरर पेज हमें आने वाला है। सो गाइस आप देख सकते हो कि हमने एटलीस्ट इतना पार्ट हमारा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब हमें ये देखना है कि लेट्स सी, ये एक सेकेंड कुछ ज़्यादा ही जूम हो गया वो, ठीक है, परफेक्ट, इतना देखो। अब ये जो कुछ दिखाई दे रहा है वो कैसे हो रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले अब हम गाइस ये क्रिएट कर लेते हैं। एंड इसको क्रिएट करने के लिए अगेन अब मैं क्या करता हूँ, टर्मिनल पे चलता हूँ, यहाँ पे इसको मैं कर देता हूँ क्लोज सी एल एस क्लीन। मुझे एक न्यू फोल्डर क्रिएट करना पड़ेगा अपने एक्सप्रेस के अंदर। सो मेक डायरेक्टरी पब्लिक उसका नाम होगा, दिस इज इट, पब्लिक बन के क्रिएट। उसके अंदर एक न्यू फोल्डर क्रिएट करना है सी एस एस, परफेक्ट। उसके अंदर एक और न्यू फोल्डर क्रिएट करना है जे एस, परफेक्ट। गाइस आप साइड बाय साइड देखते रहो। Public, all right guys, sorry sorry sorry, actually मैंने मिस्टेक कर दी कि मैंने एक्सप्रेस के अंदर ही C S S and J S कर दिया, ठीक है। अब मैं आपको एक बेस्ट पार्ट बताता हूँ। अगर आप इस तरीके से क्रिएट करते हो तो इसका शॉर्टकट है directly right click, delete and this is it. Again right click, delete and this is it guys. तो ये है ना ऑसम, राइट। तो मल्टीपल ऑप्शन है हमारे पास, हम बहुत इजीली कर सकते थे इसको। वापस मुझे क्या करना है, बेसिकली सी एल एस मुझे पब्लिक डायरेक्टरी के अंदर चलना है। सो पब्लिक परफेक्ट, इसके अंदर मुझे क्रिएट करना था। So M K D I R C S S, M K D I R J S, ठीक है, परफेक्ट। अब मुझे क्या करना है, सी एस एस के अंदर जाना है, C D C S S, perfect. इसके अंदर जाके guys type null and greater than का साइन, आपका बेसिकली स्टाइल सी एस एस का पेज चाहिए कि नहीं हमें, तो इस तरीके से गाइस देखो public C S S style dot C S S बन के रेडी। एंड ये मेरा जे एस, अब जे एस के अंदर भी मुझे एक फाइल क्रिएट करना है, तो सी डी डॉट डॉट के बाहर गया मैं, सी एल एस कर देता हूँ, वापस C D J S enter, J S के अंदर गया, वापस गाइस टाइप नल एंड यहाँ पे गाइस हमारा होगा, एक काम करते हैं मेन डॉट जे एस में नाम दे देता हूँ, this is it. So main dot J S बन के रेडी। अभी मुझे क्या करना है, सी डी डॉट डॉट बाहर गया, पब्लिक के अंदर एक न्यू फाइल क्रिएट करना है, दैट इज your index dot H T M L, ठीक है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ and it's super duper easy, that is again type null forward slash index. मैं यहाँ एकदम स्पेलिंग एकदम सही लिखे, ठीक है, आप index dot H T M L, ठीक है। वापस उसी के अंदर मुझे चलना है, मुझे एक और फाइल क्रिएट करना है, that is about dot H T M L. फिलहाल ये दो करूंगा, बाकी ये सबको हम वापस एंड में डिलीट करके you know template engine express के थ्रू एंड हम हैंडल बार्स यूज करने वाले पग नहीं, ई जे एस नहीं, वो सब कुछ बताऊंगा गाइस, आपको बहुत मजा आने वाला है। आप बस एंड तक देखते रहिए एंड आई रियली होप आपको मजा भी बहुत आ रहा होगा, है कि नहीं, क्योंकि कमेंट्री टाइप हो रहा है। <laughs> चलो कोई बात नहीं, इतना हो चुका है। अभी मेरा काम क्या है गाइस, सी डी डॉट डॉट के बाहर जाओ, वापस से मुझे उसको रन करना होगा। एक काम करता हूँ मैं नोड मॉन, ठीक है, इट्स सुपर नोड मॉन मेरा सोर्स फोल्डर के अंदर गाइस आपको हमेशा सोर्स फोल्डर के अंदर जो हम ये बना रहे हैं ना उसी को ही रन करना है।
And this is it, सब कुछ वापस रेडी, ठीक है। अब मुझे उसकी कोई नीड नहीं है। मैं अभी इंडेक्स पे चलता हूँ, अभी हमें उस पर इतना ध्यान नहीं देना है, ठीक है। इसको रन कैसे करना है वो मैं आपको बताऊंगा। अभी देखो guys, it's super duper easy, that is H T M L five. Control S save कीजिए। यहाँ पे मैं चलता हूँ एक एच वन वेलकम, एक सेकेंड मैंने वेलकम की स्पेलिंग रॉन्ग लिख दी, welcome to the static web लिख देता हूँ सिंपल, क्योंकि अभी हमारे स्टैटिक पेज है ये सिंपल, ठीक है। मुझे किसी तरीके से ऐप के थ्रू इसको कॉल करना है, किसको, मेरा इंडेक्स वाले पेज को, ठीक है। एंड ये अगर हम देखते तो गाइस ये बहुत छोटा चीज़ है, दैट इज कि मुझे इंडेक्स को रन करना है, लेकिन एक्सप्रेस एक कदम आगे जा चुका। वो पता क्या करता है, वो बोलता भाई एक काम करो, आप पूरा का पूरा स्टैटिक वेबसाइट उठाओ, पब्लिक फोल्डर के अंदर रख दो एंड मैं उसको विद इन अ सेकेंड सिर्फ एक लाइन के कोड से रन कर दूंगा, एक्सप्रेस ये बोलता है। And it's super duper easy guys, believe me, ठीक है। देखो कैसे, अभी मैं क्या करता हूँ, उसको रन करने से पहले स्टाइल भी एक कर देता हूँ, दैट इज मेरा एच वन, इसका जो कलर होगा रेड कर देता हूँ, ठीक है, सिंपल। अभी यहाँ पे मैं चलता हूँ डॉक्यूमेंट के बदले गाइस यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इस तरीके से weather. And I don't know guys, आप में से बहुतों ने नोटिस किया कि नहीं, मैंने यहाँ पे आइकन ऐड कर रखा है, तो ये भी बहुत औसम है कि आप फैव आइकन को भी कैसे ऐड कर सकते हो। ब्लैक है इसलिए इतना कुछ दिख नहीं रहा, लेकिन मैंने आइकन यहाँ पे ऐड किया हुआ है, तो ये कोई लोकल नहीं आ रहा, सब कुछ नाम चेंज है, आइकन भी मैंने ऐड किया हुआ है, तो ये पूरा परफेक्ट एकदम कंप्लीट है ये वेबसाइट आप लोगों के लिए, ठीक है। ऑलराइट, इतना हो गया। अभी मुझे मैंने क्या करना है, यहाँ पे चलना है सिंपली लिंक CSS का, C S S forward slash and then style dot C S S. तो इस तरीके से मैंने लिंक दे दी। अब मुझे फैव आइकन भी चाहिए, ठीक है। और हाँ, एक और चीज़ मैं बताना चाहूँगा, दैट इज़ कि मेरे पास एक्सप्रेस ऑलरेडी गाइस मैंने प्रोजेक्ट इसके अंदर क्रिएट किया था, पब्लिक है, इमेजेस, एक सेकेंड में आपको इमेजेस दिखा देता हूँ पहले तो। आप देख सकते हो गाइस मेरा लोगो, ये जो B G three, B G two, B G one and ये फोर जीरो फोर कुछ इस तरीके से दिख रहा है, ये मेरा अबाउट अस का इमेजेस है, क्योंकि आप में से बहुतों को डाउट आता है इमेजेस कैसे मिल रहा है, तो मेरे इतने ही इमेजेस मैं यूज़ कर रहा हूँ। सो कॉपी, मैं वापस चलता हूँ इस पर, मेरा जो प्रोजेक्ट है किस पे वर्क कर रहा हूँ मैं, एक्सप्रेस वेब पब्लिक, एंड मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दी इमेजेस, क्योंकि गाइस ये इमेजेस मुझे चाहिए, दैट्स वाई सिंपल, ठीक है। अब इमेजेस भी मेरे को मिल चुका है सिंपल। अब मैं क्या करता हूँ, अगेन लिंक, आप देख सकते हो guys fav icon automatic suggestion आ चुका है, रिलेशन आपका शॉर्टकट आइकन रहेगा। इसके अंदर गाइस अब आपको क्या करना है, देखो एच रेप में अब आपको वो पाथ देना है, इमेजेस के अंदर मेरा logo dot P N G and यहाँ पे टाइप में इमेज तो है बट एक्स आइकन नहीं, वो बेसिकली पी एन जी है आपका। कंट्रोल एस सेव, इतना मैं लिखता हूँ, ठीक है। अब फिलहाल ये रन नहीं करेगा क्योंकि अभी तक हमने इसको एक्सप्रेस को बताया नहीं कि ऐसा भी कुछ एक स्टैटिक फाइल है जो आपको रन करना है, simple. And I think welcome की स्पेलिंग यहाँ पे रॉन्ग रॉन्ग था, सिंपल इतना हो गया। अभी मैं क्या करता हूँ, ऐप डॉट जेस पे चलता हूँ। देखो गाइस मुझे ये स्टैटिक वेबसाइट को रन करवाना है, ठीक है, सिंपल सी बात, and it's super duper easy. And that is वो कैसे कर सकता हो, देखो एक, एक सिंपल सा एक लाइन का कोड है, दैट इज मेरा ये जो ऐप है वो यूज़ करना चाहेगा किसको, स्टैटिक वेबसाइट को, ठीक है। मेरा जो ऐप है वो स्टैटिक वेबसाइट को यूज़ करना है। सो एक्सप्रेस dot static and this is it, simple. बस ये एक लाइन का कोड मुझे लिखना है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ। ये जो अब स्टैटिक एंड ये जो मैंने पैरेंथेसिस को क्रिएट की है, बेसिकली इसके अंदर मुझे उसका पाथ ऐड करना है कि ये जो पब्लिक फोल्डर है उसका पाथ मुझे यहाँ पे ऐड करना है। तो कैसे देखो, अब मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पब्लिक स्टैटिक पाथ, ठीक है। सिंपल इस तरीके से मैं लिख देता हूँ यहाँ पे। एंड अब मुझे ये, और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ बेसिकली राउटिंग चल रहा है यहाँ पे, तो कमेंट करके रखते ताकि हमें पता चले कहाँ क्या हो रहा है, यू नो सिंपल इसको मैं हटा देता हूँ फिलहाल अभी के लिए। देखो अभी मुझे पाथ की नीड है एंड आपको मालूम है गाइस अगर पाथ हमें चाहिए, so we have in Node JS we have one core module path, so उसको मैं रिक्वायर कर लेता हूँ। सो यहाँ पे मैं चलता हूँ, uh, एक सेकेंड, रिक्वायर सिंपली यूँ चलना है मुझे, इस तरीके से पाथ लिख देना है यहाँ पे, ठीक है। सो पाथ सिंपल, इतना मेरा काम हो गया। Now guys with the help of this path, देखो एक सेकेंड, सो कंसोल डॉट लॉग, यहाँ पे मैं चलता हूँ, कंसोल पे रेडी रखता हूँ। एक काम करता हूँ फिलहाल जस्ट अभी के लिए इसको मैं एक काम करता हूँ, डेट इज राइट को भेज देता हूँ, इसको हटा देता हूँ, ठीक है। अभी आप ध्यान से देखिए, यहाँ पे मैं चल रहा हूँ, इस जगह पे देखना, सो कंसोल डॉट लॉग, ठीक है, पाथ मैंने ऐड की, सो पाथ डॉट ज्वाइन करके एक मेथड है, ठीक है। उसके अंदर गाइस हमारे पास मॉड्यूल रैपर है, that is underscore underscore D I R, this is it. अगर मैं इतना रखता हूँ और ये जो एरर आ रहा है ना बेसिकली इसके कारण आ रहा है, तो इसको कमेंट कर देता हूँ एंड बूम गाइस, देखिए ध्यान से देखिए, यहाँ पे मुझे एक पाथ मिल रहा है, दैट इज ई हमारा जो मेन ड्राइव है, नोड जेस यूट्यूब जो हमारा मेन रूट है, एंड देन एक्सप्रेस वेब जिसके अंदर जस्ट हमने प्रोजेक्ट क्रिएट करा, बेसिकली हमारा मेन प्रोजेक्ट ही यही express web, and then source folder है मुझे बता रहा है। मुझे क्या करना है, मुझे सोर्स नहीं, मैं सोर्स तक तो आ गया, मुझे सोर्स के बाहर निकल के पब्लिक फोल्डर तक पहुंचना है एंड उसका पाथ मुझे इसके अंदर ऐड करना है। Now it's super duper easy, that is simply comma double quotes, basically join join करेगा, इतना लिखता हूँ, कंट्रोल एस सेव। अब आप देख सकते हो मैं एक्सप्रेस तक आ गया, <laughs> यू नो मैं एक्सप्रेस तक आ गया। अभी मुझे क्या करना है, एक्सप्रेस के अंदर पब्लिक को आना है and it's super duper easy, forward slash public, खाली फॉरवर्ड स्लैश के बाद जो भी लिखोगे हो जाएगा एंड दिस इज इट. मैं पब्लिक में आ गया इतनी ईजिली, ठीक है। अभी एक काम करता हूँ, इसको थोड़ा सा और इस तरीके से रख के इसको बॉटम पे ही रख देता हूँ, चलो ठीक है। इसको अभी इसकी नीड नहीं हमें, हमारा काम हो गया। अभी बस मुझे क्या करना है, ये जो मैंने कंसोल किया इसको हटाता हूँ, const static underscore path equal to ये लिखा मैंने, इसको हटा दिया, दिस इज इट. अभी मैं क्या करता हूँ, इसको हटाता हूँ। अब ये जो स्टैटिक पाथ है copy and then paste, this is it guys. तो हमारा काम कंप्लीट हो चुका है। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड अब अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ, so three two one and boom, एक सेकेंड, ये तो लोकल पेज है, होम पेज पे चलता हूँ and this is it guys, welcome to static page. कैसा लगा आपको? तो एक्सप्रेस बेसिकली वर्क किस तरीके से कर रहा है बताने से, वो टॉप टू बॉटम अप्रोच में वर्क कर रहा है, जहां पे वो ये देखता है कि ठीक है भाई यूजर ने जो भी है उसने होम पेज के लिए रिक्वेस्ट की, ये होम पेज है एंड आप देख सकते हो गाइस ये भी तो होम पेज है। तो welcome to Thapa technical channel ना आके उसने हमारा ये जो स्टैटिक website जो मैंने क्रिएट किया था इंडेक्स डॉट HTML में, वो कैसे आया बोलने से, आप देखो यहाँ पे इसका जो आप मैनर देख रहे हो, सबसे पहले टॉप पे जो आता है वो आ जाता है, वो दिखा देता है एक्सप्रेस एंड कनेक्शन क्लोज कर देता है। दैट्स वाई हमने देखा कि एक्सप्रेस यहाँ पे आया, ये लाइन विजिट किया, फिर ये लाइन विजिट किया, एंड देन जब उसने ये दसवां लाइन देखा that is express already static करके जो मेथड उसको कॉल कर रहा है, इट मीन्स कि अब हमें स्टैटिक website दिखाना है एंड मैंने ऑलरेडी पाथ उस पर ऐड कर दिया। So that's why guys directly उसने ये पब्लिक फोल्डर के अंदर गया, उसने चेक किया इंडेक्स करके कुछ है। एंड हाँ, इतना आपको याद रखना कि ये जो इंडेक्स मैंने लिखा है एंड यहाँ पे ये जो है वो दोनों सेम होने चाहिए, इतना बस आपको याद रखना क्योंकि इंडेक्स बहुत इंपॉर्टेंट है। You know web development हो या सी पैनल, अगर आप होस्टिंग भी करते हो, सो इंडेक्स का मेन काम ही ये है कि वो मेन हमारा बाय डिफॉल्ट होम पेज माना जाता है। तो सिंपल इतना मेरा काम हो चुका है। ऑलराइट एंड गाइस ये सब कुछ जो मैं बता रहा हूँ ना, ये सब कुछ मैंने ऑलरेडी बता चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हो टेम्पलेट इंजन है, ये देखो स्टैटिक website को कैसे ऐड करना है, सब कुछ मैंने बताया, प्लीज़ एक बार जरूर देख लीजिएगा फिर भी, है कि नहीं। चलो इतना मेरा काम हो गया। अब इतना तो जब हो ही गया तो हम इसको डिजाइन करते हैं। अब इसको हम क्या करते हैं, डिजाइन करते हैं and it's super duper easy, ठीक है। सो गाइस मैं क्या करने वाला हूँ, उसको डिजाइन करने के लिए मैं bootstrap का आ, मदद लेने वाला हूँ। सो bootstrap 4 पे मैं चलता हूँ, bootstrap 4 गेट स्टार्टेड। ये जो मेरे लिंक्स है बेसिकली इसको मैंने की कॉपी, ठीक है। ऑलरेडी bootstrap के ऊपर मैंने कंप्लीट वीडियो बनाया, यहाँ तक कि bootstrap 5 के ऊपर भी मैंने कंप्लीट वीडियो बनाया, ठीक है। इतना मेक श्योर करो कि CSS का जो स्टाइल है उसके ऊपर ही इसको आप ऐड करियो, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, कंट्रोल एस सेव, इसको फिलहाल हटाता हूँ, कम जूम करता हूँ एंड आई थिंक ये आप लोगों को एकदम क्लियर दिख रहा है। सो ये मेरा bootstrap का मैंने जितने लिंक्स थे सब मैंने ऐड कर दिया, ठीक है। Now just to make sure कि ये वर्क कर रहा है, एक काम करता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ बटन क्लोज, एक सेकेंड इसको क्लोज कर देता हूँ। ऑल राइट, ठीक है। यहाँ पे मैं एक चलता हूँ, एक क्लास दे देता हूँ, that is simply button and button danger, it means red. मैं चलता हूँ hello, control S save, and अगर वो कलर आ गया red colour basically it means ये वर्क कर रहा है एंड परफेक्ट रेड कलर का बटन आ गया मीन्स हमारा ये परफेक्टली वर्क कर चुका है, ठीक है। अब गाइस मुझे क्या करना है, इसको एज इट इज रखता हूँ। यहाँ पे मैं चलता हूँ, मुझे नैप बार चाहिए, सो bootstrap 4 और नैप बार, ठीक है। हम जाएंगे गेट स्ट्रैप वाले ऑफिशियल website पे, यहाँ यहाँ पे आप नैप बार देख सकते हो। सिंपली इसको मैं कॉपी करूंगा, ठीक है। ये जो पार्ट है इनको मैं हटा रहा हूँ। अब देखो गाइस, अब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको ये समझना पड़ेगा कि ये वर्क किस तरीके से हो रहा है। समझ रहे हो मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, ये वर्क कैसे हो रहा है वो आपको समझना पड़ेगा। देखो क्योंकि हमारा ये जो प्रोजेक्ट है अगर आप ध्यान से देखोगे तो गाइस एकदम परफेक्टली अलाइन है। ये देखो left side and then right side में परफेक्ट गैप है। ये जो अबाउट के नीचे से इमेज, ये जो पार्ट यहाँ पे खत्म हो रहा है उसके सब एक लाइन से ही आ रहे हैं। तो वो सब कैसे हो रहा है देखो। अब ग्रिड सिस्टम यूज करने वाले हम बेसिकली bootstrap का, सो डिव, एक सेकेंड यहाँ पे मैं चलता हूँ, इसको एक क्लास दे देता हूँ, ऑल राइट क्लास, ठीक है। इस पर मैं चलता हूँ container and I don't know guys automatic suggestion नहीं आ रहा मुझे, कंटेनर फ्लूइड दे देता हूँ यहाँ पे सिंपल, ठीक है। एंड यहाँ पे बेसिकली एक क्लास देने वाला हूँ मैं, that is your main underscore menu and thank God automatic suggestion आ रहा है फिलहाल अभी के लिए, ठीक है। इतना मैं चलता हूँ एंड इसके अंदर एक और क्लास मुझे देना है दैट इज रो एंड अब हम ग्रिड सिस्टम यूज़ करें तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
क्लास चलता हूँ। यहाँ पे गाइस मेरा बस इतना है कि टोटल ग्रिड सिस्टम होते हैं बारह, मैं टोटल स्पेस इनको देने वाला हूँ दस, एंड ताकि लेफ्ट साइड से एक कॉलम एंड राइट साइड से एक कॉलम का गैप रहे, अरे परफेक्ट हमें एकदम अच्छे से सेंटर पे दिखे। सो कॉल मीडियम डिवाइसेस, ठीक है, मीडियम डिवाइसेस के अंदर अगर मैं टेन लिख दूँ, इट मीन्स इसके ऊपर जितने भी हाई रेजोल्यूशन है, लाइक आपके large, extra large, extra extra large भी आ गया अब तो bootstrap फाइव में, राइट। एंड इस तरीके से सिंपली लिख दिया। एंड मोबाइल में मैं कंप्लीट बारह स्पेस देना चाहूँगा and M X auto, it means perfectly मैं सेंटर पे चाहता हूँ। This is it. And then guys जो अभी हमने जस्ट ये कॉपी किया था नैव बार, उसको मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। थोड़ा सा कम जूम कर देता हूँ फिलहाल अभी के लिए। एंड इसको कंट्रोल एस सेव करके अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड बूम गाइस, ये देखिए आपका नैव बार बन के एकदम परफेक्टली रेडी। अगर मैं इंस्पेक्ट भी करता हूँ so guys it is perfectly working. ये देखो आपका नैव बार रेडी है कि नहीं, एकदम ऑसम ये, ठीक है। इतना हो गया, लेकिन हमें ऐसा नहीं चाहिए। सो ये जो ड्रॉप डाउन है इसको मैं डिलीट कर देता हूँ क्योंकि हमें ड्रॉप डाउन की कोई नीड नहीं है। डिसेबल वाला जो है उसकी भी मुझे कोई नीड नहीं है। ये जो सर्च है इसकी भी मुझे कोई नीड नहीं है। तो फॉर्म को भी मैंने की डिलीट, कंट्रोल एस सेव करता हूँ, अब जूम कर देता हूँ थोड़ा, अब आप लोगों को अच्छा दिखाई दे रहा होगा। So simply control S save, अगर रिफ्रेश करता हूँ तो खाली अब सिर्फ होम एंड देन लिंक है, ठीक है। सो ये जो लिंक है इसको मैं कर लेता हूँ copy and this is it. खाली अब देखो यहाँ पे होना क्या है हमारा गाइस, मेन हमारा है यहाँ पे इस तरीके से मैं लिख देता हूँ वेदर, इंस्टेड ऑफ लिंक यहाँ पे मैं लिख देता हूँ अबाउट अस का पेज, ठीक है। होम पे गाइस एज इट इज छोड़ दो, ठीक है, अगर आप नहीं भी छोड़ोगे तो भी चलेगा। ये अब मेरा क्या कर रहा है, होम पेज को ये रिप्रेजेंट करेगा। वेदर पेज के लिए गाइस मैं यहाँ पे चलता हूँ इस तरीके से वेदर एंड अबाउट अस का जो मेरा पेज होगा फॉरवर्ड स्लैश के अंदर मुझे सिंपली अबाउट कॉल कर देना है। दिस इज इट, इतना मेरा काम हो चुका है, परफेक्ट, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इसको अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ तो आप देख सकते हो home, weather and then about. एक सेकंड जूम कर देता हूँ ताकि आप लोगों को दिख रहा हो कि ऐसा है ये कुछ, ठीक है। अभी प्रॉब्लम है कि ये जो home, weather and then about है ये लेफ्ट साइड को है, मुझे ये चाहिए राइट को। And super duper easy, that is margin right auto. Margin right है, राइट नहीं, मुझे लेफ्ट चाहिए। And margin left auto it means perfectly हो जाएगा हमारे राइट साइड को, ठीक है, सिंपल। अभी जो नैव बार है ये, ठीक है, इसको मैं हटाता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ, क्या लिखा था गाइस मैंने, सिंपली थापा वेदर लिखा है ना मैंने, सो थापा पा वेदर, इस तरीके से मैंने थापा वेदर लिख दिया, ठीक है। एंड नाउ ये जो दो चीज़ें अगर यहाँ पे रोटेट कर रही है, ठीक है, दैट इज बिकॉज हम फॉन्ट ऑसम यूज़ करने वाले हैं यहाँ पे। सो गाइस मैं चलता हूँ इस तरीके से फॉन्ट ऑसम। पहले मुझे एक काम करना था, पहले मुझे फॉन्ट ऑसम का जो सीडीएन लिंक है वो चाहिए, वो इंपॉर्टेंट है। सो फॉन्ट ऑसम का सीडीएन लिंक एंड जो वर्जन मैं यूज़ करने वाला हूँ वो होगा मेरा फाइव पॉइंट टेन, ठीक है। सो फाइव पॉइंट टेन का है भाई, फाइव पॉइंट टेन, आप देख सकते हो गाइस आपका 5.10 यहाँ पे इस तरीके से। एंड ऐसे टाइप में ऑल रखने वाला, क्योंकि CSS का अलग होता है, JAVASCRIPT का अलग होता है, तो मैं ऑल रख दूंगा, इट मीन सब कुछ होगा इसके अंदर। सो कॉपी लिंक आप देख सकते हो all dot min dot C S S copy किया, ठीक है। अब एक काम करो कि आप जो है ये जो आपका लिंक स्क्रिप्ट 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 से पहले उसको यहाँ पे जाके चिपका दीजिए, ठीक है। As per rule guys script के जितने भी टैग्स है वो सब हमें बॉडी के एकदम ठीक ऊपर रखनी चाहिए, वो हम बाद में करेंगे, अभी फिलहाल आप उसका टेंशन मत लीजिए। जब हम इसको एक्चुअल एक्सप्रेस के हैंडल बार से ऐड करेंगे, आई मीन टेम्पलेट इंजन से एज अ बैक एंड, तब वो सब कुछ हो जाएगा ठीक, ठीक है। अभी खाली इतना पहले हम इसका डिजाइन क्रिएट करते हैं, क्योंकि आप में से बहुतों को ऐसा होता है कि इसका डिजाइन कैसे क्रिएट किया होगा बोल के, है कि नहीं। तो अब अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ एंड दिस इज इट, कुछ होगा नहीं क्योंकि अभी तक हमने वो ऐड नहीं की। बट गाइस नाउ यहाँ पे मैं चलता हूँ सिंपली, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एफ ए, ठीक है, उसका नाम है basically snow flag, F A hyphen snow flag, let's see आता है। ऑल राइट गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हो snow flag and this is it. So guys basically ये वी एस कोड एडिटर में बाय डिफॉल्ट है ये, ठीक है, तो आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना। अगर आप मैं रिफ्रेश करता हूँ एंड गाइस आप देख सकते हो मुझे यहाँ पे स्नो फ्लैग दिख चुका है, ठीक है। एंड वो क्लियरली आपको नहीं दिखेगा क्योंकि उसका कलर वाइट है एंड बैकग्राउंड का कलर भी वाइट <laughs> वाइट है तो पता नहीं चल रहा है बेसिकली अपने को। लेकिन यहाँ पे अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ and guys we need to make sure कि ये दिख रहा है या नहीं, राइट। तो इंस्पेक्ट पे चलते हैं एंड यहाँ पे अगर मैं चलता हूँ इस तरीके से, ठीक है, हाइफर बेसिकली इंस्पेक्ट कर रहा हूँ, सिंपल है ये गाइस, zero by zero it means दिख नहीं रहा एंड पता है क्यों नहीं दिख रहा है, मैं आपको बताता हूँ। देखो यहाँ पे अगर मैं लेके चलता हूँ, ये मेरा काम complete, right. So font awesome पे अब हम चलते हैं वापस से एंड uh, मैंने आपको ऑलरेडी बताया उसका नाम स्नो फ्लैग है, स्नो फ्लैग। लेट्स सी आइकन्स में दिखता है या किस में दिखता है, बेसिकली स्नो फ्लैग यहाँ पे आप देख सकते हो कैसे फ्री वाला स्नो फ्लैग यहाँ पे, राइट, क्योंकि इसके मोस्टली आजकल तो प्रीमियम वर्जन आ गया तो हम ज़्यादातर यूज़ कर भी नहीं सकते। एफ ए एस एंड अगर मैं बैक चलता हूँ एंड इस पर अगर मैं क्लिक करता हूँ बेसिकली इस वाले पे, ये क्या एफ ए एस है या क्या ये एफ ए आर, ठीक है। तो हम क्या करते हैं इसे जो एफ ए आर है इसको मैं कंप्लीटली कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये जो पार्ट है यहाँ पे जो है इसको मैं डिलीट कर देता हूँ एंड बेसिकली वो मैंने पेस्ट कर दी। अब अगर यहाँ पे मैं चलता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ एंड बूम गाइस, अब आप देख सकते हो हमें वो एफ ए आर दिख चुका है, ठीक है। तो इसको एज इट इज़ रख दिया मैंने, चलो ठीक है। अब भी एक काम करते गाइस, इन सबको मैं हटाता हूँ, मतलब जितना क्लीन हो सके उतना हमें रखना है, ठीक है। इसको अभी फिलहाल हमें चाहिए ही चाहिए। चलो इतना मेरा काम हो चुका है, ऑलराइट, ठीक है। अभी हम एक काम करते हैं, जो मेरा नैप बार है उसको ठीक करने से पहले मैं एक काम करता हूँ, ये जो मेरा डीव है ठीक इसके बाहर चलता हूँ एंड यहाँ पे गाइस मैं एक क्लास ऐड करना चाहूँगा, I mean not class, basically अब हमारा जो मेन आप कह सकते हो जो पेज है वो मैं ऐड करना चाहूँगा, ठीक है। तो वो कैसे ऐड हो रहा है देखो, मैं यहाँ पे चलता हूँ, सिंपली मैं लिख देता हूँ इस तरीके से मेन, सो ये आपका हो जाएगा मेन हेडर, ठीक है। इस तरीके से मैं चलता हूँ, देखो guys again same piece of code को मैं करना है कॉपी ये वाला, इसको मैंने की copy and just make sure करना कि जो आपने कॉपी की वो you know perfectly close हो रहे हो। सो, मैं चलता हूँ इस जगह पे। ऑल राइट ये जो पार्ट है इसको भी तो क्लोज करना है, ठीक है। एंड नाउ ये जो पार्ट है इसको भी मुझे क्लोज करना होगा। दिस इज इट. और ये जो बॉडी वहाँ पे खिसक गया है इसको इधर वापस कर देता हूँ। सिंपल, इतना मेरा काम हो चुका है। ये जो मेन मेन्यू मैंने लिखा है इसकी मुझे कोई नीड नहीं है, कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ यहाँ पे। एंड देन ठीक उसके बाद गाइस यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इस तरीके से मेन अंडरस्कोर हेडर, ठीक है। कंट्रोल एस सेव कर दी मैंने, सिंपल, इतना मेरा काम हो गया। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ, basically it's super duper easy कि एक लेफ्ट साइड को है, दूसरा राइट साइड को है, एंड bootstrap के थ्रू ये करना बहुत ज़्यादा सिंपल है। तो यहाँ पे मैं चलता हूँ एक रो, ठीक है, दोनों को गाइस देखो मैं क्या करता हूँ, सिंपली कॉल मीडियम में मैं छः, दोनों को बेसिकली छः से दूंगा, और जो हमारा मेन uh, घर आएगा बेसिकली जब मोबाइल में जाएंगे तो कंप्लीट गाइस उनको मैं क्या करने वाला हूँ, मैं कंप्लीट बारह का बारह उनको स्पेस देने वाला हूँ। सो हेडर अंडरस्कोर ये लेफ्ट, ठीक है, ये मेरा लेफ्ट साइड का कोड होगा। यहाँ पे मैं चलता हूँ इस जगह पे ऐसे पेस्ट कर देता हूँ। सो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ राइट साइड डिव, ठीक है, सिंपल इसको करता हूँ मैं कॉपी। गाइस आप जितना आ, ये ऐड करना रहो उतना अच्छा है, लेकिन इतना ज़्यादा भी मत कर दो कि फिर अच्छा ना दिखे, सिंपल, ठीक है। So instead of main header left, main header right, control S save, ठीक है, इतना मेरा काम कंप्लीट। अब इसके अंदर पहला क्या है ये मुझे लिखना है। सो इसको मैंने की कॉपी, यहाँ पे मैं चलता हूँ गाइस पैराग्राफ पेस्ट, ठीक है। उसके बाद गाइस मैं क्या कर चलता हूँ यहाँ पे एच वन, इसको मैंने करना है कॉपी पेस्ट, और ये जो वेदर है बेसिकली वो ब्लू कलर में दिख रहा है, ठीक है। एंड आपको मालूम है गाइस इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछते हैं एंड दैट इज की difference between span tag and then आपका ये डिव टैग। तो स्पैन टैग का फायदा ये कि गाइस आप you know अगर कुछ भी टेक्स्ट आपने लिखा है उसके बीच में अगर आप स्पैन टैग यूज़ करते तो वो लाइन को ब्रेक नहीं करता, वो कंटिन्यू ही रहेगा। अगर आप डीप यूज़ करते तो गेट द लेटेस्ट एक न्यू लाइन में वेदर, फिर दूसरे लाइन में आके ये कुछ ऐसा होता, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। देखो चलता हूँ, ये देखो गेट द लेटेस्ट वेदर, और आपको याद है एच वन मैंने बाय डिफॉल्ट स्टाइल कर रखा है, वो सब हम देख लेंगे, ठीक है। अब उसके नीचे का इसमें क्या चलना है, एंकर टैग लेता हूँ, फॉरवर्ड स्लैश में सिंपली यहाँ पे लिख दूंगा गाइस वेदर। एंड अभी तक वो हमें you know सजेशन आ नहीं रहा है, लेकिन सब आ जाएगा, उसका टेंशन नहीं है। एंड उसके बाद एक बटन यूज़ कर रहा हूँ मैं सिंपल इस तरीके से, बटन के अंदर मैं लिख देता हूँ चेक नाउ, सिंपल, ठीक है। एंड ये जो बटन है उसको मैं कुछ क्लास देने वाला नहीं हूँ, क्योंकि मेरे सारे बटन यहाँ पे एक ही प्रॉपर्टी आई मीन एक ही स्टाइल यूज़ करने वाले। तो इतना मेरा काम हो गया। एंड गाइस आप देख सकते हो कि HTML से इतना होता है and with the help of CSS हम कितने ऑसम क्रिएट कर सकते हैं उसको। ऑलराइट, ठीक है, इतना मेरा काम हो गया। ये जो डीव है इसके अंदर अब आपके माइंड में आ रहा होगा कि ये जो you know इस तरीके से जो मस्त जो हो रहा है बेसिकली स्लाइडिंग जो इफेक्ट हो रही है उसको हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं। सो गाइस कैरोजॉल पे आपको चलना है BOOTSTRAP में आपको कैरेजॉल ऑल राइट यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो गाइस, ये फर्स्ट स्लाइड बेसिकली काम करनी है। हाँ ये वाला एकदम परफेक्ट है, तो इसको करो कॉपी एंड यहाँ पे कर दो पेस्ट। थोड़ा सा कम जूम करता हूँ, देखो यहाँ पे आप देख सकते हो इमेज में ये डिस्प्ले ब्लॉक, डिस्प्ले ब्लॉक जो है इनको मारो गोली, विड्थ जो है एज इट इज चलो रहने दो, सोर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Control D, control D, control D, यहाँ पे मैंने चलना है इमेजेस के अंदर का। इस फिलहाल के लिए मैं एक बी जी वन रख देता हूँ, कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ, ये दिखाने के लिए कि ये वर्क कर रहेगा या नहीं। ऑल राइट गाइस, ये देखो, ये देखो ये परफेक्टली वर्क कर रहा है। अब खाली मुझे बी जी वन के बदले B G two, B G two के बदले B G three and this is it guys. I don't know आपने क्या सोचा होगा यार ये कितनी मुश्किल हो, मतलब ये अगर कोई भी फर्स्ट टाइम देखेगा उसके माइंड में आ रहा होगा यार ये कैसे हो रहा होगा, राइट। लेकिन आपने देखा, आप टाइम भी देख सकते हो गाइस, मैंने जानबूझ के इस वीडियो में टाइम को मैंने हाइड नहीं किया क्योंकि मैं आपको प्रॉपर दिखाना चाहता हूँ कि मैं अगर वर्क कर रहा हूँ किसी प्रोजेक्ट पे, यहाँ तक कि मैंने प्रोजेक्ट कर भी चुका है उसके बावजूद भी गाइस बहुत बार ऐसा होता है कि एरर हो जाता है। सो गाइस मैं टाइम दिखाना चाहूँगा ये बताने के लिए कि गाइस भले ही you know चाहे प्रोफेशनल हो चाहे जो भी हो, एरर आना ही आना है <laughs> मतलब ये पता नहीं क्या एरर आता ही आता है, ठीक है, तो इसलिए बस रखा है, ठीक है। चलो इतना मेरा काम हो गया। अभी फुटर चाहिए हमें, ठीक है। तो देखो गाइस कितनी ईजिली इतना हो गया था हमारा ये ये डिप पे मैं जाता हूँ इस जगह पे, ठीक है। यहाँ पे मैंने चलना है, मैं यहाँ पे चलता हूँ फुटर इस तरीके से सिंपल, ठीक है। इसके नीचे आता हूँ गाइस, फुटर कोड लिख देता हूँ, आप चाहे तो कुछ भी लिख सकते हो यहाँ पे, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। सो फुटर, फुटर को एक क्लास ना दो तो भी चलेगा, बेसिकली क्लास देना चाहूँगा मैं। ऑल राइट, ये अलर्ट वाला क्लास आ गया। पैराग्राफ देता हूँ, पैराग्राफ में गाइस मैं लिखता हूँ simply created with love, spelling created with Windows key and then period अगर आप प्रेस करते हो तो गाइस आपको you know Windows में तो दिख जाता। अगेन मैक एंड लिनक्स वाले प्लीज़ नीचे कमेंट कर दीजिए कि क्या है शॉर्टकट ऐसा है you know Mac और उसके कीबोर्ड में। तो सिंपली मैंने love love by Thapa technical and I don't know technical का भी ऑटोमेटिक सजेशन नहीं आ रहा है। चलो इतना मेरा काम हो चुका है गाइस, अगर मैं चलता हूँ तो ऑलमोस्ट मेरा काम complete, created with love by Thapa technical, इतना मेरा काम हो गया। वेदर आप देख सकते हो, welcome to Thapa technical weather channel. ये आपने एक चीज़ नोटिस किया, जस्ट क्या हुआ, मैंने अभी तक यहाँ पे वेदर तो क्रिएट किया ही नहीं, लेकिन जब हम ऐसा करते हैं तो यहाँ पे मैंने जो बाय डिफॉल्ट एक बना के रखा है वो वहाँ पे विजिट हो गया। तो यही ब्यूटी है, अगर स्टैटिक वाले में उसको पाथ नहीं मिलता तो हमने जो बाहर डिपेंड किया एक्सप्रेस के थ्रू वो वहाँ पे जाता है। तो ये एक ऑसम फंक्शनैलिटी है इसकी, ठीक है। अभी मुझे इसको स्टाइल करना है एंड अगर आप ध्यान दोगे अगर हमारा होम पेज स्टाइल हो जाता है ना तो अबाउट भी सेम है, बस मैंने उसको you know left को राइट कर दिया, राइट को लेफ्ट किया हुआ है और बाकी कुछ नहीं किया हुआ है, ठीक है। तो देखो गाइस, एंड आई थिंक यहाँ पे एक एरर है, दैट इज स्क्रॉल बार हमें आ रहा है। वो स्क्रॉल बार क्यों आ रहा है मैं आपको बता दूंगा, ठीक है, उसका टेंशन नहीं है। इसको मैं हटाता हूँ। अभी देखो गाइस ऐप की मुझे इतनी कोई नीड नहीं फिलहाल के लिए, अभी मुझे खाली स्टाइल पे ही खेलना है। अब देखो तो सबसे पहले इसको मैं हटाता हूँ गाइस, हमें एक गूगल फॉन्ट की नीड है, that is your Google font, ठीक है।
सो गूगल फॉन्ट्स पे मैं चलता हूँ सिंपली एंड यहाँ पे गाइस जो मैं गूगल फॉन्ट यूज़ कर रहा हूँ उसका नाम पीजालो करके समथिंग है कुछ, स्पेलिंग बस सही लिखना, पी आ जालो जो भी होगा इसे जो भी है, ठीक है। इसको हमें क्या करना है, मैं चाहूँगा कि 200, 300, 400, बाकी फालतू है। एंड लास्ट में आपको याद है जो मैं आपको वो 22 डिग्री सेल्सियस जो दिखा रहा था वो ये है आपका, ठीक है। तो ये सबको मैंने सेलेक्ट की, इंपोर्ट या तो लिंक, हम बेसिकली इंपोर्ट में जाएंगे, कॉपी पेस्ट एंड ये जो फॉन्ट फैमिली है कॉपी, दिस इज इट, ठीक है। अभी मैं देखो क्या करता हूँ, यूनिवर्सल ऑपरेटर मैं चाहूँगा गाइस कभी भी आप अगर वर्क करते हो, हालांकि ये ना लिखो तो भी चलेगा क्योंकि अब हम क्या यूज़ कर रहे हैं bootstrap, लेकिन फिर भी मेक श्योर करना जरूरी है, ठीक है। पैडिंग जीरो, यहाँ पे चलना आपका box sizing, border box simple and ये मैंने पेस्ट कर दी, ठीक है। इतना काम हो गया, अब मुझे इसकी नीड नहीं है, जितना सिंपल रखना है उतना रखेंगे, कंट्रोल एस सेव, चलो ठीक है, इतना मेरा काम हो गया। अब एक काम मैं करूँगा कि दैट इज गाइस सिंपल, मेरा जो रूट है उसमें गाइस आज मैं दो कलर यूज़ करने वाला हूँ। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ मेन अंडरस्कोर हमारा जो मेन बीजी कलर होगा दैट इज गाइस यहाँ पे मेरे कॉलन देना है आपको, ठीक है। And that is one E two seven two E, one E two seven two E, ये जो भी कलर है, ठीक है। लेट्स सी कौन सा कलर है ये, ऑल राइट गाइस ये वाला कलर मैं यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। एंड इसके बाद एक और मैं CSS वेरिएबल, तो गाइस ये है ना औसम, मतलब मुझे बार बार ये कलर लिखना नहीं पड़ेगा। तो मेन इस तरीके से चलता हूँ मैं एंड इस तरीके से सिंपल। अरे ये ट्रिक है, हमने ऑलरेडी देख चुका कि हम कैसे इस पर वर्क कर सकते हैं। और ये हमारा जो मेन कलर होगा, ठीक है, ये है गाइस आपका double zero ninety seven and then E six, simple, ठीक है, दिस इज इट। तो ये दो कलर हम यूज़ करने वाले, सिंपल, इतना मेरा काम हो गया। अब मैं चलता हूँ HTML पे, मैं बाय डिफॉल्ट एक फॉन्ट साइज रखने वाला हूँ दैट इज 62.5%। मैंने ऑलरेडी ये बता चुका है that is how to make your website responsive using one line of code, and वो यही है। इट मीन्स कि अब मैं अगर वन रैम लिखूंगा ना इस तरीके से, it will be equal to my 10 pixel, I mean one rem will be equal to 10 pixel because of this one piece of code, simple, ठीक है। कंट्रोल एस सेव हो गया मेरा। अभी मैं क्या करता हूँ गाइस, बॉडी मुझे यहाँ पे नीड होने वाली है, लेकिन अभी फिलहाल बॉडी को मैं कुछ करता नहीं हूँ, अभी मैं दूंगा नहीं, आपको बाद में बताऊंगा। एंड हाँ, ये जो मैं आपको बता रहा हूँ गाइस, नीचे हमें स्क्रॉल बार जो आ रहा है ना वो इसलिए आ रहा है क्योंकि रो जो है ना गाइस वो बाय डिफॉल्ट, आपको याद है रो क्या है, रो जो है आप देखोगे अगर रो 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 यहाँ पे देखिए, ये रो जो है गाइस वो बाय डिफॉल्ट मार्जिन खा रहा है, वो मुझे मार्जिन देना नहीं है उसको। सो यहाँ पे चलता हूँ, margin zero, this is it, control S save, so 3 2 1 and boom guys आपका गायब हो गया। नाउ इट्स परफेक्टली ऑसम, ये देखो ये एकदम परफेक्टली अब हमारा वर्क कर रहा है, सब एकदम ऑसम हो चुका है, ठीक है, अब एकदम परफेक्ट है, कोई एरर नहीं है, कुछ नहीं है, है कि नहीं ऑसम। चलो ठीक है, इतना मेरा काम हो गया गाइस। अब देखो हमारा ये जो मेन मेन्यू है कहाँ गया, यहाँ पे देखिए मेन मेन्यू कॉपी करना है तो आपको सब कुछ साइड बाय साइड बताता हूँ मैं।
डॉट मेन मेन्यू, इसको रख देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। अब देखते रहो बस खाली। अब मुझे क्या करना है, यहाँ पे आप देख सकते हो एक्स्ट्रा स्पेस है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ मेन मेन्यू के अंदर, इसका जो बैकग्राउंड कलर होगा बेसिकली वो होगा आपका वेरिएबल, एंड आपको याद है मैंने ऑलरेडी कलर दे रखा है, डेट इज ये वाला। सो इसको मैं करता हूँ copy, paste, control S save and this is it, right. <laughs> इतना सिंपल था। अभी मुझे क्या करना है, हमारा जो नेब बार है उसको सेलेक्ट करना है। उसका जो नेब बार का बेसिकली जितने भी कलर्स है that is your guys triple F, control S save, ठीक है। बेसिकली ये जो वेदर ऐप, ये जो जो ये देखो गाइस, ये जो भी मैंने होम वेदर लिखा वो है वो। उसके बाद गाइस मुझे क्या करना है, इसका भी बैकग्राउंड कलर से मेरा मेन मेन्यू का जो बैकग्राउंड कलर है वही देना है। इससे अब होगा ये दोनों एक ही लगेंगे। एंड एक second, control S save, refresh करता हूँ। ऑल राइट गाइस, ये नहीं हुआ। अब ये पता है क्यों नहीं हुआ, वो इसलिए नहीं हुआ क्योंकि अगर मैं आपको दिखाऊँ, यहाँ पे ध्यान से देखिए, यहाँ पे ऑलरेडी इन्होंने नेब बार पे कुछ कलर ऐड कर रखा है, that is your nav bar light नहीं चाहिए, एंड बैकग्राउंड का कलर जो बोल रखा है वो नहीं चाहिए। This is it, control S save. And अगर अब मैं रिफ्रेश करता हूँ, ठीक है, ये देखिए, so three two one and boom guys, देखो सब कुछ परफेक्ट हो गया है कि नहीं, इतना ऑसम। एंड ये कहाँ गया, यहाँ पे देखिए। अब ये जो ब्लू ब्लू हमें दिखाई दे रहा है वो इसलिए दिख रहा है, मैं आपको बताता हूँ क्यों दिख रहा है वो, ठीक है। लेकिन उससे पहले गाइस इनके बीच में बिल्कुल भी स्पेस नहीं है, तो मैं क्या करता हूँ, मैं चलता हूँ पैडिंग पे, ठीक है, ऊपर नीचे से मैं टू रैम दे देता हूँ, it means twenty pixel, control S save. तो एटलीस्ट अब इनके बीच में स्पेस आ जाएगा। नाउ इट्स लुकिंग ऑसम, ठीक है, इतना मेरा काम हो गया। अभी नेब बार के अंदर जो एंकर टैग है, ठीक है, उसको मुझे टारगेट करना है, एंड सिंपली उसका जो कलर होगा that is this one, this is it, इतना सिंपल। एंड इनका जो फॉन्ट का साइज होगा वन पॉइंट एट रैम करने वाला हूँ, control S save and this is it, इतना काम हो चुका है। एंड अगर कहाँ गया वो, यहाँ पे, अब देखो गाइस ये मुझे दिख भी नहीं रहा है, ठीक है। अब ये दिख नहीं रहा, उसका रीज़न ये है, अगर यहाँ पे लेके चलूँ आप लोगों को कि वो पॉइंट कहाँ है भाई साहब, है कि नहीं, क्योंकि दिख ही नहीं रहा है वो अपने को, वो है तो इधर ही कहीं, लेकिन वो दिख नहीं रहा। एक सेकेंड वापस रिफ्रेश कर देता हूँ, ये देखो यहाँ पे है, ऑल राइट वापस गायब हो गया इस जगह पे, नेब बार टॉगलर, ठीक है। एंड ये क्या चीज़ है भाई, nav bar toggler. All right guys, यहाँ पे मैं चलता हूँ, इसको मैंने करता हूँ कॉपी, ठीक है, यहाँ पे मैंने पेस्ट करना है, क्योंकि गाइस वो कलर हमें दिख नहीं रहा क्योंकि हमने बाय डिफॉल्ट उसका एक ऐसा कलर दे दिया जो अब किसी काम का नहीं था, ठीक है। तो इस पर मैं चलता हूँ और ये जो नेब बार टॉगलर, इसका जो बैकग्राउंड कलर होगा वो गाइस मैं let's go with grey colour, see कैसा होता है, कंट्रोल एस सेव करता हूँ। यहाँ पे अगर आप मैं रिफ्रेश करता हूँ and this is it guys, अब मुझे इस तरीके से दिख रहा है, ठीक है। हम उसको और डिटेल में कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल अभी इतना परफेक्ट है, आपको एटलीस्ट इतना पता चल चुका होगा कि मेन्यू देखो कितनी ईजिली हमने बना ली, ठीक है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, अभी और भी बहुत सारी चीज़ें हमें करना बाकी है।
एंड दैट इज़ कि अभी मुझे इनके साथ खेलना है, ठीक है, इनके साथ मुझे खेलना है। देखो अभी ये इनके बीच में बिल्कुल स्पेस नहीं है ना, ठीक है, तो वो जो स्पेस है उनके बीच में अगर मुझे वो चाहिए तो बेसिकली ये देखो एल आई के अंदर एंकर टैग है, ठीक है, सो नेबबार के अंदर एल आई है, नेबबार के अंदर एल आई है एंड देन उसके बाद वो एंकर टैग है, तो उसके ऊपर मैं चला, यहाँ पे मैंने चलना है, सिंपली मैंने लिखना है मार्जिन लेफ्ट एंड देन मैं लिख देता हूँ twenty pixel, this is it and boom guys, देखो परफेक्ट हो गया। एंड गाइस मैंने पहले क्या किया था, क्योंकि रूल के हिसाब से you know इनमें से जो अगर मैं लेफ्ट दे रहा हूँ इट मीन्स इस साइड जा रहा है वो, राइट, लेकिन जो फर्स्ट वाला उसके आगे पीछे तो कुछ था नहीं, लेफ्ट देने की कोई नीड नहीं थी, तो फर्स्ट चाइल्ड मैंने कोशिश की, लेकिन गाइस वो इतना मैटर नहीं करता। मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ आपको मालूम है ना, क्योंकि ये जो फर्स्ट पार्ट है, ठीक है, अगर इसको मैं इंस्पेक्ट करूंगा और रिफ्रेश करता हूँ तो गाइस देखो सब एकदम परफेक्टली वर्क कर रहा है। अगर आप ये सोचते कि मुझे इसमें फर्स्ट वाले को मार्जिन लेफ्ट नहीं देना क्योंकि उसके आगे तो कुछ है ही नहीं, तो गाइस अगर आप वो काम करते ना तो इस केस में क्या होता है कि होम मेन्यू जो है राइट वो मोबाइल में एकदम कोने में चिपक जाता, बाकी दो राइट को जा रहे होते, इसलिए गाइस सबको एक ही प्रॉपर्टी दो एकदम परफेक्टली। अभी ये ठीक है, ठीक है, इतना मेरा काम हो गया। अभी मुझे क्या करना है, जब मैं होवर करूँ तो कलर दिखनी चाहिए। <laughs> ये तो बहुत ज़्यादा सिंपल है। इसको जब मैं करूँ होवर तो इसका जो आ, कलर होगा दैट इज़ गाइस कौन सा कलर देना है इसको, and let's go with a main colour. इसका जो ये मेन कलर है, ठीक है, इसलिए मैंने मेन कलर नाम ऑलरेडी दे रखा है। तो ये देखो गाइस है कि नहीं ऑसम। ऑलराइट, अब ये जो बर्फ के गोले है इसको मुझे रोटेट करवाना है and it's super duper easy guys, believe me. So ये जो मेरे एफ ए स्नो फ्लैग है कॉपी करना है, ठीक, यहाँ पे आना है, ठीक है, इस तरीके से। अब देखो गाइस मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सिंपली इसका पहले तो ट्रांजिशन में ऐड कर देता हूँ, दैट इज ऑल, एंड एकदम लीनियर स्पीड में होने चाहिए, ठीक है। And it's super duper easy, that is animation का नाम मैं दे देता हूँ रोटेट, एक सेकेंड, ठीक है। एंड इसका जो ड्यूरेशन होगा that will be guys your two seconds. और timing function guys linear, constant delay नहीं चाहिए, इटरेशन काउंट मतलब चलते रहना चाहिए, सो इन्फिनिट, डायरेक्शन नहीं, फिल मोड नहीं। दिस इज इट, इतना मेरा काम हो गया। एंड इसका जो कलर है गाइस बाय डिफॉल्ट अगेन आपको याद है मैंने ये वाला कलर देना है, तो सिंपल कलर ऐड कर दी। सिर्फ इतना करता हूँ और रिफ्रेश करता हूँ तो इनका कलर चेंज हो चुका है। लेकिन अभी ये जो मैंने एनिमेशन ऐड किया, एनिमेशन अगर आपको यूज़ करना तो गाइस प्रीफिक्स लगाना कभी मत भूलिएगा, ठीक है। मैं प्रीफिक्स ऐड नहीं कर रहा हूँ क्योंकि आप देखो ओपेरा, मोजिला, वेब किट, तो ये आपका क्रोम सफारी के लिए, आपका मोजिला के लिए, ओपेरा के लिए, इंटरनेट एक्सप्लोर तो हालांकि अभी तो बंद ही हो गया वो तो, लेकिन एज जो है माइक्रोसॉफ्ट एज, तो ये सब आप की फ्रेम जरूर ऐड कीजिए, ठीक है। एंड दिस इज इट, इतना मेरा काम। रोटेट अब देखो या तो आप फ्रॉम से लेके टू भी लिख सकते हो, नहीं तो बेटर अगर आप जीरो परसेंट लिख दो वो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि इसमें आपको मल्टीपल ऑप्शंस मिलेंगे। <laughs> यू नो सो ट्रांसफॉर्म और रोटेट, भाई साहब कहाँ हो आप, रोटेट, ठीक है, जीरो डिग्री लिख दो एंड एज इट इज छोड़ो इसको। uh, यहाँ पे आता हूँ, इस जगह पे चलता हूँ and let's go with three sixty degree. जब हंड्रेड पे पहुँचेगा वो control S save and this is it guys and perfect है। देखो ये देखो रोटेट हो रही है, लेकिन एंड अगर इस पर हुबर करता हूँ तो ये हुबर भी हो रहा है। देखो सो गाइस कैसा लगा हमारा ये जो मेन्यू है वो तो परफेक्टली काम कर चुका है, रेस्पॉन्सिव हो चुका है। अभी मुझे इन दोनों के साथ खेलना है एंड आप ऑलरेडी देख चुके हो कि एकदम परफेक्टली हो चुके है, ठीक है। सो अब उन दोनों को मुझे टैकल करना है, कैसे देखो मैं यहाँ पे चलता हूँ main and guys I know अगर आप में से बहुतों को खाली बैक एंड देखना था एक्सप्रेस, तो गाइस आप प्लीज़ वीडियो को स्किप कर सकते हो, राइट। अगर आपको CSS में इंटरेस्ट है तो आप ये देखिए, एल्स आप वीडियो को स्किप करके आगे फॉरवर्ड कर लीजिएगा, मैं टाइम स्टैम्प दे दूंगा जहां से आपका एक्चुअल में बैक एंड स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। हालांकि बैक एंड तो स्टार्टिंग से स्टार्ट हो गया था, राइट, लेकिन फिर भी अगर आपको थोड़ा बोर लग रहा हो तो आप प्लीज़ स्किप कर सकते हो इसको, ठीक है, क्योंकि ये बेसिकली फ्रंट एंड वालों का काम है। ये मेन हेडर को स्टाइल कर देता हूँ यहाँ पे। देखो गाइस मेन हेडर जो है अगर मैं आपको दिखाऊँ तो we have this main header left and then main header right, है कि नहीं। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ main header left and then main header right. इनका एक ट्रिक है, दैट इज दोनों को मैं सेम हाइट देने वाला हूँ, सेवन हंड्रेड पिक्सल। अब देखो गाइस इसका जो होगा डिस्प्ले होगा फ्लेक्स, ठीक है, जस्टिफाई कंटेंट जो होगा गाइस उसको मैं करने वाला हूँ सेंटर, एंड सिर्फ इतना करता हूँ तो आप देख सकते हो गाइस सभी एक लाइन में आ गए। एंड वो एक लाइन में ना आए तो उसके लिए हम क्या करते हैं, फ्लेक्स का जो डायरेक्शन है वो मैं कर देता हूँ कॉलम, तो सब एक के नीचे एक आ गए। देखो परफेक्टली कुछ करना ही नहीं पड़ा मुझे, मतलब ऑटोमेटिक सब हो गया। लेकिन फिर भी for the sake of simplicity align item flex start करके रख देता हूँ ताकि वो हमेशा परफेक्टली उस तरीके से ही रहे। दिस इज इट, ये ऑटोमेटिक हो गया, ठीक है। अब उसी तरीके से इसको मैं कॉपी करता हूँ, पेस्ट करता हूँ, instead of left I will go with right, ठीक है, कंट्रोल एस सेव करता हूँ। इसको अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ गाइस ये भी परफेक्टली हो गया, देखो कितनी ईजिली हो गया, ठीक है। अभी मुझे खाली क्या करना है, इनके साथ खेलना है। So copy paste and then मेरा पैराग्राफ, इसमें जो मेरा फर्स्ट पैराग्राफ है डैट इज उसका जो फॉन्ट साइज है that is your two rem, control S save, perfect, ठीक है। उसी तरीके से अगर इसको मैं करूँ कॉपी एंड उसके अंदर मेरा अब एच वन है, ठीक है। सो एच वन के साथ मुझे क्या करना है, देखो font size instead of two I will go with four, simple. इसका जो मार्जिन है गाइस मुझे अब मार्जिन देना पड़ेगा ताकि ऊपर नीचे से मुझे परफेक्ट गैप मिले। ऊपर से मैं खाली वन रैम देना चाहूँगा, आजू बाजू से आ, मतलब राइट से कुछ नहीं देना। बॉटम में जो यू नो मेरा जो आप कह सकते हो ये आ, बटन, बॉटम में जो बटन है, ठीक है, उसको मैंने फोर जीरो का दे दिया, I mean forty pixel and this is it. And इसका जो टेक्स्ट और ट्रांसफॉर्म होगा that will be your capitalise. All right guys, अब मुझे स्पेलिंग देखना लिखना पड़ेगा एंड आई थिंक अब ये इम्तिहान की घड़ी स्पेलिंग कितना सही लिखता हूँ मैं। And all right guys, perfect, wow awesome, you know वरना इतना ऑटोमेटिक सजेशन आ जाता है कि भूल ही चुका हूँ मैं तो स्पेलिंग सच बोलूँ तो, ठीक है।
मुझे वेदर के साथ खेलना है अभी। अभी इसको मैं कॉपी करता हूँ basically and it's super duper easy, ठीक है। और नहीं तो मैं एक काम कर सकता हूँ, डैट इज़ कि अगर ये जो मेरा स्पैन की स्पेलिंग भी तो रॉन्ग लिखा है यार मैंने यहाँ पे, S P A N span लिखना था। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ, इसको एक क्लास ही दे देता हूँ ना, बेटर टेक्स्ट कलर, ठीक है। So copy control S save, यहाँ पे मैं चलता हूँ text colour and it will be better अगर आप उसका जो मेन पेरेंट है उसको ऐड करो, ठीक है, क्योंकि इसकी जो आपको याद है सेलेक्ट स्पेसिफिसिटी, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, राइट। तो यहाँ पे मैं चलता हूँ एंड अब इसका जो कलर होगा दैट विल बी गाइस आपका ये वाला कलर, लेकिन उसको मैंने क्या कर रखा आपको याद है ना, वेयर, एक सेकंड कहाँ लिख रहा हूँ वो मैं ऊपर, वेयर एंड हाइफन हाइफन आपको main colour, this is it, and three two one and boom guys आपका ये काम हो गया। अब बटन के साथ आपको खेलना है and it's super duper easy आपका बटन, ठीक है। uh, इसको मैंने की कॉपी, इस तरीके से मैं चलता हूँ बटन। नाउ गाइस देखो ये, ये बहुत ज़्यादा सिंपल है, डैट इज मैं डायरेक्टली कोड लिख देता हूँ। बॉर्डर मुझे बिल्कुल नहीं चाहिए, सो नन, ठीक है। बॉर्डर दी, इसकी जो पैडिंग होगी वो बहुत मैटर कर रहा है, डैट इज ऊपर और नीचे से एट रैम, आजू एंड बाजू से one point eight rem, this is it. इतना मेरा काम हो गया। इनकी जो फॉन्ट की साइज होगी that will be one point four rem, ठीक है, इतना ऑसम हो चुका है। इसका जो बॉर्डर का रेडियस होगा that will be your guys twenty pixel, so two rem लिख दे रहा हूँ मैं, ठीक है। एंड इसका जो टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म होगा गाइस वो अपर के, एक सेकेंड, अपर केस ही रहने वाला है। सिर्फ इतना लिख के अगर मैं रिफ्रेश कर देता हूँ तो गाइस ओ माय गॉड, ये कुछ ज़्यादा बड़ा नहीं हो गया। एंड कहाँ, ऑल राइट जीरो पॉइंट एट है ये। अब गाइस आपको पता चल गया होगा एट लिखा तो इतना बड़ा, नाउ इट्स लुकिंग ऑसम, है कि नहीं, परफेक्ट। यहाँ पे मैं चलता हूँ, सिंपली इसका जो बॉक्स शैडो है, हॉरिजॉन्टल ऑफसेट कुछ नहीं, वर्टिकल मतलब कितना उसको नीचे लेके खिसकाना है, बेसिकली एट पिक्सल सिंपल। कितना उसको मुझे you know आप कह सकते हो कितना मुझे उसको ब्लर करना है, that is six pixel, and उसको मुझे कितना स्प्रेड करवाना है, तो इस तरीके से मैं लिख देता हूँ, इस तरीके से six pixel and basically minus six लिखा मैंने नेगेटिव। एंड इसका जो ब्लैक लिख के फ़ायदा नहीं है, लेट्स गो विथ अगर हम प्योर हेक्सा कोड के साथ खेल रहे हैं तो इस तरीके से मैं लिखता हूँ and this is it guys, आपका ये परफेक्ट वॉसम बन चुका है। एंड अब मुझे एक चीज़ करना है, डैट इज इसका जो आउटलाइन है ना नन करना है, ठीक है, क्योंकि अगर मैं क्लिक करता तो ये देखो आउटलाइन आया था वो, एक सेकंड फिर भी आउटलाइन तो आया ही यहाँ पे, जबकि आना तो नहीं चाहिए। ऑल राइट गाइस, अब आउटलाइन नहीं आया, एल्स हल्का से एक ब्लैक बॉर्डर आ जाता था, ठीक है। इतना मेरा काम हो गया। कॉपी करता हूँ, जब भी कोई बटन पे करेगा हुबर, राइट, जब भी कोई बटन पे करेगा हुबर तो सेम चीज़, ओनली ये जो मेरा कलर है वो चेंज होगा। यहाँ पे मैं चलता हूँ and that is your main colour, this is it. अब अगर रिफ्रेश करता हूँ and this is it guys, देखो ये और ये कहाँ गया, home page, almost both are same है कि नहीं, इतना ऑसम, ठीक है। अभी मुझे एक सेकेंड, अब मुझे चाहिए मेरा फुटर, एंड ये फुटर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना चुका था, ठीक है, लेकिन फिर भी मैं आपको बताता हूँ। एंड हाँ, एक चीज़ मैं करना चाहूँगा डैट इज़ कि अभी ठीक है वो थोड़ी देर बाद में करता हूँ, ठीक है। एंड एक काम करता हूँ गाइस, मैं CSS कर ही देता हूँ। यहाँ पे देखो ये जो पार्ट है ये फिलहाल अभी मेरे ट्रांसपेरेंट इमेजेस नहीं है, लेकिन अगर जो मेरे ट्रांसपेरेंट इमेजेस हुए, ठीक है, वो होंगे मेरे बॉर्डर हेडर राइट के अंदर अबाउट अस पेज में। तो उस समय गाइस मैं एक फिगर टैग यूज़ करने वाला हूँ, उसके अंदर इमेज यूज़ करने वाला हूँ। एंड जो सस्पेंस मैं आपको बता रहा था, एक काम करता हूँ मैं उसी समय बताऊँगा, ठीक है। इसको अभी फिलहाल रहने देता हूँ। ऑल राइट, इतना मेरा काम हो चुका है, कंट्रोल एस सेव करता हूँ, लेकिन वो जो फूटर है उसके साथ मुझे अभी खेलना है। तो फूटर कोड लिख देता हूँ या फूटर स्टाइल कुछ भी लिख सकते हो आप यहाँ पे। एंड बेसिकली तो फूटर जब स्टार्ट होता है, जब क्लोज होता है, बेसिकली जब एंड होता है, वो भी आप लिखिए और ज़्यादा बेटर दिखेगा वो, है कि नहीं। So guys footer it's super duper easy, that is gutter लिखने वाला था मैं अभी, फूटर, ठीक है। यहाँ पे मैंने चलना है एंड फूटर बाय डिफॉल्ट एक एलिमेंट है, तो अब मुझे उसकी कोई नीड नहीं पड़ेगी डॉट या फॉरवर्ड स्लैश यूज़ करने का। हंड्रेड परसेंट इसका जो बैकग्राउंड कलर होगा वो बहुत इंपॉर्टेंट करेगा अपने लिए, that is hyphen hyphen main मुझे चलना है and and main B G, this is it, ठीक है। फूटर के अंदर जो मेरा पैराग्राफ टैग है सबसे उसकी मार्जिन जीरो करोगा इस, क्योंकि पैराग्राफ बाय डिफॉल्ट मार्जिन लेता है एंड बहुत दिमाग खराब करता हो बाद में, ठीक है। टेक्स्ट अलाइन सेंटर, ठीक है, इनका जो कलर होगा that must be your pure white colour, simple, ठीक है। एंड इसका जो लाइन हाइट होगा गाइस वो आपको देना पड़ेगा जो भी ऊपर आपने दिया है। एंड आई थिंक मैंने ऊपर कुछ और लिखा है, ठीक है। And I think let's go with hundred percent, क्या होता है देखते हैं, मुझे नहीं आइडिया गाइस, इसमें लाइन हाइट हंड्रेड परसेंट में मैं बस तुक्का मार रहा हूँ फिलहाल <laughs> अभी के लिए। You know font size पे मैं चलता हूँ क्योंकि मैंने जो कोड लिखा कुछ और लिखा एंड यहाँ पे मैं कहीं ना कहीं मैंने अपने एंड से भी कोड लिखते जा रहा हूँ शायद मैं जोश जोश मुझे ऐसा लग रहा है, तो देखते क्या होता है। लेकिन आप टाइम देख सकते हो गाइस यहाँ पे, तो मैंने टाइम रखा ये दिखाने के लिए कि ऑल राइट ऑसम परफेक्ट, ये काम कर रहा है गाइस अगर मैं सच बोलूँ तो आपको, है कि नहीं। लेकिन एक प्रॉब्लम है कि लाइन हाइट वर्क नहीं कर रहा मैं अगर आपको सच बोलूँ तो। आई थिंक गाइस आप मेरे ऊपर है कि मैं जितना भी लाइन हाइट दूंगा वो वर्क करना चाहिए, ठीक है। सो लेट्स सी क्या होता है, five rem, control S save and all right awesome, and let's go with ten, let's see क्या होता है। ऑल राइट गाइस, मैं बस इतना ही देखना चाहता था कि perfectly horizontally, you know not horizontally, वो तो ऑलरेडी सेंटर पे है, वर्टिकली सेंटर पे आते कि नहीं, एंड ये परफेक्टली आ रहा है। हम इतना नहीं देंगे, हम पाँच देंगे। अब हमारा मेन इम्तिहान की घड़ी, इसको मुझे बॉटम पे लेके आना है, ठीक है। उसके लिए पता है क्या करना है, टॉप पे जाना है। मैंने आपको याद है मैंने कहा था स्टार्टिंग में मैं बॉडी टैग यूज़ नहीं करूंगा, अब मुझे यूज़ करना है क्योंकि अब मुझे उसकी नीड है। दैट इज़ गाइस मुझे इसकी क्या करनी है, आ, मुझे यहाँ पे एक हाइट देना होगा, hundred view port height, control S save अगर मैं करता हूँ तो गाइस कुछ होने वाला नहीं है, राइट। <laughs> लेकिन अब मुझे यहाँ पे डिस्प्ले फ्लेक्स अगेन देखो गाइस सब उटल फुटल होने वाला है। मेरा मेन मेन्यू, मेरा बीच का home page. Alright guys, actually ये बहुत ऑसम दिख रहा है कि नहीं, ये कार्ड की तरह बहुत मस्त दिख रहा है मेरा ये फुटर। सभी कॉलम वाइज, एक कॉलम, ये दूसरा कॉलम, ये तीसरा कॉलम। एंड आपको याद है वही सेम प्रॉब्लम यहाँ पे हुआ था इस पार्ट पे भी। तो गाइस आप सोचो मैंने क्या किया था उस समय। ऑल राइट ऑसम, फ्लैक्स का जो डायरेक्शन होगा that will be your column and सब बैक टू नॉर्मल, वापस अपने पोजीशन पे। लेकिन इतना जो मैंने लिखा ना गाइस, अब इसने मुझे एक प्रॉपर्टी दे दी है एंड दैट इज कि सिंपली अब अगर मैं फुटर पे आता हूँ, मार्जिन टॉप ऑटो लिखता हूँ, so three two one and boom guys, देखो नाउ ये हमेशा परफेक्टली फुटर बॉटम पे ही रहने वाला है। दिस इज इट, इतना मेरा काम हो चुका। अगर मैं इंस्पेक्ट करता हूँ तो ये देखो गाइस, ये हमेशा फुटर बॉटम पे ही रहने वाला है, है कि नहीं ऑसम। ये देखो कैसा लगा आपको। अब गाइस एक प्रॉब्लम आप देख सकते हो, डैट इज मैंने जो बाय डिफॉल्ट सेवेंटी दे रखा था वो बहुत ज़्यादा स्पेस ले रहा है, ठीक है। सो यहाँ पे मैं चलता हूँ, रेस्पॉन्सिव कोड हमें लिखना पड़ेगा, रेस्पॉन्सिव कोड, ठीक है। यहाँ पे मैं चलता हूँ at the rate media query, ठीक है। अब यहाँ पे बेसिकली मैक्स विड्थ मोस्टली वो गाइस आपका सेवन सिक्सटी एट पिक्सल रहता है, सेवन सिक्सटी एट पिक्सल मोबाइल का, ठीक है। यहाँ पे मैंने चलना है गाइस, अब देखो मेरा जो मेन मेन हेडर लेफ्ट जो है उसकी खाली मुझे गाइस हाइट जो है ऑटो कर देना है एंड उसका जो मार्जिन है ऊपर और नीचे से गाइस मुझे पाँच पिक्सल का गैप चाहिए, आजू बाजू से कुछ नहीं। This is it. And same उसी तरीके से गाइस मुझे you know right के साथ भी खेलना पड़ेगा, मेन हेडर राइट, ठीक है। ये रेस्पॉन्सिव कोड है गाइस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने कहा था ना आपको पूरा सब कुछ देखने मिलने वाला आज इस वीडियो में, ठीक है। इस तरीके से एंड ऊपर नीचे से नीचे मुझे खाली मार्जिन टॉप कर देता हूँ मैं, ठीक है, राइट वालों को। अब अगर मैं इंस्पेक्ट चलता हूँ, अभी नॉर्मल है बट द मोमेंट रिफ्रेश करता हूँ एंड बूम गाइस, ये देखो ऑटोमेटिक सब हो गया। ये देखिए सब ऑटोमेटिक हो गया, एकदम परफेक्ट हो चुका है ये, राइट। इतना मेरा काम हो गया। अभी मुझे क्या करना है, अबाउट पेज को स्टाइल करना है एंड बिलीव मी गाइस सब सेम है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, थोड़ा सा कम जूम करता हूँ, इसी को डिट्टो करता हूँ मैं, आ, एक second, control A control C, ठीक है। यहाँ पे मैं चलता हूँ मेरा अबाउट पे एंड इस तरीके से मैंने कर दी पेस्ट। दिस इज इट. अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, इसको रिफ्रेश करता हूँ, एक सेकेंड, अबाउट पेज अभी भी आया नहीं, लेकिन अबाउट पे मैं चलता हूँ गाइस। बेसिकली देखो अब प्रॉब्लम क्या हो रहा है कि वो ना ये वाले अबाउट को कॉल कर रहा है, किसको, हमने जो मेन इंडेक्स पे कर रखा है ऐप डॉट JS पे, ये वाला अबाउट को। मुझे तो लेकिन ये स्टैटिक वाला चाहिए है <laughs> ये है कि नहीं। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, अबाउट नहीं about dot H T M L and this is it guys. ये मेरा about dot H T M L का पेज आ चुका है, ठीक है। एंड वो सब अभी हम टैकल करते हैं, आप बिल्कुल टेंशन मत लो। यहाँ पे भी about dot H T M L लिखता तो वो हो जाता था, उसका भी कोई टेंशन नहीं है। So about dot H T M L इसको हटाओ। ये जितने भी इतने सारे इमेजेस हैं ना कैरोजोल में गाइस, उसकी हमें बिल्कुल भी नीड नहीं है। जी हाँ गाइस, इतने सारे जो कैरोजोल की इमेजेस थी उसकी मुझे बिल्कुल नीड नहीं है। आपको याद है उसके बदले मैंने क्या कर रखा है, वहाँ पे एक फिगर टैग लिया था एंड मैंने आपको ये बताया था कि इस फिगर टैग में मैं आपको बताऊंगा, ये देखो ये फिगर एंड देन इमेज, अब आपको पता चलेगा है कि नहीं। पूरा कंप्लीट एक मूवी की तरह हो रहा है जहाँ पे स्टार्टिंग में कुछ ऐसा सस्पेंस था जो अब मैं जाके उसको खुलासा कर रहा हूँ, है कि नहीं, ऑसम। ठीक है, तो यहाँ पे मैं चलता हूँ इस जगह पे गाइस, मैं सिंपली चलता हूँ figure tag, basically after the bootstrap not bootstrap H T M L five के बाद बोलते कि भाई फिगर टैग के अंदर इमेज लो, क्योंकि हम फिगर का जो caption I mean image image का कैप्शन एंड ऑल वो सब हम बहुत ईजिली कर सकते थे। सो इमेजेस के अंदर मैं चलता हूँ and I think about dot P N G alt attribute दे दीजिए। यहाँ पे मैं चलता हूँ क्लास में I am G fluid ताकि वो हमेशा रेस्पॉन्सिव रहे। कंट्रोल एस सेव करता हूँ। यहाँ पे मैं टाइटल दे देता हूँ Thapa Thapa Technical, एक सेकेंड टेक्निकल, ठीक है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, दिस इज इट. अगर आप मैं यहाँ पे चल के रिफ्रेश करता हूँ, सो गाइस मुझे ये दिखाई दे रहा है कि नहीं। अभी मैं क्या करता हूँ, ये जो मेरा पार्ट है इसको उठाता हूँ, ऊपर रख देता हूँ, सिंपल बात खत्म। ये देखो कितनी इजीली मेरा काम हो गया। और हाँ <laughs> मैं डायरेक्टली इस तरीके से कर तो रहा हूँ, लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम आप देख सकते हो कि इसका जो पार्ट है राइट, ये गाइस ये उस साइड ज़्यादा चला गया एंड ये इस तरीके से चला गया। चलो कोई नहीं, इतना हो चुका है। सो, अब ये जो पार्ट है गाइस यहाँ पे मैं चलता हूँ। अब गाइस यहाँ पे मैंने ये जो भी लिखा है इसको मैं कॉपी करता हूँ, I am a, ठीक है, एंड ये जो अ मंथ टैग डेवलपर कॉपी करता हूँ, वेदर के बदले रख देता हूँ, and YouTuber and a freelancer को कॉपी करता हूँ एंड यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, दिस इज इट. एंड यहाँ पे अबाउट मी जो है वो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ इस तरीके से, सिंपली अबाउट मी। एंड ये जो वेदर है इसको मैं हटाता हूँ। यहाँ पे गाइस आपको याद है मेरा Thapa Technical का ऑफिशियल website को कॉपी करता हूँ एंड यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ एच रैप में। मैं चाहूँगा कि वो दूसरे पेज पे ओपन हो, सो टारगेट अंडरस्कोर ब्लैंक लिखते, लेकिन मैं थापा लिख रहा हूँ क्योंकि गाइस अगर आप अंडरस्कोर के बाद कुछ भी लिखते हो तो वो परफेक्टली वर्क करता ही करता है। एंड अगर आप मैं यहाँ पे चल के रिफ्रेश करता हूँ, सो गाइस अब आप देख सकते हो परफेक्टली हो चुका है। अबाउट पे क्लिक करता हूँ तो मेरा ये जो मेरा आप ऑफिशियल website है वो भी ओपन हो चुका है। एंड गाइस अभी आपको जो इस तरीके से दिखाई दे रहा है, अगर उसको मुझे सेंटर पे लाना हो तो it's super duper easy, that is align item center and automatic सब कुछ आ गया। अब वो जो एक ड्रॉप शैडो मैंने ऑलरेडी बता दिया एंड अब मुझे वो शैडो चाहिए, ठीक है। तो वो देखो गाइस मैं कैसे करता हूँ। अगर मैं सिंपली बॉक्स शैडो यूज़ करता जो कि पहले कुछ इस तरीके से, ठीक है, अगर वो मैं करता हूँ किसी भी इमेजेस पे तो देखो क्या होता है। आप देख रहे हो गाइस इमेजेस पे यहाँ पे इस तरीके से दिख रहा है और बाकी कहीं पे भी नहीं दिख रहा है क्योंकि वो कोड ही कुछ ऐसा था। लेकिन अगर इसको मैं गाइस 18 कर देता था, रिफ्रेश करता तो आप देख सकते हो गाइस कुछ ऐसा दिख रहा है, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ, देखो गाइस उसके साथ डील कैसे करना है। बॉक्स शैडो हमें यूज नहीं करना है, we will use the filter property उसके अंदर drop shadow simple and now it's zero zero point five rem, basically horizontal offset, vertical offset, आपका ये कितना आपको उसको ब्लर करवाना है, ठीक है ना, आपको कितना स्प्रेड करवाना है, हालांकि वो हम प्रॉपर्टी दे नहीं सकते। तो सिंपली गाइस इस तरीके से आपको लिख देना है आरजीबी कलर, लास्ट में alpha value and this is it guys. Alright guys, once इतना हो जाए तो आप बहुत क्लियरली देख सकते हो कि now with the help of drop shadow, जो कि बॉक्स शैडो का अल्टरनेटिव भी आप उसको कह सकते हो, चाहे जैसे भी ट्रांसपेरेंट इमेजेस हो, चाहे उसका you know extension जो भी हो, लाइक एसवीजी क्यों ना हो, तब भी गाइस आप उस पर इस तरीके से ड्रॉप शैडो यूज कर सकते हो, राइट। एंड बताना चाहूंगा गाइस लाइट चली गई थी बट नाउ इट्स परफेक्ट, ठीक है। सो गाइस अभी देखो, अभी तक हमने जो कुछ किया ये हम प्योर स्टैटिक कर रहे थे। अगर हम बात करते हैं नॉर्मल वे तो एक्सप्रेस की इसमें नीड भी नहीं थी फिलहाल के लिए, तो home and then about us जो बेसिकली डिजाइन अब हमने किया। So guys what is the use of Express in our application then, right. तो उसके लिए सबसे पहले हमने स्टार्टिंग में ही एक्सप्रेस के थ्रू हमने एक you know राउटिंग सेट कर दिया था। अब हमें क्या करना है, इस पूरे स्टैटिक को गाइस डायनेमिक क्रिएट करना है, आई मीन डायनेमिक में कन्वर्ट करना है। एंड वो कैसे होगा वो अब हम करते हैं, ठीक है। एंड उसका क्या मतलब होता है मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए गाइस, अगर लेट्स इसको मैंने की रिफ्रेश, अभी देखो यहाँ पे अबाउट अस है एंड होम पे भी गाइस ये अबाउट ही है, ठीक है। आई मीन दोनों में अबाउट है, अबाउट अस नहीं है। लेट्स से मुझे अबाउट अस चाहिए तो मैं क्या करता हूँ, अबाउट पे चलता हूँ एंड यहाँ पे गाइस मेन्यू देखो, सेम पीस ऑफ कोड मैंने रिपीट की, इंडेक्स पे भी मैंने सेम पीस ऑफ कोड को रिपीट किया हुआ है, तो ये रिपीटेशन हो रहा है। Do not repeat yourself बोलते हैं, बट हम कर रहे हैं, ठीक है। उसी को ही नहीं करने के लिए हम डायनेमिक यूज करेंगे, लेकिन फिलहाल अभी एक एग्जांपल देख लीजिए। अबाउट अस पे मैंने की क्लिक, दी मोमेंट मैं अगर यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ गाइस, होम पेज पे बिल्कुल फर्क नहीं पड़ने वाला क्योंकि वहाँ पे हमने चेंजेस नहीं किए। बट दी मोमेंट अगर मैं चलता हूँ अबाउट डॉट HTML तो आप देख सकते हो यहाँ पे अबाउट अस हो गया। तो गाइस ये घाटा है ना, आई I mean mean, अगर कल के दिन पाँच छः पेज हुए तो हर पेज पे मुझे ये सेम मेन्यू चाहिए, तो क्या मैं वहाँ पे हर बार जा जाके अबाउट अस अबाउट अस करूँगा? नहीं, मैं सिंपली इतना चाहूंगा एक बार मैं अबाउट अस कर दूं, ऑटोमेटिक सब में वो रिफ्लेक्ट हो जाए। तो गाइस वो सब हम पा सकते हैं with the help of express JS के अंदर एक प्रॉपर्टी है, दैट इज आई मीन एक टॉपिक है, that is your template engine, ठीक है। आप में से बहुतों ने पग, ई जे एस सुना है, हैंडल बार सुना है, तो हम हैंडल बार यूज करने वाले। तो H B S N P M लिख दीजिए, बेसिकली एक्सप्रेस का you know template engine के लिए ये as a view engine work करता है। So we have this view engine for Express, view engine for Express JS, that is your handlebars dot J S. It's super duper easy, simply आपको कॉपी करना है N P M install H B S, ठीक है। यहाँ पे चलना है, इसको हम कनेक्शन क्लोज कर देते हैं, सी एल एस कर देता हूँ। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि आपका जो मेन रूट फोल्डर है जहाँ पे आप वर्क कर रहे हो वहाँ पे जाके आपको इसको इंस्टॉल कर देना है। And this is it guys, इतना सिंपल था ये, ठीक है। दी मोमेंट आप इसको इंस्टॉल करते हो तो अब फाइनली हमारे पास हैंडल बार्स आ चुका है। एंड उसको चेक करने के लिए गाइस अगर हम चलते हैं पैकेज डॉट जेसन फाइल पे, and this is it, we have our handlebars जो कि कंप्लीटली इंस्टॉल हो चुका है। इसको फिलहाल अभी हम हटा देते हैं, ठीक है। अभी मैं देखो यहाँ पे चलता हूँ, मेरे अबाउट एंड देन इंडेक्स, इन दोनों की भी हमें नीड नहीं, स्टाइल की नीड नहीं है, ठीक है। पब्लिक फोल्डर को हटा देता हूँ। सोर्स के अंदर ऐप डॉट जे एस जो फाइल था वहाँ पे मुझे जाना है। लेकिन हाँ, उससे पहले एक चीज़ हमें करना पड़ेगा, डैट इज अब मुझे गाइस एक न्यू फोल्डर क्रिएट करना है, क्योंकि टेम्पलेट इंजन ये बोलता है कि अगर आपको हैंडल बार्स यूज़ करना है, राइट, देन गाइस आपको क्या करना पड़ेगा, then you need to use a folder जिसका नाम होना ही चाहिए, डैट इज व्यू करके, व्यू सॉरी। एंड गाइस <laughs> मुझे वो एक्चुअली मिल नहीं रहा है, एक्चुअल में लिखा होना चाहिए वो इधर ही कहीं, बट ठीक है गाइस कोई नहीं। लेकिन यहाँ पे जरूर इन्होंने एक चीज़ लिखा है, डैट इज की यूजिंग एस बी एस, ये जो हैंडल बार्स आपका व्यू इंजन है जो कि डिफॉल्ट व्यू इंजन है, require just one line of code, सिर्फ एक ही लाइन का कोड लिखना, वो तो मैं आपको बता दूंगा क्या है। लेकिन उससे पहले इतना मेक श्योर करो जब भी आप हैंडल बार्स, आई मीन कोई भी टेम्पलेट इंजन लो, चाहे आप पग लो, व्यूज, नॉट व्यूज, ई जे एस लीजिए या जो भी लीजिए, मुस्टैच, ठीक है, बेसिकली तो मुस्टैच का ही पार्ट है। तो आपको बस इतना करना, आपका ये जो एक्सप्रेस जो मेन रूट है वहाँ पे आपको एक न्यू फोल्डर क्रिएट करना पड़ेगा, that is V I E W S. Guys ये यही होना चाहिए, व्यू नहीं, व्यूज नहीं, कुछ नहीं, V I E W S ही होना चाहिए। दिस इज इट, व्यूज करके एक बन के रेडी हो चुका है। अब मुझे क्या करना है, मुझे अब इसके अंदर जाना है। सो सी डी व्यूज के अंदर गया, राइट, सी एल एस कर देता हूँ, सिंपली टाइप। अब देखो जो कुछ हमारे जितने भी पेजेस हमने क्रिएट किए सब मुझे वापस यहाँ पे क्रिएट करना पड़ेगा, ठीक है। Type null index dot H B S लिखना। अब आपको क्या लिखना है, HTML नहीं लिखना है, ये HTML ही है but with more power, with more functionality. This is it, ठीक है। यहाँ पे मैं चलता हूँ वापस, I need to go with about, this is it. यहाँ पे मैं चलता हूँ, मुझे लिखना पड़ेगा वेदर, यहाँ पे मैं चलता हूँ 404 एरर पेज, सो, uh, 404 एरर लिख देता हूँ मैं, ठीक है, error, and this is it. So guys मैंने इसके अंदर बेसिकली व्यूज के अंदर चार पेजेस बना लिए, 404 about, index and then weather, and I think सबकी स्पेलिंग एकदम परफेक्ट है। सो, एक सेकंड, मैंने ऊपर लिख दिया वो, सो वहाँ से हटा देता हूँ, व्यूज के बाहर मैं आता हूँ सिंपली, ठीक है। अब वापस गाइस मैं सिंपली इसको रन कर देता हूँ, अभी इतना कुछ हमें मैटर नहीं करने वाला ये। Alright, and this is it, ये मेरा रन हो चुका है। चलो ठीक है, इतना मेरा काम हो गया। पैकेज डॉट लॉग जो था उसको मैंने हटाई। अभी देखो गाइस, मैंने ये जो पब्लिक के अंदर ये जो मेरा इंडेक्स था इसको मैं करता हूँ कॉपी, मेरा जो व्यूज़ के अंदर जो मैंने इंडेक्स क्रिएट किया वहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ। मेरा ये जो अबाउट का जो कोड है कॉपी, मेरा ये जो अबाउट डॉट एच बी एस है वहाँ पे मैं कर देता हूँ पेस्ट। गाइस ये मैंने एक स्टेप बाय स्टेप आपको समझा है कि पहले ऐसे होता था, now with the help of Express, क्योंकि हम मेन ही एक्सप्रेस देख रहे हैं तो उसके थ्रू कैसे हम कर सकते हो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। अब देखिए इतना मेरा काम हो गया। अभी मैं क्या करता हूँ, इसको कंट्रोल एस सेव करता हूँ। अभी मुझे अपने एक्सप्रेस एप्लीकेशन को ये बताना है, हाँ भाई मैं टेम्पलेट इंजन यूज़ कर रहा हूँ। अब इंस्टेड ऑफ पब्लिक के अंदर जो इंडेक्स और अबाउट का जो पेज है उसके बदले मैंने एक न्यू टेम्पलेट इंजन इंस्टॉल कर दिया, that is my H B S handle bars. उसके अंदर एक व्यूज़ करके फोल्डर है, नॉट उसके अंदर हमारा जो मेन प्रोजेक्ट है वहाँ पे व्यूज़ करके एक फोल्डर होगा, उसमें जो इंडेक्स एंड देन अबाउट है, अब आप उसको रन कीजिए सिंपल, ठीक है। देखो गाइस कैसे होगा। तो सबसे पहले उसके लिए हमें हमारे एक्सप्रेस एप्लीकेशन को बताना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए बताना पड़ेगा कि अब हम अपना जो व्यू इंजन है उसको सेट करना चाहेंगे, एंड जो व्यू इंजन मैं यूज़ कर रहा हूँ वो होगा मेरा हैंडल बार्स। तो इसको मैंने की कॉपी, यहाँ पे मैं चलता हूँ, ठीक, ये जो एक्सप्रेस डॉट यूज लिखा है ना, ठीक, उसके नीचे आप आइए एंड देन पेस्ट कर दीजिए। दिस इज इट, इतना हमारा काम हो गया सिंपल। नहीं तो हम एक काम कर सकते हैं गाइस, इसको हटा के यहाँ पे भी हम रख दीजिए तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, ठीक है, and this is it guys, बस इतना ही करना था, एक लाइन का कोड लिखना है, आपका बात कंप्लीट, आई मीन आपका काम कंप्लीट हो गया, ठीक है। अभी मैं यहाँ पे चलता हूँ, ये बेसिकली मेरा वेदर है। अगर मैं अबाउट पे चलता हूँ, सो गाइस अब आप देख सकते हो welcome to Thapa technical about channel. Alright, हाँ एक और चीज़ अब आपको याद रखना है एंड दैट इज कि मैंने गाइस अब हैंडल बार्स जब इंस्टॉल कर लिया है, राइट, तब अब हमें क्या करना है, अगर सपोज मुझे ये व्यूज़ के अंदर जो मैंने अबाउट इंडेक्स क्रिएट किया है उसको अगर मुझे रेंडर करवाना हो, आई मीन नॉट रेंडर, मुझे जी हाँ गाइस रेंडर, या तो मुझे उसको अगर शो करवाना हो, सो ये देखो क्या करना है, app dot get instead of send अब मुझे यूज़ करना पड़ेगा रेंडर इस तरीके से, ठीक है, मेथड। एंड ये जो मैं by default welcome to about us का पेज जो यहाँ पे दिख भी रहा है अभी फिलहाल, उसके बदले गाइस मुझे सिंगल कोट्स या डबल कोट्स के अंदर उस फाइल का नाम पास करना है, दैट इज व्यूज के अंदर जो भी है and that is my about us का page. About dot H B S लिखने की नीड नहीं है, खाली अबाउट लिख दीजिए सिंपल। उसी तरीके से गाइस ये मेरा होम पेज है, सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सिंपली मेरा आ, इस तरीके से index dot H B S, instead of send we will use render, क्योंकि डायरेक्टली अब वो व्यूज़ के अंदर जाएगा एंड ये जो इंडेक्स फाइल उसको रेंडर करके हमें दिखा देगा। उसी तरीके से गाइस यहाँ पे भी सेंड के बदले मैं कर देता हूँ रेंडर, यहाँ पे भी मैं चल देता हूँ एंड लिख देता हूँ render. So I really hope guys अब धीरे धीरे आपको सब कुछ पता चलते जा रहा है। अब अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ एंड बूम गाइस, ये देखिए, ये आप देख सकते हो पहले मैं अबाउट कर रहा था तो नहीं हो रहा था, अब मुझे अबाउट डॉट HTML लिखना पड़ रहा था एंड अगर मैं अबाउट डॉट HTML लिखता हूँ तो भी मुझे ये मिलने वाला है। होम देखो गाइस, अब सिंपली होम है, home dot H T M L, basically index dot H T M L नहीं लिख रहा, मेरा अबाउट पेज, मेरा होम पेज, कितनी ऑसम एंड कितनी ईजिली आ गया, राइट। अब मैं क्या करना है, ये जो मेरा पार्ट है गाइस इसको मैं हटा देता हूँ, आई मीन अब इसकी कोई नीड नहीं तो मैंने कर दी डिलीट, ये तो बस आपको दिखाने के लिए था कि इस तरीके से हम करेंगे, ठीक है। अब देखो गाइस इसमें प्रॉब्लम था कि हमें बार बार सेम पीस ऑफ कोड लिखनी पड़ रही थी, है कि नहीं, जैसे ये मेरा मेन्यू हो गया। तो गाइस अब एक्सप्रेस पे एक और you know अच्छा सा एक टॉपिक है, आई मीन एक functionality that is partials. Partials की मदद से अब हम क्या कर सकते हैं कि जो छोटे मोटे जो कोड है इसको एक अलग फाइल पे रख देंगे, you know एक जगह रख देंगे एंड सिर्फ हम उसका रेफरेंस यहाँ पे कॉल करेंगे। एंड दी मोमेंट वैसे कर दिया उसके बाद उसको जहां जहां हमने कॉल किया हुआ है अगर उस फाइल पे जाके हम चेंज करते तो ऑटोमेटिक चेंज हो जाता। देखो कैसे, अभी ये जो व्यूज़ है सबसे पहले मुझे इसका नाम चेंज करना पड़ेगा, राइट, क्योंकि एज पर रूल मैं अब व्यूज़ नहीं रख सकता इसको। सो टेम्पलेट्स रख दिया, ठीक है, टेम्पलेट्स रखा। अब देखो गाइस इसको मैं नॉर्मल तरीके से ही करके बता रहा हूँ आपको, ठीक है, ताकि आपको पता चले दो तरीके करने के। सो न्यू फोल्डर, व्यूज़ रखा। अब मैंने टेम्पलेट्स क्रिएट करके उसके अंदर व्यूज़ रखा। अब जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दैट इज़ योर पार्शियल्स। ये पार्शियल्स से आप इसका नाम रखिए, दिस इज इट। अब ये जितने मेरे कोड्स थे, आप फोर जीरो फोर, आई मीन ये जितने भी मेरे पेज है उन सबको गाइस मैं वन बाय वन वापस इस व्यूज़ के अंदर क्या कर दे रहा हूँ, मूव कर दे रहा हूँ। दिस इज इट गाइस। ये मैंने टेम्पलेट्स इसलिए क्रिएट किया क्योंकि मैं डायरेक्टली इसके थ्रू अपने व्यूज़ जो मेरा मेन पेज है उसको भी क्रिएट कर रहा हूँ एंड देन मेरे जो पार्सल्स फाइल्स है उसको भी मैं क्रिएट करना चाह रहा हूँ, ठीक है। अभी जैसे ही मेरा मेन्यू है तो सिंपली गाइस मैं क्या करता हूँ, देखो इसको मैं कर लेता हूँ कॉपी, ठीक है। पार्सल्स के अंदर चलता हूँ, एक न्यू फाइल क्रिएट करता हूँ, let's go with navbar dot, एक सेकंड स्पेलिंग से लिखिए आप, navbar dot H B S and this is it. अब मैं यहाँ पे उसको कर देता हूँ paste, this is it guys. देखो कितनी ईजिली अभी ये जो मेरा अबाउट अस का जो पेज है यहाँ पे गाइस आपको अगर उसको यूज करना हो पार्सल्स को, सो आपको यूज करने पड़ेंगे double curly braces and then greater than का साइन एंड देन आपको उसको कॉल करना है simply nav bar. This is it guys, आपको कुछ नहीं करना इतनी ईजिली। एंड सेम इसी को ही मैं करता हूँ कॉपी, इंडेक्स पे मैं चलता हूँ, ये देखो मेरा डी वाला पार्ट, इतना जो पीस ऑफ कोड लिखना, दिस इज इट गाइस। ये है आपका गाइस एक्सप्रेस का फायदा, ठीक है। सिंपली नेव बार मैंने लिख दिया। अभी हम सबके साथ करेंगे, लेकिन फिलहाल सिर्फ मैंने मेन्यू कर किया हुआ है ताकि दिखाने के लिए कि जब आपने इस तरीके से बना लिया पार्शियल्स फाइल, अब हमारे एक्सप्रेस एप्लीकेशन को ये बताना पड़ेगा ना कि भाई आप एक्सप्रेस नॉट एक्सप्रेस, आप पार्शियल फाइल्स भी यूज़ कर रहे हो, तो वो कैसे होगा। देखो गाइस, सबसे पहले तो ये कि अब हमारा जो बाय डिफॉल्ट पाथ जो होता है वो व्यूज नहीं है, अब वो टेम्पलेट्स है, तो हमें वो बताना पड़ेगा, ठीक है। तो सिंपली उसके लिए देखो गाइस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, दैट इज मैं यहाँ पे चलता हूँ, देखो ऐप डॉट सेट। अब मेरा जो बाय डिफॉल्ट जो व्यूज करके जो मेरा फोल्डर था उसको मैं चेंज करना चाहूँगा किससे, टेम्पलेट। अब देखो गाइस बेसिकली खाली मुझे इसका ना पाथ यहाँ पे मेंशन करना है, टेम्पलेट अंडरस्कोर पाथ, इस तरीके से मैं लिख देता हूँ, ठीक है। अब ये जो मेरा टेम्पलेट अंडरस्कोर पाथ मैंने जो लिखा है इसको मुझे कैसे करना है, इसको कॉपी करता हूँ, पेस्ट, यहाँ पे इसको मैंने की कॉपी, यहाँ पे कर देता हूँ पेस्ट। अभी देखो गाइस ये पब्लिक है, मुझे पब्लिक नहीं चाहिए, मुझे इसके अंदर ये जो मेरा एक्सप्रेस वेब है उसके अंदर मुझे जाना है टेम्पलेट्स पे। And this is it guys, इतना सिंपल था ये, स्पेलिंग सही लिखना खाली आपको। And back to normal guys, ये सब कुछ चलेगा। अब अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ तो फिलहाल ये वर्क नहीं करेगा। एंड उसका रीजन ये है कि देखो fail to lookup view index in views directory, जबकि सिर्फ टेम्पलेट्स तक है वो। तो बेसिकली अब वो क्या कर रहा है, व्यूज़ के अंदर ये जो इंडेक्स है उसको वो देख नहीं पा रहा है। उसका रीजन है मैंने जो इसको पाथ दिया है एंड दैट इज कि मैंने खाली टेम्पलेट दिया है, टेम्पलेट्स तक ही दिया है, मुझे टेम्पलेट्स के अंदर व्यूज़ फोल्डर पे भी जाना पड़ेगा। सो टेम्पलेट्स, एक सेकेंड, यहाँ पे जाके forward slash and then views, this is it.
अब मैंने ये बोल दिया, मेरा पहले जो बाय डिफॉल्ट व्यूज़ करके जो फोल्डर था अभी वो व्यूज़ ही है, लेकिन वो एक टेम्पलेट करके एक फोल्डर है, उसके अंदर अब वो आ चुका है। तो मैंने इस तरीके से मैंने इस तरीके को बता दिया और सेट कर दिया। बाय डिफॉल्ट जो सिर्फ व्यूज़ था अब वो टेम्पलेट्स के अंदर जो व्यूज़ है वो मेरा डिफॉल्ट बन चुका है। अब अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ एंड बूम गाइस, देखो अभी भी ये नहीं आ रहा है। एंड उसका रीजन है क्या है मैं आपको बताता हूँ। एंड दैट इज, ये जब आप इस तरीके से करते हो ना, इसमें प्रॉब्लम ये हो रहा है कि partial navbar could not be found, क्योंकि अभी गाइस एकदम सही था, लेकिन अब हमने पार्शियल्स भी ऐड कर दिया है, ठीक है। ये जो पार्शियल्स है वो भी एक फंक्शनैलिटी है, तो उसको पाने के लिए भी गाइस मुझे क्या करना पड़ेगा, पाथ पे चलता हूँ, यहाँ पे हमें अब ये जो एस बी एस है उसको रिक्वायर करना पड़ेगा। So S B S equal to require, and अब आपको उसको भी इस तरीके से रिक्वायर करना पड़ेगा, सिंपल कंट्रोल एस सेव। अब, अब हमें यहाँ पे जाना है, अब हमें बताना है हमारे एक्सप्रेस एप्लीकेशन को, दैट इज एस बी एस ने पार्शियल्स को कर लिया है register. So we need to register the partials, and इस तरीके से गाइस आपको सिंपली उसको रजिस्टर करना है। एंड अब यहाँ पे वापस आपको उसका पाथ देना है, ठीक है। सो मैं चलता हूँ पार्शियल्स स्पेलिंग अंडरस्कोर पाथ, आपको उसका पाथ देना है यहाँ पे। बस गाइस आपको सब कुछ मिलेगा एक्सप्रेस में, खाली एक्सप्रेस को बताते रहना है। हाँ भाई, अगर आप व्यू इंजन यूज़ कर रहे हो तो कौन सा कर रहे हो बताओ, एस बी एस बता दिया आपने, बोला ठीक है व्यू इंजन के अंदर जो आई मीन व्यूज़ करके फोल्डर है वो डिफॉल्ट रहता है, लेकिन आपने उसको चेंज कर दिया, तो हमने उसको बताया कि भाई अब सेट करो इसको एज अ डिफॉल्ट। नाउ अब अगर हम पार्सल्स यूज़ कर रहे हैं तो अब हमें उसको पहले रजिस्टर करना पड़ेगा एंड देन जितना यूज़ करना करो, ठीक है। वापस इसको मैं कॉपी करता हूँ, पेस्ट करता हूँ, ठीक है, इतना हो चुका है। एंड गाइस मैंने आपको ऑलरेडी बता ही चुका है, स्टार्टिंग में दिखाया था ये कि अभी मैं टेम्पलेट्स के अंदर अब यूज़ के बदले मुझे खाली जाना होगा पार्सल्स पे। This is it, control S save, and ये पार्सल्स को कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, एंड दिस इज इट. सब मेरा काम हो गया। So three two one and boom guys, देखिए वापस सब आ चुका है। अबाउट अस, यहाँ पे भी अबाउट अस, कैसा लगा आपको? थोड़ा सा ज़्यादा जूम हो गया वो, देखो है कि नहीं ऑसम गाइस। पहले ये प्रॉब्लम था, है कि नहीं? अब देखो, अब मैं वापस चलता हूँ, अबाउट अस को हटा देता हूँ, कंट्रोल एस सेव करता हूँ, ये देखो। एंड गाइस आप देख सकते हो कि हमें आउटपुट नहीं आ रहा है। अब मैं उसका एक रीज़न बताता हूँ, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब ये मतलब सच में बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, हम जो कोड रन कर रहे हैं ना वो खाली ऐप डॉट जेएस को ही रन कर रहे हैं, एंड उसके अंदर जितना भी जो कुछ भी आ रहा है वो सबको वो रन कर रहा है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि अभी अगर मैंने ये जो अबाउट अस के बदले you know about कर दिया, और इसका फाइल का एक्सटेंशन क्या है, डॉट एस बी एस। अब हमारे ऐप को क्या मालूम भाई ये सब क्या है, ये एस बी एस क्या चीज़ है, उसको नहीं मालूम ये। तो हमें अब वो बताना पड़ेगा हमारे एप्लीकेशन को। कैसे होगा देखो, मैं ये चाहूँगा कल के दिन चाहे वो JS हो, चाहे वो एस बी एस हो, चाहे वो HTML हो, कहीं पे भी अगर मैं कुछ भी चेंज करूँ रिफ्लेक्ट हो जाना चाहिए, सेव हो जाना चाहिए। सो देखो अब भी अगर मैं एक सेकंड में आपको दिखाना भूल गया, आप इतना नोटिस कर लो कि गाइस इससे पहले क्या हो रहा था, अगर मैं कुछ भी करता ना तो ऑटोमेटिक वो सेव हो रहा था। लेकिन अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ, वापस से मैं आपको दिखाता हूँ मैं क्या बोल रहा हूँ। देखो अगर मैं ऐप डॉट जेएस पे चलता हूँ, कंट्रोल एस सेव करता हूँ, ये देखा देखा क्या हो रहा है। लेकिन अगर मैं नेब बार पे चलता हूँ और अबाउट अस, देखो गाइस कुछ नहीं हो रहा है। तो ये तो प्रॉब्लम हो गया ना, मतलब कि मतलब क्या होगा अब हम कैसे करें। तो गाइस उसके लिए क्या करना है, यहाँ पे मैं चलता हूँ, ठीक है, सी एल एस अगेन। अब देखो पहले हम क्या कर रहे थे Nodemon ये, अब हमें एक फ्लैग यूज करना है दैट इज एक्सटेंशन में ये बोल रहा हूँ कि JS के फाइल्स एंड एच बी एस के फाइल्स दोनों में अगर कहीं पे भी कुछ भी चेंजेस हो आप उसको सेव करो and this is it guys. अब आप देखो अबाउट है, अबाउट थापा लिख देता हूँ यहाँ पे इस तरीके से and control S save, this is it. देखा अब ये रन हुआ। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ रिफ्रेश करता हूँ तो आप देख सकते हो अबाउट थापा, होम पे भी about Thapa. So this is the beauty. अभी मैं खाली अबाउट रखता हूँ, अब ये रन हो रहा है, अब सब कुछ परफेक्ट हो चुका है, ठीक है। सो गाइस कैसा लग रहा है आपको, है कि नहीं? धीरे धीरे देखो कितना ईजी कर रहा है अब एक्सप्रेस हमारे लाइफ को। सो अबाउट ये नैप बार को अब मैं हटा देता हूँ, ठीक है। और हाँ एक और चीज़ दैट इज़ ये जो वेदर है इसको अभी तक मैंने कुछ किया नहीं है। और ये जो मेरा 404 एरर पेज है, ठीक है, मैं क्या करता हूँ देखो अब ये जो मेरा फुटर है, आप चाहे तो गाइस फुटर को भी हटाओ, ठीक है। पार्सर्स पे चलते हैं, new file footer dot H B S, जितना आपको लगता है सेम चीज़ रिपीट हो रहा है, आप खाली उसको क्या करो वहाँ पे बस ऐड करते जाओ, इस तरीके से जाना है, ठीक है। जूम कर देता हूँ, डबल कर्ली ब्रेसेस। ये गाइस एच बी एस यूज़ करते हो तो ऐसा है, पग का अलग है, ई जी एस का अलग है, सबका अपना अपना सिंटेक्स है, ठीक है। यहाँ पे मुझे मैंने चलना है, खाली मुझे फुटर लिखना है, this is it, control S save, इसको मैं कॉपी करता हूँ, इंडेक्स पे भी मैं चलता हूँ एकदम बॉटम पे और इसको हटा के ये कर देता हूँ। आप चाहे तो गाइस इनके साथ भी खेल सकते हो, सबको अलग अलग बना सकते हो, लेकिन मैं फिलहाल कुछ कर नहीं रहा हूँ। मैं एक काम करता हूँ, इन सबको मैं करता हूँ कॉपी, पूरा का पूरा ही कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। इनका गाइस मैं चलता हूँ एंड यहाँ पे न्यू फाइल पे क्रिएट करता हूँ और मैं लिख देता हूँ हेडर लिंक्स। एक काम करता हूँ हेडर लिंक ही लिख देता हूँ, links dot H B S paste कर देता हूँ, कंट्रोल एस सेव। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ, मेरा ये जो था वापस यहाँ पे इस तरीके से हेडर मैंने क्या लिखा है links, this is it, control S save. इसको भी मैं करता हूँ कॉपी, अबाउट पे मैं चलता हूँ, अबाउट पे भी मैं जाके इसको कर देता हूँ इस तरीके से पेस्ट, क्योंकि सब तो सेम ही है ना। And this is it guys. देखो वेदर अभी आएगा नहीं क्योंकि वेदर का हमने पेज क्रिएट नहीं किया, but home and then about and सब कुछ। तो आपका हेडर एक साथ हो चुका है, आपका बॉडी एक हो गया। एंड देखो आपका इस कितना सिंपल और कितना स्वीट हो चुका है ये। ये देखो यहाँ पे हेडर को आप हटा देता हूँ, फुटर को अब मैं हटा देता हूँ। 404 एरर पेज में मैं क्या कर रहा हूँ गाइस, ये जो मेरा अबाउट है इसको डिट्टो कॉपी करता हूँ। इतना हो गया। अभी मैं क्या करना है देखो गाइस, अभी बहुत सिंपल है एंड दैट इज कि ये जो मेरा इमेज है instead of about I will go with 404 करके एक पेज होगा, ठीक है। आ, इस तरीके से जाता हूँ 404 इमेजेस के अंदर four zero four dot P N G, ठीक है, कंट्रोल एस सेव करता हूँ। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ अबाउट के बदले गाइस अगर आप मैं कुछ भी लिखूँ तो आप देख सकते हो कि 404 एरर पेज अभी तक दिखा नहीं रहा है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, Control S save, control S save. All right guys, actual में वो 404 एरर पेज इसलिए नहीं दिखा रहा है क्योंकि अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ अपने ऐप डॉट js के अंदर, तो यहाँ पे मैंने क्या किया गाइस, रेंडर करके कुछ दिखाई नहीं रहा हूँ ना मैं तो। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं चलना है, ठीक है, सिंपली थोड़ा सा जूम कर देता हूँ आप लोगों के लिए। यहाँ पे सिंपली 404 एंड एरर, बस मुझे इतना लिख देना है। अब आई थिंक अभी आ जाना चाहिए and this is it guys. देखो 404 एरर पेज मुझे ये आ चुका है। तो इसको अब मैं देखो गाइस किस तरीके से डील करता हूँ, ठीक है। एंड इसमें एक बेस्ट पार्ट है वो भी मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। एंड चाहे तो आप देखो कैसे यहाँ पे आप चाहे तो you know इस तरीके से गाइस हम इसमें ऑब्जेक्ट भी पास कर सकते हैं। एंड वो ऑब्जेक्ट का फ़ायदा ये है, एक सेकेंड, यहाँ पे एक एक्स्ट्रा रखा है and I think this is it. चलो ठीक है, यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एरर मैसेज लिख देता हूँ, error message. So guys basically हम इसको की वैल्यू पेयर भी बोल सकते हैं, नहीं तो आप इसको प्रॉपर्टी एंड देन उसकी वैल्यू आप यहाँ पे लिख सकते हो। एंड दैट इज सिंपली ये जो एरर है, ठीक है, अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, मैं अगर कुछ भी पेज लिख दूँ और ये जो उप्स पेज नॉट फाउंड जो है मैं यहाँ पे डायरेक्टली इस तरीके से लिख सकता हूँ, ठीक है। इतना मेरा काम हो गया 404 पेज का। अब मुझे अगर इसको यूज़ करना हो, इस प्रॉपर्टी को अगर मुझे यहाँ पे यूज़ करना हो तो कैसे होगा, देखो मैं सिंपली इतना लेके चलता हूँ, ये मेरा काम इतना हो चुका है 404 एरर पेज, ठीक है। एंड मैं एक चीज़ करना चाहूँगा एंड दैट इज़ ये जो दो मेरे पार्ट है उसको मैं हटा देता हूँ एंड दिस इज इट. मैंने वो जो था वो हटा दिया, सिर्फ अब मेरे पास एक ही that is main header right के बदले गाइस मैं कर देता हूँ इसको left, control S save and then align item center as it is है वो, ठीक है। वेलकम टू ये जो वेदर ऐप था उसके बदले मैं क्या करता हूँ, welcome to Thapa technical world, ठीक है। यहाँ पे मैं चलता हूँ, इसको मैंने कर दी पेस्ट। एंड ये जो था गाइस, आप चाहो तो इसको directly copy and then paste यहाँ पे कर सकते थे, लेकिन मैं चाहता हूँ आप लोगों को ये दिखाना कि गाइस अब देखो जहां हम इस तरीके से you know double curly braces and then greater than का जो साइन था उसके बदले अगर आप ग्रेटर देन साइन यूज नहीं करते हो तब गाइस अब हम क्या कर सकते हैं, आपको याद है अगर आपने रिएक्ट में वर्क किया है तो हम गाइस एक प्रॉप्स पास करते थे। तो यहाँ पे आप समझ लीजिए कि ये एक प्रॉप्स ही है आपका, जहाँ पे आपने ये प्रॉप्स पास कर दी, अब आप यहाँ पे उसको एक्सेस कर सकते हो बहुत simply. And this is it error message, जो 404 एरर पेज को जब आप कॉल कर रहे हो उसके अंदर अगर कुछ ऐसे डेटा जो आपको स्पेसिफिक यहीं से ही सेंड करना हो तब आप इस तरीके से बहुत easily in the form of object JavaScript का आप पास कर सकते हो। कंट्रोल एस सेव करता हूँ एंड यहाँ पे जो अबाउट मी लिखा उसके बदले गाइस मैं यहाँ पे लिख देता हूँ गो बैक या जो कुछ भी लिख सकते हो आप। एंड ये जो मैंने इतना बड़ा जो पाथ दे रखा है इसके बदले मैं गाइस होम पेज का पाथ दे देता हूँ। दिस इज इट, टारगेट देने की नीड नहीं है मुझे। कंट्रोल एस सेव करता हूँ। अब मैं इसको अगर रिफ्रेश करता हूँ, सॉरी ये तो दूसरा पेज था, अब अगर इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ एंड बूम गाइस देखो कितना ऑसम मुझे दिखाई दे रहा है। गो बैक करूंगा तो मेरे होम पेज पे भी ये चला जाएगा। एंड वापस अगर मैं यहाँ पे कुछ, एक सेकेंड, एंड वापस गाइस अगर मैं यहाँ पे कुछ भी लिखता हूँ तो वापस वो आने वाला है, लेकिन ये मुझे परफेक्टली सेंटर में चाहिए, ठीक है। एंड वो सेंटर पे लाने के लिए गाइस ऑलरेडी मैंने अलाइन आइटम सेंटर तो लिख रखा था, लेकिन फिर भी आया नहीं, तो <laughs> एक काम करते वापस उसको रखता हूँ। एंड आई थिंक वो क्यों नहीं आ रहा मैं आपको बताता हूँ with the help of this. ये जो कॉल मीडियम मैंने जो 6 लिखा था, अगर मैं 10 करता हूँ एंड परफेक्ट, ये देखो गाइस। सो गाइस ये जो हद से ज़्यादा बड़ा मुझे ये जो दिखाई दे रहा है ना, कंट्रोल एस सेव करता हूँ, पूरा कंप्लीट बारह परफेक्टली सेंटर में आ गया ये। अब ये जो इतना बड़ा इमेज मुझे दिखाई दे रहा है, इसको अगर मैं आपको लेके चलूँ एंड that is, देखो गाइस अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं सिंपली चलता हूँ, इसको एक क्लास दे देता हूँ मैं, ठीक है, फिगर इमेज को, and that is E R R I M G, basically error image लिख रहा हूँ मैं। अब मैं इसको कॉपी करता हूँ, अबाउट की मुझे फिलहाल अभी नीड नहीं है, ठीक है। मैं वापस मुझे CSS पे चलना है, स्टाइल डॉट CSS पे, ठीक, फुटर के ऊपर आप आइए, यहाँ पे मैं चलता हूँ, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एरर पेज स्टाइल, ठीक है। आप इस कुछ भी लिख सकते हो, बस आपको याद रहना चाहिए एंड आपके थ्रू जो नेक्स्ट डेवलपर अगर उस पर वर्क कर रहा है तो उसको पता चलना चाहिए बस आप क्या कर रहे हो, बाकी सब तो सब एज इट इज ही रहेगा। इसके अंदर इमेजेस में चलता हूँ। अब मैं खाली गाइस इसका बाय डिफॉल्ट जो विड्थ एंड हाइट है वो मेंशन करना चाहूँगा, सिक्सटी रैम छः सौ पिक्सल, एंड इसकी जो हाइट होगी गाइस वो मैं यहाँ पे चलता हूँ, कर देता हूँ थर्टी रैम, ठीक है। एंड डोंट वरी, हम इसको रेस्पॉन्सिव कर देंगे। एंड बूम गाइस, देखो कितना औसम है ये होम पेज, अबाउट का पेज। एंड आपने देख लिया गाइस, अगर मैं कुछ भी लिखता हूँ तो मेरा 404 एरर पेज आता है। एंड ये सब कुछ जो आ रहा है प्योर मेरे एक्सप्रेस के थ्रू आ रहा है, सब कुछ एक्सप्रेस के थ्रू आ रहा है, ठीक है। अब मेन हम हमारे वेदर पे चलते हैं। देखो इसको हटाता हूँ मैं, ऐप पे चलता हूँ, वेदर के लिए हमने वेदर को कॉल किया हुआ है। अब ये जो पार्ट इसको हटा के यहाँ पे गाइस मैं चलता हूँ एंड मैं इस तरीके से लिख देता हूँ वेदर, कंट्रोल एस सेव। अब ये वेदर पे जाएगा डायरेक्ट, ठीक है। ऐप का भी मेरा काम कंप्लीट, एरर का मेरा काम कंप्लीट। इंडेक्स को मैं करता हूँ कॉपी एंड अब मैं क्या करता हूँ, देखो मैं चलना है वापस मुझे वेदर वाले पे एंड यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। अब इसको मैं हटा देता हूँ। अब बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट ये है दैट इज़ कि ये जो मेरा पार्ट है, ठीक है, ये वाला जो पार्ट है इसको मुझे कोई नीड नहीं फिलहाल इसकी, इसको मैं हटा देता हूँ, सिर्फ इस पे ही मैं खेलता हूँ अभी के लिए, ठीक है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ एंड अगर आप मैं रिफ्रेश करता हूँ तो गाइस आप देख सकते हो कि मुझे मेरा वेदर का ऐप दिखाई दे रहा है, ठीक है। एटलीस्ट इतना तो भी मुझे दिख रहा है, मतलब <laughs> ऊपर का और नीचे का देखो कितनी ईजिली आ चुका है ये, जबकि मैं सिर्फ फुटर एंड देन मैं nav bar and then header link को कॉल कर रहा हूँ, मेरा काम हो चुका है। अभी गाइस ये जो मेरा वेदर का जो पेज है ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। अभी सिंपली गाइस मैं क्या करता हूँ, ये जो मेरा यहाँ तक जो पार्ट है कॉल एम डी टेन वहाँ तक मैं रखता हूँ, ठीक है। अभी मैं इसको पूरा कंप्लीटली हटा देता हूँ। ये जो मेरा डीव है एंड कहाँ तक जा रहा है वो यहाँ तक जा रहा है, ठीक है। इसको मैं हटा देता हूँ इस तरीके से। अब देखो गाइस सबसे पहले क्या है यहाँ पे हमारे पास एक ये पार्ट हमें बनाना है सर्च बार एंड देन मुझे एक आउटपुट दिखाना है वहाँ पे, ठीक है। तो देखो यहाँ पे गाइस मेन अंडरस्कोर कंटेंट एक you know simply एक आ, नाम दे रहा हूँ बेसिकली डिव का, ताकि अगर मुझे स्टाइल करना रहा तो मैं बहुत ईजिली यहाँ पे कर सकता हूँ। एंड दैट इज़ अगर अब मुझे फॉर्म चाहिए, एक्शन की मुझे फिलहाल कोई नीड नहीं है, ठीक है। हाँ, लेकिन इसको मुझे क्लास ज़रूर देना ताकि मैं इस पर वो CSS ऐड कर सकूँ। टेम्प अंडरस्कोर में चलता हूँ यहाँ पे सिंपल इस तरीके से फॉर्म, ठीक है। यहाँ पे मैं चलता हूँ गाइस, इसका जो इनपुट फील्ड है, सो सिंपली मेरा इनपुट फील्ड टेक्स्ट, ठीक है। इसको बेसिकली मैं एक आईडी दूंगा एंड ये आईडी अब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइस, क्योंकि हमें इसको गेट करना है कि यूज़र आखिरकार क्या सर्च कर रहा है। सिटी नेम, यहाँ पे मैं चल देता हूँ गाइस, प्लेस होल्डर पे मैं लिख देता हूँ एंटर, स्पेलिंग एकदम सही लिखना।
Enter your city name, simple, control S save. And यहाँ पे गाइस इसका जो ऑटो कंप्लीट है वो मैं ऑफ करना चाहूँगा ताकि यूज़र ने एक बार जो लिखा बार बार वो दिखना नहीं चाहिए, वहाँ पे थोड़ा इरिटेट होता है वो, ठीक है। इतना मैंने कर दिया। मैं वापस चलता हूँ यहाँ पे इनपुट एंड लेट्स सी क्या होता है इनपुट, एंड यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सबमिट, ठीक है। यहाँ पे गाइस इसको एक वैल्यू देता हूँ डैट इज सर्च, ताकि वो सर्च करे, एंड इसको एक आईडी देता हूँ and that is your submit button. Simple, मेरा इतना काम हो चुका है। ऑलराइट, ठीक है, मेरा फॉर्म का काम कंप्लीट। अगर मैं अब आपको यहाँ पे लेके चलूँ एंड रिफ्रेश कर दूँ तो ये देखो गाइस कोने में आपको फॉर्म इतना छोटा सा दिखाई दे रहा है। इट डजेंट मैटर, चलो इतना अभी हमें फिलहाल दिख रहा है, ठीक है। अब ठीक उसके नीचे मुझे चलना है, मैं वापस एक डिव लेता हूँ, यहाँ पे इसको एक क्लास दे देता हूँ जिसका नाम होगा गाइस टेम, टेम्परेचर इन्फॉर्मेशन, ठीक है। तो मैंने आई कैपिटल रखा, टेम्परेचर इन्फो लिख देता हूँ, चलो ठीक है, टेम्प इन्फॉर्मेशन ही कर देते, ठीक है। इतना मेरा काम हो चुका है। यहाँ पे मैं चलता हूँ, देखो गाइस क्या हो रहा है कि ये जो पार्ट है ये कंप्लीट एक डीव है, उसके ऊपर एक ट्यूसडे एंड देन जो आज का डेट आपको दिख रहा है, आई थिंक ये बहुत छोटा दिख रहा है, तो गाइस हम इसका फॉन्ट साइज बढ़ा देंगे, आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, मेन तो आउटपुट है हमारा, ठीक है। ये जो पार्ट है इसको मुझे अब दिखाना, मेन मेरा टेम्प इन्फो, ये मेरा टॉप लेयर एंड देन ये मेरा मिडिल लेयर होगा। सो यहाँ पे मैं चलता हूँ, इसको एक क्लास देता हूँ टॉप अंडरस्कोर लेयर, ठीक है। यहाँ पे मैं चलता हूँ पैराग्राफ पे गाइस, ये देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट, अब आपको आईडी देनी है दैट इज डे, ठीक है। फिलहाल अभी मैं बाय डिफॉल्ट ट्यूसडे लिख देता हूँ बिकॉज आज ट्यूसडे, एंड हम इसको JAVASCRIPT के थ्रू बहुत ईजिली कर सकते हैं गाइस, यू नो। एंड यहाँ पे मैं चलता हूँ आईडी, अब इसको मैं दे देता हूँ guys today underscore date, spelling सही लिखना है, टुडे अंडरस्कोर डेट, एंड आज का डेट क्या है, थर्टींथ अक्टूबर, ठीक है। कैपिटल में रख देता हूँ मैं इन सबको, चलो ठीक है, इतना मेरा काम हो गया। टॉप लेयर मेरा बन के रेडी हो चुका है। नाउ गाइस अब मुझे क्या करना है, यहाँ पे चलना है, इसको एक क्लास देता हूँ, मैं लिख देता हूँ मेन लेयर, क्योंकि अब हमारा जो मेन लेयर है उस पर अब हम वर्क करने वाले हैं, जिसमें सबसे पहला काम होगा ये कि अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड कल के दिन अगर मैं यहाँ पे पुणे सर्च करता हूँ तो गाइस अब आप देखोगे पुणे एंड देन इंडिया मुझे मिल रहा है, ठीक है। तो वो पुणे एंड देन इंडिया जो मुझे मिल रहा है वो इस पैराग्राफ के अंदर मुझे मिलने वाला है। सो मैं यहाँ पे इस तरीके से सिटी अंडरस्कोर नेम लिख दे रहा हूँ, ठीक है, स्पेलिंग सही लिखना है खाली। एंड फिलहाल के लिए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ get output here, output will be shown here, आप कुछ भी लिख सकते हो, ऐसा कुछ नहीं, मैं बस आप लोगों को दिखाने के लिए इस तरीके से मैंने लिख दिया बाय डिफॉल्ट, बाकी वो ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा, अभी हम कर देंगे। उसके बाद गाइस अब ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है कि जो ये टेम्परेचर एंड देन ये जो क्लाउड्स जो ऑटोमेटिक आ रहा है सब कुछ, कि uh, बारिश हो रहा है कि नहीं, क्या हो रहा है कि नहीं, जो कुछ भी हो वो ऑटोमेटिक आ रहा है, तो उसके लिए भी ये साइड बाय साइड है ना, अगेन ग्रिड सिस्टम यूज़ करेंगे, लाइक हमने यहाँ पे grid system side by side use किया था। तो उसके लिए गाइस मैं वापस से एक डिव लेने वाला हूँ, अब इसको मैं नाम दे देता हूँ मिडिल लेयर, ठीक है, मीडिया लेयर, एंड इसको एक क्लास मुझे देना ही पड़ेगा, that is data underscore hide, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे डेटा को हाइड कर रहे हैं। अगर कल के दिन कोई कुछ उल्टा फुल्टा लिख दे तो उसका तो है ना कुछ डेटा दिखना चाहिए, ठीक है, इसलिए हाइड कर रहे हैं हम। वो डेटा तभी दिखेगा जब आप प्रॉपर सिटी का नाम लिखोगे। तो उसके लिए ये एक ट्रिक है, मैं आपको बाद में बताऊंगा ट्रिक क्या है। इतना मेरा काम हो गया। अब इसके अंदर गाइस मुझे चलना है पैराग्राफ। अब जो बेसिकली इसमें मेरा वो टेम्परेचर दिखाई देगा, सो टेम्प मैंने लिख दी। इसके अंदर एक स्पैन टैग होगा, इसके अंदर फिलहाल के लिए मैं गाइस जीरो लिख देता हूँ, सिंपल। ऑलराइट, ये जो जीरो है बेसिकली वो टेम्परेचर, एंड ये जो पार्ट है मैं वापस अगर पुणे लिख दूँ यहाँ पे एंड रिफ्रेश कर रहा हूँ तो ये जो ऊपर का ये जो पार्ट दिख रहा है गाइस ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसको हम सफिक्स बोलते हैं, प्रीफिक्स एंड देन सफिक्स। तो प्रॉपर्टी ऑलरेडी है तो मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड मैं यहाँ पे ओ लिख रहा हूँ बेसिकली, उसको हम स्टाइल कर देंगे एंड यहाँ पे मैं कैपिटल सी ऐड कर रहा हूँ। तो गाइस ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम इसको कैसे प्राप्त कर सकते थे। मैं वापस अब यहाँ पे चलता हूँ, एक पैराग्राफ यूज़ करता हूँ। एंड गाइस वंस जब आपका इतना हो जाता अब हमें क्या करना है, ये जो क्लाउड है या जो कुछ भी है वो तो हम डायनेमिक फैच करेंगे, लेकिन एटलीस्ट उसका भी एक पाथ बना के रखना है, ठीक है। सो यहाँ पे मैं चलता हूँ आईडी एंड यहाँ पे सिंपली आपको लिख देना temp underscore status, simple <laughs> I mean उसका जो भी स्टेटस रहेगा यहाँ पे। And it's super duper easy की गाइस। अब अगर मैं चलता हूँ आई बेसिकली एफ ए, ठीक है, एफ ए मैं चलता हूँ क्लाउड, इस तरीके से मैं लिखता हूँ क्लाउड एंड लेट्स सी क्या होता है। परफेक्ट गाइस, मुझे क्लाउड मिल चुका है। Control S save, this is it. अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ अपने वाले प्रोजेक्ट पे, वेदर पे, तो गाइस अब आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से मुझे क्लाउड आ चुका है, जीरो डिग्री गेट आउटपुट जो कुछ भी है मुझे इस तरीके से दिख रहा है। मुझे अब इसको स्टाइल करना है, ठीक है। एंड बिलीव मी गाइस इसका स्टाइल थोड़ा लंबा है बट इसलिए मैं कॉपी कर रहा हूँ, लेकिन गाइस ये मैं आपको एक्सप्लेन जरूर करता हूँ, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, वापस स्टाइल पे चला, ठीक है, ये मेरा जो एक्सप्रेस वेब पे यहाँ पे जाना है फुटर के जस्ट ऊपर एंड देन एरर कोड के जस्ट ऊपर यहाँ पे आप लिख दीजिए and this is it. Control S save की मैंने, देखो guys it's super duper easy believe me. सबसे पहले जो मेरा टेम्प इन्फॉर्मेशन था एक बार इसको कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ, इसको अब मैं हटा देता हूँ एंड अगर रिफ्रेश करता हूँ तो देखो गाइस ऑटोमेटिक हो गया, कितना ईजी था ये। एंड ये किस तरीके से हुआ मैं आपको बताता हूँ। देखो यहाँ पे गाइस आप देख सकते हो मेरा ये जो टेम्परेचर इन्फॉर्मेशन है, ठीक है, ये जो मेरा मेन पहले ये वाला जो कोड मैं आपको बता रहा हूँ, विड्थ दी मैंने 400 pixel, simple by default width दे रहा हूँ, जबकि बाय डिफॉल्ट नहीं देना चाहिए, लेकिन रैम है तो वो वर्क कर जाएगा। मार्जिन ऑटो इससे सेंटर पे आ गया, मिनिमम हाइट दे रखा है 20, बैकग्राउंड कलर ये, बॉर्डर रेडियस इतना, padding and then font family, बात खत्म। टॉप लेयर बेसिकली जो ट्यूसडे एंड देन ये जो थर्टीन अक्टूबर दिख रहा है, इसको फिलहाल के लिए अगर मैं यहाँ पे कर दूँ इस तरीके से रेड, तो आपको पता चल जाएगा कि क्या हो रहा है यहाँ पे। देखो ये मेरा टॉप लेयर कुछ इस तरीके से, ठीक है। एंड आई थिंक इस कुछ प्रॉब्लम है यहाँ पे, पैडिंग ऊपर और नीचे से तो उतना है, पैराग्राफ जो है, चलो ठीक है। मैं एक काम करता हूँ गाइस, इसको पैडिंग यहाँ से हटाता हूँ क्योंकि देखो यहाँ पे गैप आ रहा है।
मैं गैप नहीं चाहूँगा, मैं टॉप लेयर के अंदर जो पैराग्राफ है मैं वहाँ पे गैप चाहूँगा। And and guys control S save कर रहा हूँ तो कुछ इफेक्ट आपको दिख नहीं रहा है एंड उसका रीज़न ये है क्योंकि गाइस मेरा जो मेन ये जो टेम्परेचर था वहीं पर ही अगर आप देखोगे तो गाइस मैंने इस तरीके से डिफरेंस दे रखा है वहाँ पे पहले से ही, ठीक है। That's the reason why guys आपको दिख नहीं रहा है। एक काम करते हैं, इसको फिलहाल मैं हटा देता हूँ एंड अगर आप मैं करता हूँ तो गाइस अब आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देगा, जो कि ठीक भी है, जो कि कोई प्रॉब्लम नहीं। हाँ, लेकिन अब मैं एक चीज़ ज़रूर कर सकता हूँ एंड दैट इज़ कि क्यों ना गाइस मैं यहाँ पे चलता हूँ, ये जो टू रैम मैंने वहाँ लिखा था, अगर मैं कंप्लीटली टू का पैडिंग दे दूँ तो गाइस आप देखो परफेक्टली ये सेंटर पे एंड देन ये सेंटर पे आ चुके हैं, राइट, है कि नहीं? ऑसम। इतना मेरा काम हो गया, आपको इतना पता चल चुका है line by line. And then ये जो मेरा मेन लेयर है बेसिकली ये, क्यों ना इसके अंदर भी मैं चलता हूँ, पैडिंग टू रैम जो है इस तरीके से पैडिंग दे देता हूँ। एंड अगर आप मैं रिफ्रेश करता हूँ सो गाइस अब आपको कुछ इस तरीके से इतना ऑसम दिख रहा है। एंड अब ये जो मुझे बार बार टू रैम लिखने की नीड थी, अब ये सब मुझे कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये देखो गाइस परफेक्ट हो गया वापस से सब <laughs> है कि नहीं। लेकिन फिर भी एक काम करते इसको रख देते ताकि थोड़ा और बेटर दिखाई दे हमें। चलो ठीक है, ये जो मेरा मेन लेयर था guys, width hundred percent, height eighty percent, display flex, display ये जो देखो flex direction column, it means एक के नीचे एक आने वाले पैडिंग टू रैम, मेरा जो मेन लेयर है ये, ठीक है। एंड अगर ये कॉलम में ना लिखता ना तो गाइस देखो क्या होता है, देखा आपने जस्ट क्या हुआ, ये आउटपुट गेट आउटपुट हेयर और यहाँ पे जो पार्ट है दोनों साइड बाय साइड। एंड आपको मालूम है कॉलम दी मोमेंट में लिखता हूँ दोनों एक के नीचे एक आ जाते हैं। उसके बाद ये जो सिटी का नाम है बेसिकली गेट आउटपुट हेयर, उसको स्टाइल किया है मैंने padding, colour, font weight and then font size देके। उसके बाद अब मेन है कि ये जो मेरा पार्ट है डैट इज ये दोनों जो पार्ट है ये दोनों तो एक ही है, राइट। एंड ये मुझे साइड बाय साइड चाहिए तो उसके लिए मैंने एक मिडिल लेयर लिया था यहाँ पे सिंपल इस तरीके से मिडिल लेयर। इसको अगर मैं डिस्प्ले फ्लेक्स देता हूँ तो गाइस बहुत ईजिली मैं you know display flex, justify content, space around and ये साइड बाय साइड ऑटोमेटिक आ जाते हैं। अगर मैं ये ना लिखता ना ये वाला कोड, कंट्रोल एस सेव करता हूँ एंड यहाँ पे अगर मैं चलता हूँ तो गाइस आपको दिखेगा नहीं एक्चुअली, क्योंकि वो डेटा हाइड कर रखा है मैंने। तो आप बहुत क्लियरली देख सकते हो गाइस वो हटाती कुछ वो अब इस तरीके से दिखाई दे रहा है कि नहीं। अब वापस मैं यहाँ पे चलता हूँ, अगर अब मैं इसको स्पेस अराउंड कर देता हूँ तो ये दोनों you know horizontally कोने कोने में चले जाएंगे। देखो परफेक्टली, मतलब left and then right and then centre में जितनी स्पेस हो दोनों परफेक्टली ले लेंगे एंड परफेक्ट सेंटर में बैठ जाएंगे। मुझे यही तो चाहिए था, देखो कितनी ईजिली हो गई। एंड हाँ, ये रेड कलर क्या कर रहा है यहाँ पे, इस रेड कलर को गाइस मैं हटाता हूँ, इसका जो बैकग्राउंड ओरिजिनल कलर है वही मैं रख। सो गाइस आप देख सकते हो मैंने वापस कलर चेंज कर दिया and this time it's looking awesome, है कि नहीं, परफेक्ट दिख रहा है। एंड हाँ, एक चीज़ मैं जरूर करना चाहूँगा कि इनका जो फॉन्ट का जो साइज है थोड़ा सा मैं इंक्रीज कर देता हूँ ताकि वो बेटर दिखे। So one point three rem, let's see क्या होता है। ऑलराइट गाइस, अब ये आई थिंक एकदम परफेक्ट है, Tuesday and thirteen October. And let's go with one more, you know थोड़ा सा इंक्रीज कर देते हैं। Alright guys, I think now it's looking awesome, Tuesday and then thirteen October, ठीक है। गेट आउटपुट हेयर का काम हो चुका है।
सिटी का नाम हो गया है, मिडिल लेयर हो गया है। एंड हाँ, ये जो साइज है इनका, ये सिंपली गाइस देखो एक ही बार में F A and then paragraph जो मिडिल लेयर में दोनों को मैंने font size and font weight दे रखा है। ये जो एफ ए का कलर है वो चेंज कर रखा है। Superscript and not superscript जो सफिक्स है आपका जो कि जीरो डिग्री जो दिख रहा है वो दिखने का रीजन है कि उसका फॉन्ट साइज इतना, मार्जिन टॉप मैंने इतना कर दिया and simply margin top minus two and इस तरीके से वो आपको वो दिख रहा है, ठीक है। एंड अब ये जो डेटा हाइट है गाइस, आपको पता चल गया होगा कि स्टार्टिंग में क्यों नहीं दिख रहा है, क्योंकि इसकी विजिबिलिटी मैं हिडन कर रहा हूँ, ट्रांजिशन मैंने ये दे रखा है ताकि हल्का सा ट्रांजिशन के साथ हमें दिखाई दे। बेसिकली बस मुझे इतना करना है कि अगर you know city कोई नाम लिखता है तो ये जो क्लास है इसको मैं JAVASCRIPT की मदद से गाइस मैं हटा दूंगा ताकि मुझे वो पार्ट दिखाई दे, उनका एक्चुअल में डेटा का टेम्परेचर एंड then क्या है, सनी है या जो दिखाई दे। लेकिन अगर कल के दिन कोई एम्प्टी रखता है या कुछ भी रॉन्ग सिटी का नाम लिख रहा है तो मैं वापस इसको गाइस वहाँ पे ऐड कर दूंगा डायनेमिकली एंड विजिबिलिटी हिडन के थ्रू वो हाइड हो जाएगा। तो ये सिंपल एक ट्रिक है बस, ठीक है। अब ये सर्च देख लीजिएगा, इसे बहुत सिंपल है, that is temperature form. Basically ये मेरा जो पार्ट है complete div with sixty percent position relative margin इतना मैंने दे रखा है, ऊपर और नीचे से गैप जो दिख रहा है यहाँ पे एंड यहाँ पे, अगर पाँच के बदले मैं कर दूँ दस तो मुझे पता वो ज़्यादा बेटर दिख, ऑल राइट गाइस आई थिंक ये भी अच्छा दिखाई दे रहा है, है कि नहीं, ये भी ज़्यादा बेटर दिख रहा है। तो एक काम करते हैं, ये ऊपर तो दस रहने देता हूँ, ठीक है, एंड लेफ्ट साइड और राइट साइड को एज इट इज़ रखता हूँ, लेकिन जो मेरा बॉटम है वहाँ पे guys I think six rem will be better, ना कि tenth. All right now it's looking awesome, now ये ज़्यादा बेटर है, ठीक है, इतना हो गया। टेम्परेचर फॉर्म के अंदर जो मेरा इनपुट फील्ड है that is text, basically जो मैं लिख रहा हूँ वो वाला, उसको मैंने स्टाइल किया हुआ है with the help of you know attribute को लेके, विड्थ हंड्रेड परसेंट, पैडिंग आप देख सकते हो गाइस, बैकग्राउंड कलर आउटलाइन जीरो दिया, बॉर्डर जीरो, फॉन्ट साइज इतना, बॉर्डर रेडियस, तो ये तो बहुत सिंपल था। आपको माइंड में बस इतना आ रहा होगा कि ये पार्ट कैसे हुआ, सर्च कहाँ से इसके अंदर आ गया, ठीक है। एंड हाँ, एक और चीज़ आप देख सकते हो, जब मैं कुछ टाइप करता हूँ उसका कलर वाइट है, बट यहाँ पे जो बाय डिफॉल्ट एक प्लेस होल्डर है उसका कलर हल्का सा लाइट कलर है, एंड दैट इज आप प्लेस होल्डर को इस तरीके से as a pseudo elements select कर सकते हो एंड कलर चेंज कर सकते हो। नाउ ये जो सर्च बटन है उसको देखो गाइस क्या किया मैंने, इट्स सुपर डुपर ईजी। अगर एक घर के अंदर अगर आपको एक प्रोडक्ट है या जो भी सामान है उसको कहीं पे भी शिफ्ट करना, एक बेसिक रूल है CSS में, that is go with CSS position property. And already ये जो मेरा मेन डिप था उसको मैंने टेम्परेचर फॉर्म जो उसको पोजीशन मैंने रिलेटिव दे दी, मेरा जो बटन है पोजीशन एब्सोल्यूट दे दिया। Now top five, right five, bottom five automatic इधर आ गया, वो बैकग्राउंड कलर चेंज कर दिया, पैडिंग ये दे दी मैंने, बॉर्डर रेडियस सिंपल सा इतना, colour and then font size and बहुत औसम आ गया। अगर मैं गलती से font I mean not font position absolute नहीं लिखता हूँ तो देखो गाइस वो यहाँ पे दिखता है आपको, इट जस्ट मैं पोजीशन एब्सोल्यूट लिख रहा हूँ तो वो वहाँ पे मुझे दिखाई दे रहा है। एंड ये जो टॉप और राइट, अगर मैं राइट एंड बॉटम भी ना लिखूँ तो गाइस बाय डिफॉल्ट वो राइट को जाएगा एंड आप देख सकते हो बाहर चला गया वो, ठीक है। तो इसलिए राइट दिया मैंने ताकि थोड़ा वो अंदर आ जाए एंड बॉटम दिया ताकि थोड़ा सा ऊपर आ जाए, सिंपल। देखो इतना ईजिली है कि नहीं। एक काम करता हूँ मैं बॉटम भी हटा देता हूँ आप लोगों के लिए। ये देखो गाइस इस तरीके से देखा, पहले जो बाहर था फाइव पिक्सल लिख के मैंने उसको अंदर भेजा। एंड नाउ मैं कंप्लीट स्पेस चाहता था तो मैंने बॉटम फाइव कर दी एंड इस तरीके से वो हो गया सिंपल। ऑलराइट, इतना ईजी था ये, राइट। एंड देन उसके बाद गाइस अगर हम देख रहे हैं तो हुबर, बेसिकली हुबर कर रहा हूँ तो ठीक उसका अपोजिट हो रहा है, बैकग्राउंड कलर का कलर बन रहा है, कलर का बैकग्राउंड कलर हो रहा है, तो सेम वही कलर का बैकग्राउंड, बैकग्राउंड का कलर मैंने जस्ट अपोजिट कलर दे दी एंड मेरा काम हो गया। चलो ठीक है गाइस, इतना सब कुछ हो चुका है, home page, about page, weather page, हमारा you know four zero four सब हो गया। अब हमें वो फंक्शनैलिटी चाहिए, अब वो हम कैसे कर सकते हैं? तो अब इस स्टाइल को मैं हटा देता हूँ, अब स्टाइल की नीड नहीं है। वेदर वाला पेज को रखना है, ठीक है। देखो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ, इसके अंदर JS के अंदर मेन डॉट JS पे मैंने चलना है, ठीक है। और ठीक इसके नीचे फुटर के नीचे मैं आता हूँ, मैं एक स्क्रिप्ट टैग कॉल कर रहा हूँ एंड दैट इज सिंपली यहाँ पे मैं चलता हूँ, मैं एस आर सी लिख रहा हूँ। बेसिकली मेरा जो JS फोल्डर है उसके अंदर मेरा जो मेन डॉट JS है उसको मैं कॉल कर रहा हूँ, मतलब अब इस पे जो भी कोड लिखूंगा वो यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम एक चीज़ ये चेक करते हैं कि अगर मैं सर्च बटन पे क्लिक करूँ तो क्या वो आ, मतलब वर्क करेगा या नहीं। अगर वो वर्क कर रहा है इट मीन्स यहाँ पे जो मैंने ये यूज़ किया स्क्रिप्ट है वो परफेक्टली वर्क कर रहा है कि नहीं। अगर मैं आपको दिखाऊं, अब इसको हटाता हूँ, देखो यहाँ पे मैंने एक इसको एक आईडी दे रखी है, दैट इज सबमिट बटन. इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ, simple it's super duper easy guys, const submit button equal to document dot get, ठीक है, एलिमेंट बाय आईडी। यहाँ पे मैंने चला submit button, control S save. कल के दिन अगर कोई भी सबमिट बटन पे करता है क्लिक, है कि नहीं गाइस, तो कल के दिन सबमिट बटन पे कोई करे क्लिक तो ऐड इवेंट लिसनर ऐड कर रहा हूँ मैं। यहाँ पे अगर कोई करता है क्लिक तो मैं क्या करता हूँ, एक फंक्शन कॉल कर रहा हूँ गेट इन्फो, बेसिकली सिंपल है, ठीक है। एंड आप यहाँ पे पैरेंथेसिस ऐड मत कर दो, विद इन अ सेकेंड वो उधर ही कॉल हो जाएगा एंड वो मैं नहीं चाहता। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड मैं फैट एरो फंक्शन यूज़ करने वाला हूँ, गेट इन्फो। ऑटोमेटिक सजेशन आ जाना चाहिए था, आ नहीं रहा, पता नहीं किस लिए। चलो कोई नहीं गाइस, गेट इन्फो मैं करता हूँ एंड यहाँ पे मैं चलता हूँ, इस इतना मेरा काम हो गया, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, मुझे यहाँ पे खाली अलर्ट, चाहे तो आप कंसोल करा सकते थे but alert will be more better you know, ताकि मुझे कंसोल को ओपन ना करना पड़े। सिंपल रिफ्रेश करता हूँ एंड बूम गाइस अलर्ट, ये देखो हाई मुझे आ रहा है, इट मीन्स मेरा। अब देखो एक चीज़, एक प्रॉब्लम होता है फॉर्म के साथ, दैट इज आप में से बहुतों ने फॉर्म के साथ अगर जब भी वर्क किया तो आपको मालूम है कि फॉर्म गाइस वो पेज को आ, क्या बताऊँ मैं आपको, वो पेज को वापस से रिलोड कर देता, मतलब आउटपुट भेज के वापस अपने ओरिजिनल स्टेट में आने की कोशिश करता है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो मुझे क्वेश्चन मार्क आ चुका, क्वेरी स्ट्रिंग, ठीक है। मुझे वो पार्ट नहीं चाहिए तो मैं क्या करूँगा, गेट इन्फो, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ event and it's super duper easy, we need to just call event dot prevent default method and again वो आपको देख रहे हो सजेशन में नहीं दिख रहा है, सो मुझे टाइप करना पड़ेगा प्रिवेंट एंड डी कैपिटल, हाँ Prevent default and this is it. अब इतना अगर आप लिख देते हो, यू नो मैं वापस चलता हूँ होम वेदर पे आया, सब कुछ नॉर्मल है। अभी देखो हाई है, ये रिफ्रेश होता है कि नहीं वो देखना है। And this is it guys. Now this time अब ये रिफ्रेश नहीं हो रहा है, जिस पेज पे हमें वहीं पर ये रुका हुआ है। दिस इज इट, इतना मेरा काम हो गया। अभी गाइस मैं आपको बताना चाहूँगा, मेरे पास ऑलरेडी एक लिंक है API का, मैं आपको दिखाता हूँ वो लिंक। नाउ गाइस फाइनली वो इम्तिहान की घड़ी आ गई जहाँ पे हम डेटा को गेट करने वाले। तो मेरे पास ऑलरेडी लिंक पड़ा हुआ है गाइस, ठीक है, इट्स सुपर डुपर ईजी। इस लिंक को मैं आपको नीचे प्रोवाइड करा दूंगा ना। आपको एक चीज़ याद रखना, ये जो लिंक है वो फ्री में नहीं मिलता है, आई मीन फ्री में है लेकिन आपको उसको पहले साइन इन करना पड़ेगा बिल्कुल फ्री में। तो आप यहाँ पे देख सकते हो गाइस, वो ओपन वेदर मैप करके ये है, यहाँ पे आपको जाना है, साइन इन कीजिए। एंड द मोमेंट अगर आप साइन इन पे क्लिक करते हो तो गाइस ऑब्वियसली आप साइन इन तो डायरेक्टली कर नहीं सकते, आपको क्या करना है, रजिस्टर करना पड़ेगा। पहले क्रिएट एन अकाउंट, आप अपना अकाउंट क्रिएट कीजिए। एंड द मोमेंट आपका अकाउंट क्रिएट हो जाता तब जाके आप साइन इन करके यहाँ पे आप अपना डिटेल्स ऐड कर लीजिएगा। एंड द मोमेंट अगर आप वैसा करते हो तो गाइस आपको यहाँ पे you know आपका एक आईडी दिखाई देगा, वो आईडी का बस आपको गेट करना है। एंड यहाँ पे आप लिंक देख सकते हो, बहुत सारे लिंक्स भरे पड़े हैं। लेट्स गो विथ ये वाला लिंक। एक काम करते हैं, करंट वेदर डेटा, ठीक है, API डॉक्स पे चलते हैं। इस पर हमने क्लिक किए, देखो गाइस मैं यही तो यूज़ कर रहा हूँ, ये वाला पार्ट, इसको मैंने कॉपी की, आ, मैं यहाँ पे चलता हूँ, फिलहाल के लिए यहीं पे रख देता हूँ। देखो guys it's super duper easy, let URL equal to चलता हूँ एंड पेस्ट। अब देखो गाइस ये मेरा लिंक है। सबसे पहले तो हमें यहाँ पे सिटी ऐड करना है, सपोज पुणे, ठीक है। अब मैंने आपको बताया एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है एंड उसके लिए आपको साइन इन इसलिए करना है ताकि आपको अपना API की मिले, ठीक है। वो आपका जो भी API की होगा आप यहाँ पे ऐड कर दीजिए and this is it. And within seconds तो नहीं बोल सकता, लेकिन गाइस ये दस मिनट, मिनिमम दस मिनट, नहीं तो एक घंटा चार घंटा ये लेता है इसको एक्टिवेट होने में। वंस जब आपका एक्टिवेट हो गया तो आप जितना भी चाहो सर्च कर सकते हो एंड डिफरेंट तरीके, सिटी का नाम, स्टेट का कोड, सिटी नाम, स्टेट कोड, कंट्री का कोड, आप किसी भी थ्रू से कर सकते हो। डिग्री सेल्सियस में प्राप्त कर सकते हो, फ़ारेनहाइट में प्राप्त कर सकते हो, आप लैंग्वेज चेंज कर सकते हो लाइक हिंदी, इंग्लिश, जिसमें भी आप इसको कर सकते हो। इसको आप जरूर चेकआउट कीजिए, ठीक है। एंड ये सेम वही यूआरएल है जो गाइस मैंने आपको याद है नोड जेस का जो मेरा मेन प्रोजेक्ट था उस पर भी मैंने सेम यही मैंने ऐड किया हुआ था, उसका भी लिंक आप देख सकते हो वीडियो, इसको भी जरूर चेकआउट कीजिएगा, ठीक है। अभी इसको मैं हटा देता हूँ, अब मुझे इसकी नीड नहीं है, मेरे पास ऑलरेडी ये कोड है। एंड आप देख सकते हो गाइस यहाँ पे इसको अगर मैं कॉपी करता हूँ एंड ठीक इसी के नीचे अगर मैं पेस्ट करता हूँ तो बहुत क्लियरली देख सकते हो यहाँ पे मैंने पुणे एंड ये जो है यूनिट्स एंड करके मैंने आपको याद है मैंने आपको एक वीडियो बनाया था। अब आपको पता चल गया होगा इस यहाँ पे मैंने अभी तक जितने भी वीडियोस क्रिएट किए सब के सब हर एक स्टार्ट से लेके एंड तक मैंने हर एक को पार्ट किया हुआ है। देखो हर एक चीज़ मैंने ऐड किया है। एंड यहाँ पे मैंने एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बताया था, दैट इज ये आपका क्वेरी स्ट्रिंग, जहाँ पे मैंने आपको बताया था अगर मल्टीपल पैरामीटर पास करना हो तो हम यूज़ करते हैं एम परसेंट। तो मैंने यूनिट्स इक्वल टू मैट्रिक किया है ताकि मुझे सेल्सियस में डेटा मिले। एंड ऐप आईडी जो है मेरा, ये मेरा आईडी ये देखिएगा इस मैंने अपना आईडी यहाँ पे गेट किया हुआ है तभी मुझे डेटा मिल रहा है, एल्स आपको नहीं मिलेगा, आपको अपना खुद का आईडी ऐड करना है वहाँ पे, ठीक है। अभी मैं क्या करता हूँ, let URL equal to यहाँ पे मैं चलता हूँ पेस्ट। एंड गाइस इसको मैंने बहुत डिटेल में, बहुत डीप में, स्टेप बाय स्टेप सब कुछ करके अपने NODE JS के प्रोजेक्ट में बताया, उसको भी एक बार जरूर चेकआउट कीजिए अगर आपको ये डाउट आ रहा है। एल्स इसका लिंक मैं नीचे दे दूंगा, आप गाइस इसको बेफिक्र होकर यूज़ कीजिए। एल्स मैंने आपको बता ही दिया गाइस, ओपन वेदर पे जाना, सिंपली रजिस्टर करके अपना आईडी ऐड करना और कुछ नहीं करना। इट्स सुपर डुपर ईजी, ठीक है। इतना मेरा काम हो गया। हम क्या करेंगे गाइस, हम एसिंक अवेट यूज़ करेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। यू नो पहले प्रॉमिस, पहले नॉर्मल था कॉल बैक फंक्शन, उससे पहले तो और बेसिक था, कॉल बैक आया, कॉल बैक से बचने के लिए, you know call back hell से बचने के लिए we have promises, and then promises को और सिंपल करने के लिए एसिंक अवेट, जो कि इंटरव्यू में पूछते ही पूछते एंड यही अप्रोच अपनाने को बोलते हैं। तो देखो गाइस मैं फेच API का यूज़ करने वाला हूँ, कैसे होगा देखो, it's super duper easy again, ठीक है। लेकिन उससे पहले एक चीज़ मुझे करना है एंड डैट इज़ कि अभी तक हमने ये तो नोटिस ही नहीं किया ना कि कल के दिन ये जो आ, हमारा पार्ट है अगर ये एम्प्टी रहा तो क्या, हमें सबसे पहले वो चेक करना है। सो इफ अगर वो एम्प्टी है तो ये वाला कोड, अगर वो एम्प्टी नहीं है तो ये वाला कोड, सिंपल, ठीक है। मुझे क्या करना है फिलहाल अभी एल्स पे काम करना है, तो मैं यहाँ पे चलता हूँ आप लोगों के लिए। सो लेट यूआरएल जो है, ये वाला जो मेरा पार्ट है, इसको गाइस मैं वहाँ पे नहीं, मैं डायरेक्टली इधर ही ऐड कर रहा हूँ। मैं चाहूँगा कि जब प्रॉपर हो तो ही यूआरएल के साथ खेले, वरना ना खेले, सिंपल, ठीक है। यहाँ पे मैं चलता हूँ, यहाँ पे इस जगह पे मैं क्या करता हूँ, देखो guys it's super duper easy. जब भी मैं फेच API को करूँगा कॉल, इस तरीके से फेच API को जब मैं करूँगा कॉल, तो मुझे सिंपली यूआरएल को पास कर देना है एंड उसका जो भी डेटा मुझे मिलेगा उसको मैं एज अ रेस्पॉन्स रेस्पॉन्स करके जो मैंने कांस्टेंट वेरिएबल जस्ट क्रिएट की वहाँ पे मैं उसको कर दूंगा स्टोर्ड। लेकिन हम क्या यूज़ कर रहे हैं, एसिंक, राइट। तो जब तक ये जो फेच यूआरएल के थ्रू, आई मीन इस API के थ्रू जो मैं डेटा को गेट करने की कोशिश कर रहा हूँ in the form of JSON, थोड़ा टाइम तो लेगा वो, तो हम वेट करेंगे। तो इसलिए गाइस इतना सिंपल है, एसिंक अवेट मतलब वेट करो बस, सिंपल, जब तक डेटा मिल नहीं जाता, सिंपल, इसका फंडा इतना ही है। कंट्रोल एस सेव इतना मैं रख देता हूँ। अभी कंसोल पे मैं चलता हूँ ये दिखाने के लिए एंड अभी एक चीज़ मैं करना चाहूँगा, चलो गाइस एक चीज़ मैं कर देता हूँ, डैट इज़ की एक कंडीशन ऐड कर देते हैं कि ये एम्प्टी नहीं होना चाहिए, सिंपल, ठीक है, उतना मैं करना चाहूँगा। एंड वो मैं कैसे कर सकता हूँ, ये जो मेरा फील्ड है वो है आपका ये वाला, ठीक है, इसको मैंने आईडी रखा है सिटी नेम। यहाँ पे मैंने चलना है, टॉप पे चलता हूँ, देखो कैसे, const city name equal to document, simply document dot get element by ID, आपका ये हो गया city name, this is it. चाहे तो डॉट वैल्यू कर सकते थे and I think spelling wrong है यहाँ पे कांस्टेंट की, दिस इज इट सिंपल. अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ सिंपली लेट, ये जो मेरा सिटी नेम जो है, सिटी एंड सिटी नेम में लिख देता हूँ इस तरीके से। एंड देखो गाइस मुझे क्या करना है, लेट सिटी नेम तो ऑलरेडी ऊपर ही है वो, तो सिटी और वेल बेसिकली वैल्यू, एंड ये जो मेरा सिटी नेम है, city name dot value, this is it. अब यूज़र ने क्या लिखा है मुझे यहाँ पे मिलने वाला है, मुझे बस ये चेक करना है कि यूज़र ने जो भी डेटा लिखा है क्या वो कहीं एम्प्टी तो नहीं है, triple equal to and this is it. अगर वो एम्प्टी है तो गाइस पता है मैं क्या करूँगा, ये जो पार्ट है ना गेट आउटपुट हेयर, वहाँ पे मैं एक एरर मैसेज थ्रो करूँगा एंड वो जो गेट आउटपुट हेयर है वो है आपका ये city name, basically middle layer के अंदर जो है, ठीक है, वहाँ पे मैं चलना है। अब मुझे अगेन इसको गेट करना पड़ेगा, so const city name equal to document dot get element by I D. Guys इसको करने के डिफरेंट डिफरेंट अप्रोच है, बट आई थिंक इस तरीके से आपको बहुत अच्छे से पता चल जाएगा ना, आपका JAVASCRIPT का भी यू नो प्रैक्टिस हो जाएगी। सो सिटी नेम डॉट में क्या करता हूँ गाइस, सिंपली यहाँ पे चलता हूँ inner text equal to guys मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे इस तरीके से लिख देता हूँ, देखो चलता हूँ, कुछ भी अगर एम्प्टी है तो please write the name before you search, simple इस तरीके से। एक सेकेंड यहाँ पे मैंने कर, एक सेकेंड इसको guys copy and then paste कर देता हूँ इस तरीके से, कंट्रोल एस सेव हो गया मेरा ये पार्ट कंप्लीट, ठीक है, इतना सिंपल था ये। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ अपने वाले को एक बार रिफ्रेश करता हूँ, अगर मैं एटलीस्ट सर्च करता हूँ and this is it guys, ये देखिए please write the name before search, ये मेरा काम कर रहा है, एक काम मेरा, एक कंडीशन मेरा कंप्लीट हो चुका है। अब ये जो एल्स वाला जो पार्ट मैं लिख रहा हूँ गाइस, इसको हम डायरेक्टली नहीं लिख सकते, इसको हम ट्राई कैच में लिखेंगे ताकि अगर कल के दिन हम कुछ रॉन्ग लिख रहे हो तो हम उसको कैच कर सकें। बेसिकली यूआरएल पे अगर कुछ एरर आ रहा हो तो हम उसको कैच कर सकूँ। तो आपको कैसा लग रहा है ना, एकदम ऑसम, मतलब सब कुछ हम देख रहे हैं इस पर, ट्राई कैच एसिंक अवेट एकदम एडवांस टॉपिक है ये, एंड दिस इज इट, ठीक है, इतना मेरा काम हो गया। कैच पे भी हम एक एरर रख सकते हैं एंड दैट इज कि सिंपली ये जो मेरा सिटी है, ठीक है, एंड कहाँ गया मेरा सिटी पार्ट, इस जगह पे, इसको मैं करता हूँ कॉपी। अगर एम्प्टी है तो वो, अगर एम्प्टी नहीं है please enter the city name properly, आप कुछ भी लिख सकते हो, please enter the city name properly, ठीक है, स्पेलिंग आपको एकदम अच्छे से लिखना है। सो गाइस वंस जब हमारा इतना कंप्लीट हो जाए, बेसिकली हमने दो एरर तो ऑलरेडी पकड़ लिया है यहाँ पे, ठीक है। अभी ये जो यूआरएल है, मैं चाहता हूँ कि यूजर यहाँ पे जो भी टाइप करे वो ये जो बाय डिफॉल्ट जो मैं पुणे लिख रहा हूँ ना गाइस, अगर इस तरीके से मैं लिखता हूँ एंड अगर आपको दिखाऊँ तो गाइस वो कुछ ऐसा दिखता है। बेसिकली मैंने एक्सटेंशन यूज़ कर रखा है, आप लोगों को ऐसा दिखाई देगा, ठीक है। मैंने यहाँ पे जेसन का जो एक एक्सटेंशन वो यूज़ कर रखा है, तो पार्ट्स वैल्यू कुछ मुझे इस तरीके से दिख रहा है, जहाँ पे ये देखो नेम इज पुणे, कंट्री अगर आपको दिखाऊं तो इंडिया, इसका जो टेम्परेचर है वो 26.49 डिग्री सेल्सियस। अरे ये देखो क्लाउड, आपको जो क्लाउड दिख रहा है तो बिकॉज ऑफ दिस वो दिखाई दे रहा है। एंड यहाँ पे अगर मैं पुणे के बदले अजमेर कर दूँ, एंटर हिट करता हूँ, तो आप देखो गाइस उसका जो मेन है वो पहले क्लाउड था क्लियर, इसलिए हमें वो सूरज दिखाई दे रहा है। एंड टेम्परेचर बाप रे तीस डिग्री सेल्सियस है वहाँ पे, तो कुछ हमें वो ऐसा दिख रहा होता है, ठीक है।
मैं नहीं चाहता कि पुणे बाय डिफॉल्ट रहे। यहाँ पे गाइस अब मैं क्या करता हूँ, देखो बैकटिक ऑलरेडी यूज की, it means template strings, so dollar curly braces, user ने जो भी लिखा है, ये आपका सिटी नेम है, यूजर ने जो भी टाइप किया, सॉरी सिटी नेम यहाँ पे, यूजर ने जो भी इस इनपुट फील्ड पे टाइप किया उसका डेटा मुझे यहाँ पे चाहिए एंड उसका डेटा बहुत ईजिली मैं गेट कर रहा हूँ यहाँ पे with the help of city name dot value and then city val. तो सिटी वैल को कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। दिस इज इट गाइस, खाली इतना ही करना था। अब ऑटोमेटिक आप जो भी यहाँ पे टाइप करोगे वो यहाँ पे ऐड हो जाएगा एंड उस सिटी का हमें डेटा मिलने वाला है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, ठीक है। जब भी गेट इन्फो पे क्लिक करेगा कोई तो हम क्या कर रहे हैं गाइस, हम सिंपली इस फंक्शन को कॉल कर रहे हैं जहाँ पे एसिंक के थ्रू हमने पहले तो वो सबमिट ना हो जाए, you know उसके लिए चेक किया, वैल्यू चेक की एम्प्टी है या नहीं वो देखा। उसके बाद एल्स के अंदर ट्राई कैच मेथड हम कॉल कर रहे हैं। बेसिकली ट्राई कैच के अंदर ये देख रहे हैं, ट्राई में अगर ये प्रॉपर हो रहा है तो चलो रेस्पॉन्स दिखा दो, एल्स वापस एरर है तो थ्रो कर दो एरर और कुछ नहीं। So guys simply control S save करते हैं, यहाँ पे चलते रिफ्रेश करता हूँ मैं, ठीक है। सो गाइस आपको इंस्पेक्ट पे क्लिक करना है एंड आप देख सकते हो गाइस अभी ये रिस्पॉन्सिव है, राइट, परफेक्ट है। लेकिन एक प्रॉब्लम क्या वो मैं आपको बताऊंगा, आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, हम इसको मीडिया क्वेरी देखेंगे, लेकिन बाकी सब कुछ नॉर्मल है। मुझे बस इतना देखना है कि अगर कल के दिन मैं इधर पे पुणे लिखता हूँ, सर्च करता हूँ and all right guys this is it. यही तो मैं दिखाना चाहता था आप लोगों को। ये देखो मुझे रेस्पॉन्स मिल रहा है जहाँ पे मेरा जो बॉडी वो रीडेबल, रीडेबल स्ट्रीम है। इट मीन्स कि मुझे रेस्पॉन्स आ रहा है but in the form of JSON, जिसको वो ये फिलहाल कंसोल पे शो नहीं करवा पा रहा है। तो ये जो मुझे रेस्पॉन्स मिल रहा है मुझे इसको प्योर JAVASCRIPT में कन्वर्ट करना है। सबसे पहले तो कॉन्स्ट डेटा इक्वल टू ये जो मेरा रेस्पॉन्स है, रिस्पॉन्स डॉट जेसन मेथड को अगर मैं कॉल करूंगा तो गाइस ये ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा एंड मुझे अगेन इसको वेट करना पड़ेगा, ठीक है। एंड गाइस मैंने वन सेकेंड इसको रिफ्रेश की, ठीक है। ये जो गेट प्रोडक्शन इसका अभी बिल्कुल टेंशन मत लो गाइस, एक <laughs> पंगा हो रखा उसके कारण है, लेकिन इस प्रोजेक्ट से लेना देना नहीं है, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, अब मैं वापस यहाँ पे लिखता हूँ पुणे। अब आप ध्यान से देखिएगा इस क्या होता है, इसको फिलहाल हटाता हूँ मैं। एंड डेटा नहीं मिल रहा, और मिलेगा भी कैसे, कंसोल तो कराया नहीं हमने। तो अभी जो डेटा है इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, रिफ्रेश। एंड अब अगर यहाँ पे मैं चलता हूँ, लिखता हूँ पुणे एंड इसको हटाओ पहले तो, and three two one and boom guys, देखो मुझे कोऑर्डिनेट्स आए सब कुछ। तो गाइस आपको कैसा लगा ये ये सेम वही डेटा मुझे मिल रहा है जो यहाँ पे आपको ये दिख रहा है। तो ये डेटा मुझे मिल चुका है, ठीक है। अभी इसके साथ मुझे खेलना, आप देखो guys it's super duper easy, हाँ इट्स सुपर डुपर ईजी। मैं बताता हूँ आपको कैसे। ये जो डेटा मुझे इसको एरे में कन्वर्ट करना होगा, मतलब एरे के अंदर इसको मुझे ऐड करना है। सो ए आर आर डेटा, ताकि मैं, मैं बहुत ईजिली इसको गेट कर सकूँ। सो you know इस तरीके से पैरेंथेसिस के अंदर इस डेटा को मैंने पास कर दिया। तो गाइस अब मेरा ये एरे ऑफ एन ऑब्जेक्ट बन चुका है, ठीक है। अभी मुझे डेटा चाहिए तो देखो गाइस कैसे मैं बहुत ईजिली यहाँ पे जो भी डेटा है उसको मैं कन्वर्ट कर सकता हूँ। एंड उसको कैसे कन्वर्ट करना है मैं आपको बताता हूँ। देखो इसका नाम है टेम्प, इसका नाम है टेम्परेचर स्टेटस, इन दोनों को मैंने कॉपी की, टॉप पे चलता हूँ। देखो Const temp underscore status document dot get element by ID and this is it. इसमें हमारा टेम्परेचर का स्टेटस आएगा, इसी को ही मैं करता हूँ कॉपी, यहाँ पे पेस्ट, एंड ये जो टेम्परेचर स्टेटस के बदले खाली टेम्प में रखता हूँ तो आपको मालूम है गाइस वो कौन सा डेटा हमें मिलने वाला है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, इसको हटा के ये ठीक इसके ऊपर रख देता हूँ। दिस इज इट, इतना मेरा काम हो गया। अभी मुझे क्या करना है, ये जो टेम्प है, ठीक है, यहाँ पे देखो गाइस डॉट इनर टेक्स्ट मुझे इसके साथ खेलना पड़ेगा, इक्वल टू देखो गाइस ए आर आर, इसका जो डेटा है उसके अंदर जो जीरो वैल्यू है उसके अंदर जो मेन है, समझ रहे हो, उसके अंदर ये देखो ये मेरा जो मेन है उसके अंदर टेम्प है ना, तो मेन के अंदर मैं गया dot temp and this is it. अब मुझे यहाँ पे टेम्परेचर मिलने वाला है, इसी को ही मैं करता हूँ कॉपी एंड यहाँ पे जो मेरा टेम्परेचर का स्टेटस है इसको मैं करता हूँ कॉपी एंड आई थिंक ऐसी जो टेम्परेचर स्टेटस है उसको हम एज इट इज ही रखते, चलो कोई नहीं। एंड एक काम करता हूँ फिलहाल अभी के लिए यहाँ पे ये टेम्प के बदले टेम्परेचर स्टेटस, एंड वो जो टेम्परेचर स्टेटस मुझे जो मिल रहा है इसको कहाँ है, वो वेदर के अंदर है, एरे के बाद ये जो वेदर है वो वहाँ पे। तो अब ये कैसे करोगे, देखो ऑलरेडी हमारा ये एक एरे था तो इस तरीके से जीरो इंडेक्स नंबर पे, उसके बाद गाइस अगेन एक और एरे आ गया तो वेदर को कॉपी करता हूँ, मेन के बदले वेदर, वो भी एक एरे है जिसमें जीरो इंडेक्स नंबर के अंदर ये जो मेन करके जो उसकी प्रॉपर्टी है उसको मैं कॉल कर रहा हूँ। This is it. Control S save करता हूँ। अब मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ, इसको रिफ्रेश करता हूँ तो कुछ दिखेगा नहीं, लेकिन अगर मैं पुणे लिखता हूँ so three two one and boom guys देखिए twenty six point I mean dot forty nine degree Celsius and instead of guys I mean मुझे डायरेक्टली क्लाउड्स आ रहा है, ये आ रहा है, और मैंने पुणे लिखा है इसलिए मुझे वहाँ पे मुझे एटलीस्ट चलो इतना तो मेरा आ गया। अभी जो गेट आउटपुट हेयर है यहाँ पे गाइस मुझे पुणे एंड देन वो इंडिया का डेटा चाहिए, तो वो जो होगा आपका होगा सिटी नेम, तो ये सिटी नेम को करता हूँ कॉपी, यहाँ पे मैं चलता हूँ पेस्ट इक्वल टू गाइस देखो A R R of data, यहाँ पे मैं चलना है सिंपली, ठीक है, आपका ये गाइस स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर जीरो इंडेक्स नंबर एंड वो डेटा है कहाँ बेसिकली, वो डेटा है आपका नेम, डायरेक्टली नेम है गाइस ये तो, तो हमें कुछ ज़्यादा करना नहीं पड़ेगा, सिंपली नेम। मेरा सिटी का काम कंप्लीट हो गया, दिस इज इट, इतना सिंपल। अभी हाँ एक और चीज़ वो ये कि गाइस मुझे दो दो डेटा एक साथ ऐड करने हैं, ठीक है, तो इसको मैं गाइस बैकटिक कर्ली ब्रेसेस के अंदर रखता हूँ ताकि गाइस दोनों डेटा को मैं एक साथ दिखा सकूँ, बाकी मेरा ऐसा कुछ वो नहीं था, सिंपल, ठीक है। ये तो मेरा सिटी हो गया, हाँ एक कॉमा दे देता हूँ यहाँ पे गाइस। अब मुझे कंट्री चाहिए ना, एंड कंट्री कहाँ है बोलने से सिस्टम के अंदर कंट्री है, तो सिस्टम के अंदर मेरा है ये कंट्री, तो कंट्री को कॉपी करता हूँ paste and this is it guys. अभी इतना मेरा सब कुछ हो ही चुका ऑलमोस्ट। देखो अगर मैं कुछ भी ना लिखूँ तो please write the name before search, लेकिन अगर अब मैं पुणे लिखता हूँ so three two one and boom guys, देखिए पुणे इंडिया आ गया, ट्वेंटी सिक्स पॉइंट जो भी है, एंड देन क्लाउड सब मुझे आ रहा है। अब ये क्लाउड के बदले मुझे एक्चुअल में वहाँ पे इमेजेस चाहिए, ठीक है, वो इमेजेस मैं कैसे पा सकता हूँ बताने से गाइस मैं बताना चाहूँगा, मेरे पास कोड है उसको मैं पेस्ट कर देता हूँ and believe me guys it's super duper easy, ठीक है। सो प्रोजेक्ट के अंदर JS पे मैं चलता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो और ये कंडीशन यहाँ पे रखा हुआ है, ठीक है। अब भी एक काम करता हूँ एंड डेट इज जितने को मैं कर लेता हूँ कॉपी एंड आई थिंक ये यहीं तक ही है। सो इफ़ इसका जो पार्ट यहाँ पे, ये जो पार्ट खत्म हो रहा है यहाँ पे, चलो ठीक है, इसको मैंने की कॉपी, इसको हटा देता हूँ guys, it's super duper easy, इसलिए मैं इसको कॉपी कर रहा हूँ, बाकी मेरा कुछ वो नहीं क्योंकि ये बहुत सिंपल है। देखो सिंपल, मैंने यहाँ पे एक टेम्प मोड आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब ये टेम्प मोड क्या है बोलने से मैं आपको बता दूँ। देखो मैं यहाँ पे चलता हूँ सिंपली लेट, ठीक है, यहाँ पे मैं चलता हूँ इस तरीके से, एक काम करता हूँ कॉन्स्टेंट ही ले लेता हूँ इसको, कॉन्स्ट, ये जो मेरा टेम्प मोड है इसको मैं इसी के अंदर डिफाइन कर रहा हूँ, इक्वल टू, देखो guys it's super duper easy कि ये जो मैंने पार्ट किया था टेम्परेचर स्टेटस वाला है कि नहीं, इसको मैं करता हूँ कॉपी एंड देन यहाँ पे मैंने कर दी पेस्ट, दिस इज इट, इतना मैंने कर दिया। अब इसकी मुझे कोई बिल्कुल नीड नहीं है, टेम्परेचर स्टेटस की अब मुझे बिल्कुल नीड नहीं है। मैंने एक न्यू कांस्टेंट वेरिएबल क्रिएट किया, टेम्परेचर का मूड क्या है अभी <laughs> you know उसका अपना खुद का मूड है भाई, जब मर्जी बारिश हो जो कुछ हो। तो मैंने जो डेटा आपको याद है क्लाउड्स जो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट आ रहा था, अब वो यहाँ पे आ चुका है टेम्परेचर मूड पे। अब मैं खाली इफ एल्स यूज़ कर रहा हूँ कि ये बोल रहा हूँ हाँ भाई साहब अगर आपका जो इक्वल टू अगर वो क्लियर है तो ये जो temperature status dot inner H T M L, क्योंकि अब मुझे पूरा का पूरा कोड चेंज करना है, मैंने इसलिए डॉट इनर HTML लिखा, उसके अंदर मैं फॉन्ट ऑसम यूज़ करूँ जहाँ पे मैंने सन दिखा दिया। अगर एल्स इफ उसका टेम्परेचर क्लाउड है तो मैं क्लाउड फॉन्ट ऑसम को यूज़ कर रहा हूँ। अगर उसका टेम्परेचर का मोड रेन आता है आउटपुट बेसिकली तो यहाँ पे रेन हो जाएगा। और अगर गाइस सब कुछ नॉर्मल है तो एक काम करते हैं ना, हम क्या करते हैं ये जो एफ ए सन है उसको रख देते हैं, क्योंकि अगर सब कुछ नॉर्मल है तो मीन्स ठीक है ना, मतलब अच्छा है, दिन खिला हुआ है, ठीक है। अगर मैं चलता हूँ, एक सेकंड, कलर भी तो मुझे चेंज करना पड़ेगा। एंड हाँ गाइस आप देख सकते हो मैंने इनलाइन स्टाइल यूज़ किया हुआ है जहाँ पे मैं कलर भी यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। सो इसको कलर भी चेंज कर देता हूँ and this is it guys. अब मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, सब कुछ नॉर्मल है। अगर मैं पुणे लिखता हूँ so three two one and boom guys, देखिए मुझे क्लाउड आ गया क्योंकि एक्चुअल में क्लाउड है। लेकिन अगर अजमेर में मैं चलता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, ये देखिए guys Ajmer India thirty point five zero five degree Celsius and आप देख सकते हो हमें ये दिखाई दे रहा है स्टार, एकदम परफेक्ट है कि नहीं, कितना ऑसम ये। लेकिन कल के दिन अगर आप कुछ ऐसा लिख देते हो जो एग्जिस्ट ही नहीं करता हो, सो गाइस आप देख सकते हो please enter the city name properly. And अगर मैं एकदम ब्लैंक छोड़ दूं तो ये देखो please write the name before search, and वो हमने ऑलरेडी देख लिया क्योंकि यहाँ पे हम एक कंडीशन चेक कर रहे हैं। एंड यहाँ पे try and then catch block की मदद से हमें पता चल रहा है कि अगर कुछ रॉन्ग होता है तो हम ये थ्रो करवा सकते हैं। लेकिन एक प्रॉब्लम ये है कि ये जो डेटा वो अभी भी हमें दिखाई दे रहा है जबकि कुछ है ही नहीं यहाँ पे, तो इसको अब मुझे हाइड करना है। देखो गाइस, तो सिंपली गाइस वापस वेदर डॉट एस बी एस पे आना है, यहाँ पे क्लास ऐड करना है आपको data underscore hide. The moment आप ये डेटा अंडरस्कोर हाइड ऐड करते हो, CSS मैंने ऑलरेडी कर रखा है। अब गाइस मुझे बस इतना है कि अगर ये एम्प्टी हो तो मुझे इसको हाइड करना है। इट मीन्स कि ये जो क्लास है वो मुझे एज इट इज़ यहीं पर ही रखना है इसको, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे देखो इस जगह पे चलता हूँ, ठीक है। Now again it's super duper easy and that is simply मैं देखो गाइस क्या करता हूँ, ये जो डेटा हाइड है पहले मुझे उसको गेट भी करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये जो मेरा मिडिल लेयर है, आई मीन ये वाला जो मेरा मिडिल लेयर है, सॉरी मुझे इसको नहीं लिखना था, यहाँ पे मिडिल लेयर पे लिखना है ना मुझे, क्योंकि गेट आउटपुट ये जो एरर है वो तो मुझे थ्रो करना ही है। तो डेटा हाइड मैंने मिडिल लेयर पे लिखा, तो मिडिल लेयर को मैंने की कॉपी। अब देखो गाइस एक और ट्रिक है मैं आपको बताता हूँ। अभी तो हम खाली गेट एलिमेंट बाय आईडी कर रहे थे, कॉन्स्ट, एक second, instead of middle layer data hide लिख देता हूँ इक्वल टू, देखो तो गाइस हम एक और you know document object model जो आपका डोम है उसका हम मेथड यूज कर सकते हैं, that is document dot query selector. Simply query selector, it means पहला वाला जो भी हो एंड हम क्या पास करें, क्लास डॉट मिडल लेयर, ठीक है, दिस इज इट। तो इसके थ्रू अब हम क्या करें, मैं डायरेक्टली इसको गेट कर रहा हूँ, आई मीन इसको एक्सेस कर रहा हूँ। अब इसकी मदद से मैं क्या कर सकता हूँ, मैं ये चेक कर सकता हूँ क्या हमारा ये जो मिडिल लेयर करके जो क्लास नाम का जो डिव है उसमें मुझे कौन सी CSS की जो क्लासेस है वो ऐड करनी है या नहीं, वो मैं बहुत ईजिली अब यहाँ पे टैकल कर सकता हूँ। देखो कैसे, डेटा हाइड अगर वो ब्लैंक है इट मीन्स मुझे ये जो हाइड है उसको हाइड करके रखना है, ये जो पार्ट है इसको हाइड करना है, एंड ऑलरेडी ये क्लास अगर एग्जिस्ट करता है इट मीन्स वो हाइड ही है। तो मैं फिर भी मेक श्योर करना चाहूँगा data hide dot class list dot add and simple, यहाँ पे अब मैं जो भी नाम दूंगा वो एज अ क्लास वहाँ पे ऐड हो जाएगा। So data underscore hide, same वही क्लास मैंने यहाँ पे कर दी कॉपी, इसको वापस कॉपी कर रहा हूँ। अगर कल के दिन कुछ एरर आता है तो भी मुझे उसको हाइड करना है, सिंपल, ठीक है। एंड अगर कल के दिन सब कुछ सही है इट मीन्स कि ट्राई के अंदर अगर डेटा हमें मिल रहा है तो ठीक इसके नीचे मुझे चलना है, इंस्टेड ऑफ ऐड मैं उसको कर दूंगा रिमूव, इट मीन्स जो हाइड वाली प्रॉपर्टी है उसको मैं हटा के इस तरीके से रख दूंगा। अब अगर रिफ्रेश करता हूँ डेटा मिल नहीं रहा है, फिर भी नहीं मिलेगा, कुछ भी उल्टा फुल्टा लिखता हूँ फिर भी नहीं मिलेगा, लेकिन प्रॉपर सब कुछ हो रहा है। लेकिन अगर अब मैं पुणे लिखता हूँ एंड बूम गाइस, ये देखिए मुझे डेटा आ रहा है ट्वेंटी सेवन डॉट एक सेकेंड, एक प्रॉब्लम हो रहा है गाइस यहाँ पे, वो डिग्री सेल्सियस नहीं दिख रहा हमें। एंड अगर मैं आपको बताऊँ degree Celsius inner text, control S save करता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो गाइस ये जो मेरा टेम्प है, तो स्पैन टैग गाइस आप यहाँ पे देख ही सकते हो। एक काम मैं करता हूँ कि ये जो डेटा मुझे ऐड करना है मैं यहीं पर ही एक गाइस सिंपली एक आईडी ऐड कर देता हूँ, temperature real underscore value, simple इस, इसको मैं कॉपी करता हूँ। तो गाइस जहाँ पहले ये जो टेम्प करके जो मैं you know कॉपी कर रहा था तो उसको मैं टेम्प रियल वैल्यू कर देता हूँ। एंड ये जो टेम्प रियल वैल्यू होगा वहाँ पे मैं चलता हूँ, ये देखिए इस जगह पे, क्योंकि मेरा जो मेन टेम्परेचर हो तो यहाँ पे गेट हो रहा है ना, एंड इस तरीके से मैं पेस्ट कर देता हूँ। Now this is it guys. अब आप ध्यान से देखिए, रिफ्रेश करता हूँ, पुणे लिखता हूँ, so three two one and boom guys, देखिए twenty seven dot ninety two and आप देख सकते हो गाइस वो नीचे आ गया है। उसका रीज़न ये है कि CSS में हमारे साथ पंगा हो चुका है एंड उसको हम बहुत ईजिली टैकल कर सकते हैं। कैसे मैं आपको बताता हूँ, देखिए जहाँ पे भी आपने ये जो टेम्परेचर फॉर्म क्रिएट किया था, विड्थ जो आपने दे रखा है बेसिकली ये तो आपका फॉर्म है, फॉर्म से हमें लेना देना नहीं है। यहाँ पे देखिए तो सिंपली गाइस यहाँ पे चलना है एंड 50 कर दीजिए तो ये काम परफेक्ट हो जाएगा, इतना बड़ा हो गया। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ Pune and this is it guys. देखो 27.92 डिग्री सेल्सियस इतना। अगर मैं अजमेर गाइस, मैं अजमेर इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि मुझे मालूम है वहाँ पे धूप खिली है। तो इस तरीके से हमें देखो कितना ऑसम ये दिखाई दे रहा है। So this is it guys, आज इस वीडियो के लिए इतना ही, लेकिन अभी भी हमें रेस्पॉन्सिव कोड लिखना है एंड I know आपके माइंड में कंफर्म ये आ रहा है ये जो ट्यूसडे है और ये जो तेरह अक्टूबर है, ये तो चलो आज तो ट्यूसडे तेरह अक्टूबर था ठीक है, लेकिन कल के दिन तो कैसे वेडनेसडे होना चाहिए। तो वो जो गाइस ऑटोमेटिक सिस्टम का जो भी डेट एंड टाइम हो, you know I mean date या आपका डे कौन सा है उसको दिखाने के लिए गाइस हमने ऑलरेडी उसके ऊपर वीडियो देखा है, उसका लिंक मैं आपको नीचे प्रोवाइड करा दूंगा, लेकिन फिर भी कोड मैं यहाँ पे आपके लिए रखना चाहूँगा। तो मैं अगर आपको दिखाता हूँ node JS बाय थापा, उसमें हमने प्रोजेक्ट किया था वेदर ऐप। तो आप देख ही सकते हो कि index dot H T M L में गाइस बहुत ईजिली अगर मुझे कल के दिन दिन कौन सा है या मेरा you know date कौन सा है तो मैं बहुत ईजिली उसको गेट कर पा रहा था। यहाँ पे हमने ऑलरेडी node JS के प्रोजेक्ट में देखे था वो। तो फिलहाल अभी मैं सिर्फ डे रखता हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है। इस तरीके से मैंने डे को किया कॉपी, ठीक। देखो गाइस मुझे क्या करना है, मैं काम करता हूँ डायरेक्टली वेदर वाले पे ही चल देता हूँ ना, it's it will be super duper easy for me. So मैं चलता हूँ इस तरीके से स्क्रिप्ट टैग मुझे यूज़ करना ही पड़ेगा, इस तरीके से मैंने पेस्ट कर दिया, ठीक है। अब ये जो गेट करंट डे है इसको मैं कॉपी करता हूँ, मुझे इस फंक्शन को कॉल करना पड़ेगा। दिस इज इट, मैंने कॉल की। अब ये जो रिटर्न डे जो हो रहा है यहाँ पे मुझे क्या करना है, ये जो मेरा डे है इसके बदले मुझे वो डेटा वहाँ पे चाहिए, ठीक है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, सेम देखिएगा इस कॉन्स्ट, ठीक है, डे इक्वल टू मैं यहाँ पे चलता हूँ डॉक्यूमेंट, एक सेकेंड, डॉक्यूमेंट डॉट गेट। ये गाइस ये आप कह लीजिए बोनस है बेसिकली, ये हमने हज़ार बार देख चुका है, लेकिन फिर भी आप लोगों को इस वीडियो के थ्रू बिल्कुल भी डाउट ना हो क्योंकि फ्रॉम स्क्रैच से देख रहे थे, इसलिए मैं यहाँ पे ऐड कर दे रहा हूँ। एंड डे मैंने यहाँ पे इस तरीके से लिख दिया, चलो ठीक है, ठीक है। कल के दिन जब भी ये, और ये जो मैंने फंक्शन कॉल किया ये बाय डिफॉल्ट कॉल होने वाला ऑटोमेटिक दी मोमेंट आप पेज को रिफ्रेश करते हो। तो मैंने इस फंक्शन के अंदर क्या किया गाइस, एक एरे क्रिएट किया बेसिकली, ठीक है, जिसके अंदर मैंने वीक डे वीक डे इस तरीके से जीरो वन टू थ्री में संडे मंडे उसकी वैल्यू मैंने इंसर्ट कर दी। एंड वो करने का रीजन है कि क्योंकि अगर मैं सिंपली डे को कॉल करता हूँ with the help of new date तो गाइस मुझे इसे जीरो वन टू डेटा मिल रहा होता है। तो मैंने बस इतना चाहा कि अगर वीक डे के अंदर जो भी आज का करंट डेट है, ठीक है, आई मीन उसका जो भी करंट डे है गेट डे के थ्रू मुझे मिलेगा। तो सपोज आज क्या है, ट्यूसडे है, राइट, तो आज का ट्यूसडे में मुझे टू वैल्यू मिलने वाली है। तो वीक डे के अंदर, ये देखो वीक डे के अंदर वो टू जो वैल्यू आएगा तो that will be equal to क्या होने वाला है, ट्यूसडे। तो वो जो ट्यूसडे वैल्यू है इसमें जाके स्टोर हो जाएगा डे में। अब इंस्टेड ऑफ रिटर्निंग मैं डायरेक्टली यहाँ पे चलूँगा, डे को मैंने ऑलरेडी ऊपर ही you know इनिशियलाइज कर चुका है। So inner text equal to guys मैं डायरेक्टली डे इस तरीके से पास कर दूंगा, दिस इज इट, ठीक है। अभी ये दिखाने के लिए कि ट्यूसडे है ना, यहाँ पे मैं कुछ भी लिख देता हूँ इस तरीके से। अब अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ गाइस आप देख सकते हो कि रिफ्रेश करने पे डेटा नहीं आ रहा है। अब मैं आपको एक शॉर्टकट बताता हूँ, <laughs> दैट इज़ कि मैं चाहूँगा इस जगह पे मैं चलता हूँ, कंट्रोल एस सेव की instead of const let's go with let, and यहाँ पे भी डे है, इसको मैं कर देता हूँ डेज क्योंकि ये डेज मिल रहा हमें। एंड यहाँ पे ये जो डेटा है, ये जो पार्ट एज इट इज़ रहेगा, ये यहाँ पे मैं कर देता हूँ डेज, दिस इज इट। तो जो भी डेज होगा वो मुझे पता चलने वाला है, और उसको मैंने just you know with the help of document dot get element by I D मैंने गेट की स्पेस स्टोर किया। Now day dot inner text will be equal to days, and जानबूझ के मैंने ट्यूसडे को कुछ इस तरीके से लिखा ताकि ये दिखा सकूँ, जहाँ पहले ट्यूसडे था नाउ ये ट्यूसडे इस तरीके से दिखाई दे रहा है, ठीक है। इसको मैं हटाता हूँ एंड आई थिंक गाइस अब आपको पता चल गया होगा। Control S save and this is it Tuesday. And same इसके साथ भी आप कर सकते हो गाइस, मैंने ऑलरेडी वो सब कुछ बताया, प्लीज़ उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जरूर चेकआउट कीजिए, इट्स सुपर डुपर ईजी, ठीक है। इसको मैं हटा देता हूँ एंड गाइस हमारा सब कुछ काम हो चुका है। वन मोर टाइम गाइस, अब मैं लिखता हूँ मुंबई, सर्च करता हूँ, आप देख सकते हो गाइस मुंबई में भी आज धूप खिली पड़ी है, अच्छी बात है। अब हमें क्या करना है, खाली इसका रेस्पॉन्सिव चेक करना है and it's super duper easy, ठीक है। मुझे खाली क्या करना है, ये जो मेरा पोर्शन है बेसिकली वाला जो पोर्शन है, इसको अगर मैं टैकल करूँ मेन कंटेंट को, ठीक है, तो देखो बहुत ईजिली कर सकता हूँ गाइस। इसको हटाता हूँ, मेन को एज इट इज़ रखता हूँ, स्टाइल पे मुझे चलना है, सिंपली एकदम बॉटम पे आना है, इस जगह पे देखो। तो सबसे पहले गाइस मेरा जो टैम का जो फॉर्म है, ठीक है, आप देख सकते हो ऑटोमेटिक सजेशन आ रहा है, बहुत अच्छी बात है। इसका जो विड्थ होगा गाइस कर दूंगा ऑटो, कंट्रोल एस सेव करता हूँ एंड रिफ्रेश करता हूँ तो क्या होता है देखते गाइस। देखो ये तो एकदम परफेक्ट हो गया, ये तो ऑटोमेटिक ठीक हो गया, ये वाला पार्ट पहले गंदा था ऑटोमेटिक ठीक हो गया। अभी ये जो पार्ट है उसको मुझे टैकल करना है, वो आपको मालूम है क्या है गाइस। वो मैं चलता हूँ टेम्प इन्फॉर्मेशन, उसका भी जो विड्थ होगा कर दूंगा auto, control S save and three two one and boom guys, ये देखो ऑटोमेटिक सेट हो गया। अब देखो home automatic set, weather automatic set, about, ये देखो स्क्रॉल भी हो रहा है, एकदम परफेक्ट भी हो रहा है। एंड अगर कल के दिन में कुछ उल्टा फुल्टा लिखूँ तो भी गाइस वो हमें फोर जीरो फोर एरर पेज दिखने वाला है। So guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही एंड रियली होप आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा। एंड हाँ, एक और चीज़, एक और चीज़ रह गया एंड दैट इज़ कि सपोज मैं यहाँ पे लिखता हूँ पुणे, पुणे लिखा तो गाइस आप देखोगे कुछ इस तरीके से प्रॉब्लम हो रहा है क्योंकि फॉन्ट का जो साइज है बहुत बड़ा है वो। तो आपको याद है मैंने यहाँ पे जो you know font awesome and then उसका जो वो पैराग्राफ है एक साथ सिलेक्ट किया था, instead of guys seven I will go with five, font weight तो बाय डिफॉल्ट नाइन हंड्रेड है ही। अब अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ एंड यहाँ पे अगर मैं पुणे लिखता हूँ, अब आप देखोगे गाइस एकदम परफेक्टली हमें दिखाई दे रहा है। सो गाइस कैसा लगा आपको आज का वीडियो? आई रियली होप आपको वीडियो बहुत पसंद आएगा क्योंकि हमने सब कुछ एकदम स्क्रैच से देखा। अब देखो गाइस लोगो पे क्लिक करो तो कुछ नहीं हो रहा है, तो वो लोगो पे क्लिक हो एंड हमें हमें डेटा दिखाई दे, उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, नेप बार पे जाना पड़ेगा। तो this is the beauty and यहाँ पे मैं चल के खाली हैशटैग लगा देता हूँ मेरे थापा वेदर पे, इस तरीके से नेप बार ब्रांड पे रिफ्रेश करता हूँ, ये देखो गाइस मेरा होम पेज आ गया, ये मेरा होम वेदर अबाउट, अबाउट मी पे क्लिक करता हूँ तो गाइस मेरा ऑफिशियल website, वापस चलता हूँ मेरा ये चेक नाउ पे अगर मैं क्लिक करता हूँ तो मेरा ये आ जाता है, अबाउट पे चलता हूँ तो ये। So guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही एंड आई रियली होप आपको वीडियो बहुत पसंद आएगा, क्योंकि हमने from scratch A to Z H T M L, C S S, JavaScript, bootstrap 4, Express, Node सब कुछ एकदम स्टार्टिंग से देखा। तो ये कंप्लीट web development कोर्स आपको मैंने सिर्फ एक वीडियो में दिखा दिया guys. So I really hope guys आपको वीडियो बहुत पसंद आएगा एंड मैं बताना चाहूँगा मैं डेली ऐसे ऑसम वीडियोस क्रिएट करता रहता हूँ। सो गाइस अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी यूजफुल लगा प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। अपने सभी दोस्तों को सारे सोशल नेटवर्किंग साइट्स आपके व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, Instagram, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका व्हाट्सएप ग्रुप, वहाँ पे जरूर शेयर कर दीजिएगा। एंड बताना चाहूँगा गाइस मैं डेली ऐसे ऑसम वीडियोस क्रिएट करता रहता हूँ। एंड अब हमारा नेक्स्ट टारगेट है 3 लाख सब्सक्राइबर। सो गाइस अभी तक अगर आपने मेरे चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। एंड कुछ भी डाउट हो तो बेफिक्र होकर नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपकी जरूर हेल्प करूंगा। So till then guys, thank you so much, take care.
一江水弯弯。